नमस्कार साथियो मैं हूँ अन्रामिस्टा आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक फिर से स्वागत करता हूं साथियो आज हम लोग एक नए वीडियो के साथ पस्थित हुए हैं जो की होने वाला है इंडियन पॉलिटी का और यह जो वीडियो है यह पुराने जितने वी वीडियो हैं उनसे बहत ज्यादा हाई लेवल का होने वाला है उसका कार्ड यह है कि इस में जो है इस में पैपीटी वगरा जो भी लगाता है बो नए शिरे से तैयार किया गया है पहले जो कुछ उसमें कमिया थी और इसमें और उसको सुधार करके लगाया गया है तो नहीं देखा होगा, जिस तरह मैंने इसको तैयार किया है, तो सुरू करने पहले हम किसी में, अपने बारे में, इस वीडियो के बारे में, इस चैनल के बारे में थोड़ी सी जानकारी देदूँ, कि ये जो वीडियो है, वो होने वाला इंडियन पॉलिटी का, और ये वीडिय वीडियो जो है पापा वीडियो नहोंकर क्या हो जाएगा यह दादा जी वीडियो हो जाएगा क्योंकि जब आप इस वीडियो को देख लेंगे तब आपको यकीन हो जाएगा कि यह वीडियो जो है किसी वीडियो का पापा नहोंकर क्या है यह दादा जी यानि कि ग्रांड फ quality नहीं पड़ी हो, तो भी आपकी जो है, इस तरह से आपको आनन्द आने वाला है, कि मुझे नहीं लगता कि आपको इस से बेस तरीका समझ में आएगा, सबसे अच्छी बात ये किया है, कि मुझे या फिर इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए थोड़ा सा समय देना प यह 12 गंटे का हो सकता वीडियो हो जाए, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद बोर भी मैं आपको नहीं होने दूँगा, इस बात की भी मैं गारंटी ले ले लेता हूँ, क्योंकि मेरा ले और मेरा तरीका जो थोड़ा सा अलग रहता है, तो उस ले को आप समझ जाएं है, इस वीडियो में हमें क्या जानना है, तो जानने दे पहले तो हलकी सी जानकारी दे दूँँ कि यह जो वीडियो है, मैं आपको बाइलोजी इस चैनल पर मैं दे चुका हूँ, वर्ल्ड जुगरिफी के में करीब मैं 24-25 गंटे का मैं मेटेरियल दे चुका हूँ, की लगवक कितने गंटे को होंगे, कम से कम होंगे, 80-90 गंटे के, इसके भारती अर्थिवस्ता जो है कम से कम 80 गंटे के वीडियो टोटल में डाल चुका हूँ, प्लेलिस्ट बना कर और बैसे भी, इसके बाद मैं यहाँ पर हिस्ट्री कम्प्लीट करा चुका हूँ, प्व दिन महीं, लेकिन मेरा खुद का तयारी करना पड़ता है, वीडियो के लिए मुझे पढ़ना पड़ता है, फिर उसे डिजिटल फॉर्म में तयार करना पड़ता है, टाइपिंग करनी पड़ती है, फिर एक बैस्ट जो है मेटेरियल बना सकूँ, ताकि मैं अपनी करना पड़ती के फॉर्म में मैंने तयार कर दिया, ठीक है, तो यहां से आप वीडियो बगएरा देख सकते हैं, तो यहां सुरू करने से पहले बता दूँ कि अगर आप वीडियो पे नए चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने लिया करें, क्योंकि मैं चाहत पर लगवक 300 से 400 वीडियो डाल रखे हैं, जिसमें कम सकम 70 से 80 वीडियो जो है, बायो के आने वाले हैं, जिसमें आपको 10 वीडियो अभी मिल जाएंगे, संपूर्ट भारती राजी ववस्ता के लगवक 20 वीडियो जो है, पड़े हुए हैं, इंगलिस स्टीकिंग कोर्स के वीडियो जो हैं, इस पर पड़े हुए हैं, लगवा 80 और आने वाले हैं, CRPC क्रिमिनल प्रोसीजर यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे, लौके जो तयारी कर रहे हैं, उसके बाद जो भी है, लौकी तयारी कर रहा है तो इंडियन एविडेंस एक्ट के वीडियो मिल जाएंगे, और 35 वीडियो आपके PCSJS से जुड़ेवे मिल जाएंगे, और भी कई सारे वीडियो जो हैं आने वाले हैं, तो वो मैं आपको दे दूँगा, और प्लेलिस्ट में भी जाके आप देख लिया करें, तो अब हम मैं आपको शुरू करने से पहले बता दूँ कि अ आपको यहाँ पर आदुनिक भारत का इत्यास का मिल जाएगा, इंडियन एकॉनमी का लगवाग, 80 गंटे का वीडियो भी इसका बना दिया है, भारती भूगोल का मिल जाएगा, बिस्तु का भूगोल का मिल जाएगा, आदुनिक भारत का इत्यास का मिल जाएगा, इकॉनिक सिंस अभी के नोट्स जो है वो कैसे डाउनोड कर सकते हैं डाउनोड करने का तरीका यह कि आप फिरी में भी डाउनोड कर सकते हैं पेड वाला है पेड वाला जो है वो आपका पेज जो होंगे पूरे होंगे लगवा हजार पेज की आठ सो पेज की नो सो पेज इस तो फिर इवाला भी डाउनलोड करने का तरीका में बता जेता हूँ महा लीजी आप देख रहा है वीडियो जिगर्फी का जिगर्फी का वीडियो देखते आपको चाहिए नोट्स तो नोट्स के लिए क्या करना पड़ेगा आपको पहले यहां देखना पड़ेगा डिस्क्र पर जाने के बाद देखाएंगे तो यहां पर देखाएंगे कि यह जो है दो तन निन नाव्नेगे का लेख पर फिर चाहिए पेर नहीं तो हमें क्या करना पड़ेगा यह स्टोर में जाएंगे परे आपको दोस्तों लगवाग इसमें बहुत सारी पीडियों सी जाक कि यहां पर देखने को मिल जागी तो हम लेजिए बायो की डाउनौट करना चाहते हैं बायोगोगर कीकिक करते हैं किस तरे डाउनॉड करेंगे उसके बारे बता रहे हैं फिर ही में भी तीक है यहां पर अपना नाम डालेंगे अनुराग मिस्तरा इमेल अनुराग मिस्तरा एलियन एड़ दरेट जीमेल डॉट नमबर डालेंगे 63 95 80 41 49 ठीक है क्लेम फॉर फ्री किलिक किया हमने ठीक है डाउनलोड पेमेंट सक्सेसफफुल पेमेंट आईटी फालाने डिम का पेड़ ओन ये डिम का ठीक है और आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड लगा देंगे किसी का भी आप लेना चाते हैं सब का आपको फिरी भी मिलेगा और पेड़ बाला मिलेगा ठीक है चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो उम्मीर है आपने ये पीडियाप जो है डाउनलोड कर लिए होगी फिरी बाली कि अब हम आगे चलते हैं कि आपका इस वीडियो में यानि कि इंडियन पॉलिटी के इस वीडियो में क्या पढ़ने पाले हैं और मुझे उम्मीद है कि आप मेरे साथ कंदे से कंदा मिलाकर को कदम से कदम मिलाकर मेरे साथ चलते रहेंगे और मैं आपको और आप मेरा जो है सपोर्ट इसी तरह से करते रहेंगे तो फिर चलिए, आईए देखते हैं कि आपके इस वीडियो में हमें क्या क्या कवर करना है पहले हल्का सा स्वार्ट फॉर्म में आपको बता दूँ कि यहाँ पर हमें जो जानना है सबसे पहले होगा संभिधान का विकास संबिदान और भारती संबिदान का नुम्यार्ट, भारती संग एवं उसके राजी छेत्र और के इंसा से प्रजित, भारती नागरिकता, मौलिक अधिकार, मूलिकरतब्य, राजी की नीति निति सक्तत्व, संगी ये कारिपालिका के बारे में बात करेंगे, इसको बात आगे इसमें हम जू जानने वाले हैं वो हो जाता है आपका केंदरी व्यवस्तात का, राजी की कारिपालिका, भारती संग एवं उसकी राजी छेत्र, राजी की व्यवस्तात का, नियाय पालिका, संग बात तता केंदराज संबंध, आपात उपवंद, लोक सिवा के बारे में जा भारत में दली विवस्ता संबेधानिक तता गेर संबेधानिक संस्ता है और और भी बहुत कुछ इसमें होने वाला है ठीक है तो आईए और भी क्या है तो एक नजर डालते हैं इसमें चलिए तो और भी देख लेते क्या हमें इसमें पढ़ने वाले हैं तो भारती राज ववस ये हो जाता एक छोटा था परचे बारती सम्मिधानिक पिकास के बारे में ठीक है इसके बारे में पढ़ेंगे इसके बाद आगे जो होगा इसमें नागरिक्ता के बारे में बात करेंगे भारती नागरिक्ता का महत्तु क्या होता है नागरिक्ता के प्रिकार देखेंगे नागरिक्ता का मतलब क्या होता है भारती नागरिक्ता अधिनियम उनिस सो पच्पन के बारे में भारती नागरिक्त तथा नीद निजेसक तथों में संबंध ठीक है नागरिकों के मौलिक अधिकार या फिर नागरिकों के मूल अधिकारों के बारे में चर्चा करेंगे मूल अधिकारों का बरगीगर देखेंगे मूल कर्तब या फिर मौलिक कर्तब्यों के बारे में भी यहाँ पर चर्चा करेंगे इसके बाद यहाँ पर हम चर्चा करेंगे संग्य कारिपालिका के बारे में कारिपालिका के फिरकार देखेंगे पार्त की संग्य कारिपालिका देखेंगे राश्टपती के बारे में, राश्टपती की अधिकार चता सक्तियां देखेंगे, उपराश्टपती के बारे में, उपराश्टपती की अधिकार चता सक्तियां देखेंगे, प्रदानमंती चता उसकी मंत्री परसद के बारे में देखेंगे, महानियाईबादी के बारे में द वक्ता के बारे में चर्चा करने बाले हैं इसके बाद इसी में हम जो आगे बात करेंगे वो हो जाता है इसमें राज की विवस्ताविका राज की विवस्ताविका में हम देखेंगे बिधान परसत के बारे में बिधान सवा के बारे में, संसत तथा राज बिधान मंडल में अंतर के बारे में, बिधाई प्रिक्रिया के बारे में, संग्य प्रसासिनिक धाचा के बारे में, अंतर राजची सच्वाले के बारे में, संग बात तथा केंदर राज संबंद के बारे में, भारती संग बात, सं उच्टम नयायले के बारे में, उच्टम नयायले का गठन देखेंगे, नयाय जीसों को अटाने की प्रिक्रिया देखेंगे, उच्टम नयायले के छेतरादिकार देखेंगे, नयाय एक सुधार आयूक के बारे में, उच्टम नयायले के बारे में, उच्टम नयायले के छेतर राश्टी आपात, राश्टफती सासन, बित्ती आपात, नेक्ट इसे में बात करेंगे लोक सेवा के बारे में, लोक सेवा का इत्यास, सिविल सेवा से जुड़ोई सम्मिदान में प्रापधान, संग लोक सेवा आयोग के बारे में, राज लोक सेवा आयोग के बारे में, कु पिश्ड़े वर्गों के लिए विसेश प्राब्धान पहले इसमें जम्मो कस्मीर के लिए विसेश प्राब्धान वंदाया करता था जो कि जम्मी कस्मीर का 312-370 जा बढ़ जाती है तो उसके सारी प्राब्धान खतम हो जाते हैं संग राज छेत्र अंसूची जाती तथा ज इस्थानी सुसासन के बारे में, जिसमें आजाता है, इस्थानी सुसासन का मतलब क्या होता है, बारत में इस्थानी सुसासन का परिस्थास देखेंगे, इस्थानी सुसासन का सम्विधानिक विकास देखेंगे, ग्राम सवा के बारे में, ग्राम पंचायत नेधी कूर्स के ब वो हो जाएगा निरवाचन प्रणाली के बारे में, नेक्ट इसमें बात करेंगे, भारत में दली विवस्ता के बारे में, निरवाचन प्रणाली, निरवाचन आयोग, चुनाप सुधार, दली विवस्ता, हित्स, समू तथा, दवाप समू के बारे में जर्चा करेंगे इसमे हैं इसके बार हम आगे इसी में बढ़ जाएंगे वह गाजम का और कि सम्विधान संसोधन की पिरगिया इसमें देखेंगे जिसमें सब्ह重要 के पिकार देखेंगे सभी महतपूर संसोधन देखेंगे थिसमें नियंत रोत में भ deficit बेतायोग के बारे में राष्ट्री अन्सूची जाते हों जन्जाती आयोग के बारे में ठीक है राष्ट्री पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में अंतर राची परसद के बारे में अंतर राची जल विवाद अधिकरड योजनायोग और नीतियायोग राष्ट्री विकास फरसद के बारे में, बेतन आयोग के बारे में, राष्टी महला आयोग के बारे में, राष्टी मानवादिकार आयोग, केंदरी सतरकता आयोग, राष्टी अलपसंक्या का आयोग, भासाई अलपसंक्या का आयोग, दूसरा प्रसासनिक सुधार आयोग और लोक सिकायते हैं, प अनुदान क्या होता है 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 अनुदान क्या ह है, गुलेटिंग क्या है, काकस क्या है, नियम 147 क्या है, दवाब सम्हु क्या है, सचेता क्या है, गडपूर्ती क्या है, पंगु सस्त्र क्या होता है, इसके बारे में चल्चा करेंगे, ठीक है, तो चलिए अब फिर सुरुवात करते हैं, आपका इंडियन पॉलिटी का पहला चैप्टर, जोकी है, संबिधानिक बिकास के बारे में, तो संबिधानिक बिकास की सुरुवात करने से पहले जानते हैं, कि संबिधान आखिर होता क्या है, हम संबिधान का बिकास पढ़ते किसलिए हैं, क्या आखिर होता है संबिधान, तो संबिधान कोई पुस्तक नहीं ह करना है संब्धान क्या होता है तो संब्धान किसी भी देश की सर्वो चमौलिक विदियों का क्या होता है संग्रह होता है यह संब्धान किसी भी देश की ऐसी पुस्ताक होती है जिसमें उसके प्रमुक्त क्या के होते हैं कानून नियम काइदे लिखे होते हैं संबिधान एक किताब मात्र नहों कर क्या होती है नीतियों का नियमों का कानूनों का सक्तियों का उत्तरदायतों का एक मात क्या होता है इस तरो उत्तरदार फिक से बता तूं कि संबिधान क्या नहीं है संबिधान एक पुस्त तरह से उसके लिए सक्तियां होंगे किस चेत्रों कितने पावर दी जाएगी ठीक है उसके उत्तर दायत तो क्या होंगे समझे पारा ना यानि कि responsibility क्या क्या होंगी उसकी इसके बारे में दिया गया होता है जो की यानि की एक मात्र क्या होता है इस्त्रोत होता है जो की बिधाय का कार पालिका एवं नयाय पालिका के बीच में क्या होता है अधिकारों ये उन सक्तियों का क्या करता है इस पष्ट विवाजनी भी करता है क्या आपकी एक किताब ताकि उसमें किसी प्रकार का क्या न हो तकराब न हो यानि कि मैं फिर से बता दू संबिधान किसी किताब मात्र न होकर क्या होती है यह है एकमात्र क्या होता है नीती नियमों कानून सक्तियों उत्तरदायतों का एकमा सित्रोत होता है जिसमें विधाय का कारिपालिका नियाय पेपालिका की बीच में अधिकारों सक्तियों का क्या किया जाता है इस पस्ट रूप से बटवारा किया जाता है ताकि उनके बीच म के लिए भी इसमें ही नियम काईदे बनाए गए हैं तो यह क्या है एक पुस्तक नहीं वलकि क्या होता है एक सर्वोची मौलिक विदियों का एक संग्रह होता है जिससे किसी वी देश के सारे कारे संपन होते हैं तो यह है एक बैधानिक दस्तावेज है क्या संबिधान एक बै राज के सासन का क्या किया जाता है संचालन किया जाता है यह एक बैदानिक दस्तावेद होता है जिससे क्या होता है उस संभिधान या उस दस्तावेद के मूलवूत शितानतों के आधार पर उस राज या फिर उस देश का क्या किया जाता है सासन को चलाया जाता है किसी भी देश के संविधान से किसी की देश के संविधान से सासन के मूलवूत आदर्सों का क्या किया जाता है उसके मूलवूत आदर्सों का क्या पता चल जाता है उसके आदर्सों का पता चल जाता है फिर से बता दू मैंने क्या बता है किसी भी देश के संव अंद्यवस सक्ति संतलन होगा यानि कि कारपालिका को कितनी सक्ति दी गई होगी नियायपालिका किस तरह से कार करेगी ठीक है और कारपालिका नियायपालिका और विधायका किस तरह से कार करेगी उनके बीच में कौन सी पावर किसको दी गई है कौन सा जो छेतर है अधिक सक् इसमें सारे क्या दिये गए होते हैं नियम काइदे दिये गए होते हैं साथ ही हमें उस संबिधान के बारे में हलकी सी जानकारी लेकर उस देश की कारपालिका न्याएपालिका के बारे में भी और उसकी आपस में जो सक्ति का संतुलन है उसके बारे में भी हमें जानकारी मिल है संबिधान सरकार के साथ जनता के संबंदों का इसके उजावरा राजनीति विवस्ता का दाखा का क्या हो क्या हो जाता है निधारड होता है जिस निधार के अंतरगत उस देश की जंता क्या कही आती है या उस नियम काईदे से क्या हो रही होती है जंसा सासित होती है हम कह सकते हैं जंता के ऊपर क्या करते हैं हम उस पर क्या करते हैं राज करते हैं किस के द्वारा इस संबिदान के द के सासन के दर्सन की रूप रेखा तयार करता है संबिधान को देश की आधारभूत बिधी यानि की fundamental law भी कहा जाता है जो जनता के की बिस्वास भा उसकी आखांचाव को क्या करता हो पृतिविंवित करता हो संबिधान संबध देश के नागरिकों के लिए कुछ अधिकार भी परिवास करता है यानि संविधान जो होता है उस देश के लिए क्या क्या करता है उस देश के जितने भी नागरिक होते हैं उनको कुछ अधिकार भी देता है और अधिकार देने के साथ उनको कुछ करतब भी क्या होता है उसमें लिख कर देता है या उसके बारे में करतब्यों के बारे में भी जानिकारी मिलती है सीधा समतलब है कि मैं आप इस चैनल पर पढ़ाता हूं और पढ़ाने के साथ मेरा जो है चैनल बना लिया आप सब्सक्राइब कर गए हैं सब्सक्राइब करने के बाद या फिर माली जी आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मैंने क्या कर दिया मैंने कि माली जी आप अधिकार आपका जो है पूरा हो गया में आपका जो अधिकार था कि आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया आप वीडियो देखने का आपको अधिकार मिल जाता है तो आपका भी करतब है कि मैं अच्छा जो मेटेरिल आपको दे रहा हूं तो उसके बदलेने, आप एक छोटी सी कमेंट या फिर क्या कर सकते हैं, एक लाइक तो करी सकते हैं, तो करतब और अधिकार, ठीका, तो इस तरह से करतब्यों को भी परिवासित करती है, आपकी ये पुस्तक, ठीक? तो चलिए साथ यो बात कर लेते हैं, भारती संबिदान की इत्यासिक प्रिष्ट फूमी के बारे में, और ये पहला टॉपिक है, और इत्यास की प्रिष्ट फूमी को हलका सा इत्यास की तरफ जा सकता है, तो आप ये मैं सोचना है, हिस्ट्री पढ़ाने लगा, कहां ये स्फूमी में हम इसको ऐसे वी कह सकते हैं, कि भारती संबिधान की इत्यासिक प्रिष्ट फूमी अभी संबिधान की प्रिष्ट फूमी नहीं भी है, इसके approve ही समझते हैं, कि आखिर हमें संबिदान की जरूरत कैसे पड़े, क革 कि आप मान लें है कि जब हमें सम्विधान तो था नहीं फिर देश कैसे चलता था आखिर बहुत कौनसे काड़ थे जिनकी वज़े से मैंसुस होने लगा कि भारत के लिए वे एक सम्विधान होना चाहिए तो सम्विधान जब इस तरह की सोच आई और सोच आने के बाद आखिर वो कौनसी घटना थी जिन घ नेंगे कि भारत का बर्तुमा сотруд का यू सम्मिधान है उसे बनने से पहले उसी कौन-कौंऑसी घटना है ती इसे कौन-कौंसी कोणसी मतला तक तो थे या किरमित है कि का एक विकास हुआ है कौन-कौंसी को घटना थी जिसके काड़ ये सारा हुआ है तो मैंने क्यापता है है कि इसके पीछे कौन कौन सी विकारड थे इसके बनाने में किन किन लोगों का योगदान रहा कैसे इसका किरमित बिकास हुआ और इसे बनाने में कौन कौन सी घटनाओं ने इसे सबसे अधिक प्रभावित किया तो इसके बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर बात जो आती है सब गटना क्या गटती है कि हमारा जो बेटेज इस्ट इंडिया कंपनी होती है 31 दिसमबर सन सोले सो में महारानी एलिजावेद पिर्थम से क्या करती है एक अधिकार पत्र या चार्टर प्राप्त करते हैं जिसके तहत अंग्रेजों को ये अधिकार मिल जाता है इस एक अधिकार की बात करें तो इसमें ये फिराप्धान किया गया था कि अंग्रेजों के अलावा अंग्रेज का मतलब बिट सीष्ट इंडिया कंपनी के अलावा बेटेन की कोई दूसरी कमपनी भारत देश में या का है, पूर के देशों में ब्यापार करने नहीं जा सकती, इस इस चार्टर का या इस अधिकारपत का या इस इकरार नामा का ये एक प्रमुक्तत हुता, ठीक है, समझ़ए है न, कि एक अधिकार का क्या मतलब था, कि बेटे रहूं, तो एक छोटा सब परचे वोगत क्या होता है, मैंने क्या बताया, कि इसकी सुर्वात कहां से भी माने जाती है, महारानी एलजावेद के द्वारा सोल 1100 में, चार्टर ट्राप्त कराने को दाने मैंने क्या मतलब था, बिटीश इस इस इंडिया कमपनी को महारानी ए इलिजावित प्रिथम से चार्टर प्राप्त किया और इसमें एकाधिकार प्राप्त कर लिया कि भारत देश यानि कि केप आप गुड होण के ले यही तो यहाल और कर सकता है तो यह जो कंपनी को चलाने वाले रब चलाने के संस्ता एंग जने की 25 सर्दस्यों की एक संस्ता तराजी ती जिसको court of director कहते थे किसको कहते थे जो बेटे सीश्ट इंडिया company को चलाने वाली पच्चिस अदर्स की एक संस्ता थे जिसको court of director कहते थे जिसमें एक क्या था एक governor था और 24 क्या थे निदेशा के आने की 24 इसमें क्या थे डारेक्टर थे ठीक है इसका सीधा था मतलब यह था कि यह जो पूर्वी छेतर है इसमें 25 लोग ही क्या कर सकते थे 25 लोगों का समूई ही ब्यापार कर सकता था इसके अलावा कोई भी नहीं कर सकता था क्लियर भा कौन नहीं कर सकता था कोई और नहीं कर सकता था तो जब भारत में बहारत में बीटेस इंडिया कंपणी की स्थापना हो रही तो इस समय बर्तुमान में यानि की सं सोले सों में मुगल बास्था कौन थे ठीक है तो बिल्टेस बारत में 1620 में ब्यापर करने के लिए East India कंपणी के रूप में बहारत में आते हैं जो की 15 सालों के लिए बैद था जो चार्टर था वो 15 सालों के लिए था कि 15 सालों तक भारत के साथ बेटेस इस्ट इंडिया कंपनी क्या करेगी पूरी तरह से ब्यापार करेगी कोई दूसरी कंपनी इसमें ब्यापार नहीं कर सकती तो इस तरह से भारत में बेटेस इस्ट इ मरत्यु हो जाती है इसके बाद जहांगीर जो होते हैं गदी पर बेठते हैं तो जहांगीर के काल में सन 1608 में जहांगीर के काल में 1608 में एक दूत होता है दूत कौन था दूत का क्या नाम था दूत का जो नाम था वो था आपका कैप्टन जहां तक अंदाज है कैप्टन बिलियम हॉकिन्स जो था महारा जो बास्सा होते हैं मुगल बास्सा जहांगीर के दरवार में आगरा में आता है कब आता है 1608 में दरवार में आता है दरवार में आने के लिए किसलिए दरवार में आता है ये आता है कि जो भारत है भारप का जो पस्चिमी छेत्र है यानि कि सूरत वाला छेत्र तो 1608 में भारत में ब्यापारी कोठी यानि की फैक्टरी खोलने की अनुमती प्राप्त करने के लिए जहांगीर के दरवार में आगरा आता है और आगरा आने के बाद वहाँ पर जो जहांगीर होते हैं जहांगीर सोचते हैं के चलो कोई बात नहीं हम अनुमती दे देते हैं लेकिन इधर क्या थ था कि पुर्त गालियों का हिंद मासागर वाले छेतर में यानि कि समुद्री छेतर बहुत दबदबा था तो डर की वज़े से जहांगीर होते हैं वो क्या करते हैं मना कर देते हैं यानि कि टालमटोल करने लगते हैं लेकिन होता क्या है कि जो क्या बोलते हैं 24 गस 1808 में जब जहांगीर के दरवार में आगरा में जब कैपटन बिलियम हौकिंज जब पहुचते हैं तो बहाँ पर क्या होते हैं कहते हैं कोई बात नहीं बात बनती है तो जो हमारे जो Captain Hawkins जो होते हैं फार्सी के बहुत प्रखांड विस्तवान होते हैं और जहांगीर के सामने जब फार्सी में बात करते हैं उनके से दो चार बढ़िया बढ़िया इदा कहानी वगएरा सुनाते हैं तो जहांगीर जो होते हैं बहुत पिरसन हो जाते हैं जब जहांगीर पिर परिमती नहीं देते हैं क्योंकि इस समय पर्तोगालियों का इन छेतर में तता प्रतोगालियों का इन छेतर में एक जगे होती है सूरत के पास में स्वाली के पास पुर्तगालियों और अंग्रेजों के बीच में क्या हो जाती है जड़प हो जाती है पुर्तगालियों के अंग्रेजी बेड़े में और पुर्तगालियों के बेड़े में क्या हो जाती है जड़प हो जाती है तो इधर क्या होता है अंग्रे जो हैं वो क्या हैं अभीवी क्या है अपने आप मतलब अंग्रेज जो हैं इतने कमजोर नहीं है डरना नहीं चाहिए तो इससे क्या होता है मैंने क्या बताया 1612 में सूरत के पास वाली में पुर्तगाली तथा अंग्रेजी बेड़े में एक क्या होती है छोड़ी सी क्या होता जड़ जड़प हो जाज़ जिसमें क्या होता है अंग्रेजी जो नेवी कप्तान होता है कैप्टन थोमस बेस्ट के दिने तरस जो क्या होता है पुर्टजाली जो सेना होती है उसको क्या कर देते हैं हरा देते हैं इससे क्या होते हैं इसके पिर अब आपके चलते हैं जो जां 1613 में अंग्रेज क्या करते हैं पश्चमी तटपर सूरत में पहली फैक्टरी को दते हैं कब 1613 में तो आपको हलका सा हिष्ट्री वाला फीलिंग आ रहा होगा लेकिन ये अथियासिक प्रेश्ट में जैसे इसको एक घटना किरम बना रहा हूं में आप समझ पाएंगे कि मैं को कहनी क्यों सुना रहा हूं क्यों मैंने 16208 की बताई क्यों 16103 वाली बताइए इसके बाद हम समयेगे क्योंकि अभी Понगरेज क्या कर रहे हैं अभी अंगरेज हब कुछ भी नहीं चाते हैं यहाँ अंगरेज हों के अंदर कोई मात्वाका अंचा नहीं है यहाँ पर क्या ब्यापार कर रहा है समझ पार रहा है तो यहां पर क्या होता है 1613 में अंग्रेज factory खोल लेते हैं तो 1613 में पस्चमी तट यानि की गुजरात वाले छेत्र में अंग्रेजों मुना क्या कर लिया ब्यापार एक factory खोल ले यानि कि पहला कारखान यहाँ पर खोल लेते हैं इससे क्या होता है अंग्रेज जो थे इस चूट से क्या थे संतुष्ट नहीं होते हैं उन्हें लगा कि तना मिल गया है यानि कि हाथ पकड़ लिया है तो हम इनको बाहों में भर लें यानि कि कोई हाथ पकड़ने का मौका दिया तो हम कहें नहीं इनको बाहों बर लें तो अंग्रेज जो थे इनको बाहों में भरने के लिए क्या करते हैं 1615 में अंग्रेज क्या करते हैं जहांगीर के दरवार में बिटेन के समराट जेम्स प्रिथम के एक दूत होते हैं क्या नाम था उनका सर टॉमस रो अंग्रे इच्जों का जो राज बो था समराट उसका दूद सर टॉमस रो फिर से जहांगीर के दरवार में सोले सो पंदरे में जाता है सोले सो पंदरे में जैम्स पिर्थम के दूद जहांगीर के दरवार में पहुंचते हैं किसलिए पहुं खोलने के लिए उसके व्या पार करने का धिकार मिल जाए इसकी बार क्या होता? जेंस बित्थम का जो दूत होता है, वह भारत में आने कि Sir Tommas Roo जो होता है, जहांगीर के धरवार में लगबग – 1618 तक प्रोकता है सफल हो जाता है सफल हो जाता है तो भारत में क्या होता है जो भी मुगल बास्ता वाला जो छित्रा मुगल सामराज इच्छ था उसमें सभी छित्रों में व्यापार करने का इनको क्या मिल जाता है अधिकार मिल जाता है तो इस समय अगर बात की जाए इस समय सो दस सोले सो कबिनिया काम कर रही थी इस समय पुर्तगाली थे पुर्टगाली थे इस फेनिस थे अंग् grad नis Delis यह बर्घारत में जबते अपनी दुकान जो थी लगा रखे थी अपने अपने काम कर रहे ठीक है तो भारत में इस देनमार्ग वासी इन कंपपणईओं कार क्या था अभी ब्यापारिक कार था सीद़ा सा मतलबी था companies जिनके कार केवल ब्यापारिक कार रहा है तो कि इस समय सीमित थे ये न तो बहरत देश पे कपजा करने की बारत पर राज करने की सोच रहे हैं, अभी भी इनकी हिम्मत नहीं आई ए, उस हिम्मत की घटना के बारे में, बताऊंगा की लिकी में की आकिर हिम्मत कब पढ़ गए, अभी घटना नहीं आई, या भी यह केवल ब्यापार करना चाहते हैं, अपनी एका चूडिया बेचना चाहते हैं, सिंदूर बेचना चाहते हैं, बिंदिया बेचना चाहते हैं, और चोटी मोड़ी चीज़ें बेचना चाहते हैं, उससे अपना पेट का मतलब अपने जो है दो चार पांच रुपे कम जाएं तो अपनी बेटेन में जो है बच्चे बीवी बच्चे जो है उनको बेज सकें बस इनका ब्यापारिक कार तक इसी में था लेकिन धीमे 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 अंगरेज अभी इस तरह की कोई घटना किरम नहीं था तो इससे क्या था मैंने क्या बता है इस समय कमपनियों कार और साम कोई अपने अपने घर पे आ जाते थे क्योंकि यहाँ पे क्या था मैंने बताया था कि महरानी एलजावेट जो होती है पिर्थम जो थी उन्होंने चार्टर इस वात का दिया था कि 15 साल के लिए कि आप बेटेन की कोई दूसरी कंपनी बारत में कांद करने नहीं जाएंगी लेकिन बेटेन का भाग तो नहीं है पूर्टगाल पूर्टगाल एक अलग देश था इस्पेन बेटेन का भाग तो है नहीं अलग देश है तो बेटेन पूर्टगाल या पिर किसी अन्ने देश को तो रोक नहीं सकती थी, समझ पारा ना, किसी अन्य देश को नहीं रोक पाती ही, तो बेटेंस से कोई नहीं आ रहा, बेटेस इस्ट इंडिया कंपनी को डिश्टाब करना है, लेकिन जो पुर्तगाल थे, फ्रांसी थे, इन में आपस में क्या थी, जड़क होती रहती थी, ये आपस में नहीं बनती थी, मैं फिर से बता दो, मैंने क्या बता, बेटेस इस्ट इंडिया कंपनी को एकादेगार जनरूर मिला था, लेकिन ब्यापार कंपनी का, इंग्लेंड से आने के लिए मना किया था, लेकिन अन्य देशों से, जो थी, उनके बीच में नहीं बनती थी क्योंकि company ब्यापार करती थी और इनमें क्या था अक्सर जगड़ा होता रहता था लेकिन यूरोप के किसी दूसरे देश का जब यहां पर आता था तो इन्हें तिक्कत होती थी किसको अंग्रे जोको अंग्रे जी चाते था गयार हम ही अकेले यहां पर काम करें और ज्यादा स से पहले हम जगड़ा के बात रहे हैं थोड़ी चसे जानकारी ले लेते हैं तो डच ऑर बीचंडर के बीच में कई सारी लडाईयों होती हैं नमब्छ Сब्रूर अग्रीज के बीच में एक युद्ध होता है जिसको बेदारा का युद्ध या इसको हम चिंसूरा का युद्ध भी कहते हैं तो बेदार है कि युद्ध में अंग्रेज और डचों के बीच में क्या होता है जगड़ा जब होता है तो इसमें क्या होते हैं डच जो होते हैं वो हार जाते हैं और डच क्या करते हैं अपनी दुकान सारा सामान वगेरा छोड़ कर क्या करते हैं भा सीसियों के बीच में भी कई सारे युद्ध लड़े जाते हैं कई सारे जगड़े बगएरा होते हैं और आखिर में फ्रांस सीसियों के बीच में भी एक निडाय के उद्ध होता है और वो युद्ध जो होता है चब बेस जनवरी सत्रह सो साथ में बांडी वास के उद्ध में अंगरे जो की बीच में क्या होता है जगड़ा होता है जगड़ा होने के बाद फ्रांसी सी इसमें क्या होते हैं पूरी तरह से प्राजित हो जाते हैं और फ्रांसी सी भी क्या करते हैं अपनी दुकान लेकर चले जाते हैं और इनकी भी दुकान बंद होती है अब बात आती है पुर्टगालियों की तो पुर्टगालियों की बात करें तो पुर्टगालियों की दुकान कैसे बंद होती है 1661 में क्या होता है 1661 में इंगलेंड की इंगलेंड के राजा चार्स देती होते हैं चार्स देती का बिवाज होता है पुर्टगाल की महरानी कैथरीन के साथ होता है इसके चलते क्या होता है इसके चलते इन्हें दहेज में पुर्टगाली क्या करते हैं दहेज में पुर्टगाली जो होते हैं क्या देते हैं बंबई जो होता है गिप्ट में मिल जाता है तो पुर्तगाली और बेटान की बीच में जब प्रेम हो गया यानि की प्रेम कैसे हो महारानी कैथरीन और इधर चार्ल्स दिती है कि बेटे का क्या नाम था चार्ल्स दिती है इंगलेट की बेटा नहीं चार्ल्स दिती का ही विवा होता है इंगलेट की महारानी कैथरीन की सा तो यहां जगड़ा ही खतम हो गया दाइज में मुंबई और मिल गया समझ पारा न तो इधर क्या था यह पुर्टगाल की भी दुकान बंद हो जाती है ठीक है ठीक है इसके बाद क्या होता है 1668 में 1668 में इस तरह से यह जब आपस में बढ़ता चला जाता है अब रह जाते है है डच डच क्या थे डच की दुकान बंद हो गई फ्रांसीजियों की दुकान बंद हो गई अब रह जाता है कौन पुर्टगाली तो पुर्टगालियों की दुकान बंद हो गया अब जब तीन दुकान बंद हो गई तो चौती दुकान जो बची इस्पेन की इस्पेन तो यह डर की वज़े से भाग गया, इस्पेन क्या था, अपने आप जब तीन चले गए, तीन गिर गए, अब चौथा बचा विचारा, तो चौथा क्या था, अपने आप लेकर चला गया, ठीक है, तो समझ में आ गया, तो इस तरह से, क्यों था, इस्पेन और जो डेनमार्क बासी थे, वो अपनी दुकान लेकर चले जाते हैं, क्योंकि डेनमार्क बासी जो थे, बारत देश में ज़्यादा सफल नहीं हो पाई थे, इनकी जो कोई खाश इनों ने जंडे नहीं खाए थे, इस्पेन ने थोड़ा बहुत कमाया थ तो बो भी डर की वज़ए से फिर बाद में चला जाता है, तो मैंने क्या बताया, इस्पेन डर की वज़ए से अपने आप ही दुकान को लेकर चला जाता है, तो इस तरह से डेनमार्क बासी जो होते हैं, बो भी खास सफल नहीं हो पाते हैं, बो भी अपनी 18 और 15 में जो भी डच और ये सारे जब चले जाते हैं तो अब भारत का करता धरता कौन रह जाता है यानि कि भारत में अब इस समयबास्त्विक रूप से पूरी तरह से एक आदिकार अब हुआ है क्योंकि बाकी सारी कंपनिया क्या थी कि अगर वो समाप्ती नहीं हुए तो एका छोटा मोटा क सकती थे ना तो उसे फ्रांसी सी परिसान कर रहे थे ना ही उनके दिमाग में कोई दूसरा कोई सोच पनप पा रहे थी लेकिन इधर क्या था मुगल समराज की बारे में गर बात करें तो आपको पता होगा कि मुगल समराज की बात करें तो मुगल समराज की नीम रखने वाल होता है हुमाईव को बाद उनका लड़का जो होता है अकवर होता है अकवर के बाद जहांगीर होता है जहांगीर के बाद सा जहां होता है फिर औरंगीजेव फिर बहादुर सा फिर जहांदार सा फिर फलाना डिमका फरुक्सियर रफीक दौला रफीक दर्जाद मुहमत सा त के बाद औरंग जेव के बाद आपका जहांदार सा नहीं बाद उर्सा बाद उर्सा के बाद जहांदार सा जहांदार सा के बाद फरुक्सी है रफीग उद्दाला रफीग उद्दाला के बाद रफीग उद्दार्जात के बाद एक मुगल वास्ता बनता है जिसका नाम होता ह मुहम्मसा रंगीला मुहम्मसा रंगीला के समय काल में क्या होता है आप लोगों को पता है कि मुहम्मसा जो होता है मुहम्मसा के काल में 1749 में इरान का इरान का इरान का जो होता है राजा या कर इरान का जो सल्तान होता है वो भारत देश में क्या करता है भारत देश में मुगल बास्ता मुहमसा रंगीला की पिटाई करके चला जाता है यहीं से क्या होती है जब क्या हुआ यहां जब पिटाई करके चला जाता है साज हां के दौरा बनाया गया तकते ताव जब लेग जाते हैं और कतले आम मचा जा कहां से इरान से आकर इतनी दूर से कहां पर दिल्ली में आकर मुगल वादसा के मुहम्मद सा रंगीला के काल में तो इस समय अंगरेजों के दिमाग में बत्ती जली और उनको समझ में आया कि यार इस्तती ऐसी हो गई है कि हम कहां यार व्यापार व्यापार खेल रहे हैं हम कहां व्यापार व्यापार खेल रहे हैं हम तो खामी खाम में ये सिंदूर बेशते हैं बिंदी बेशते हैं छोटी मोटी चीजे बेशते हैं काहे नहीं यहापे आनंद लिया जाए करता धरता काहें नहीं वन जाए क्योंकि जब केंद्री सक्ता उनंको कमजोर होती हुई दी कि मैं फिरसे बता दूँ कि जब मुहम्मद सार अंगीला के कालमे 1749 में जब भारत देश पर नाधिर सा पा आक्रमड होता है और नाधिर सा जब क्या क्या यहां से लेकर चले जाते हैं ठीक है समझ मैंना तो मैंने क्या बताया इस कार्ड क्या होता है अंग्रेजों के दिमाग में आका माता ठनका उनके दिमाग में कीडा आया कि क्या आया कि उनकी उनकी उम्मीद की किरड जागी उनने दिखा कि कहां भारत देश में इतनी दूर से एक ब्यक्ति आता है और वो लूट पाट करके चला गया और हम क्या है ब्यापार ब्यापार खेल रहे हैं तो अंग्रेज जो थे अपनी दुकान दुकान खेल रहे हैं अंग्रेजों ने क्या था ब्यापार के साथ ही क्या करना शुरू कर देते हैं भारती राजनीती म भी हस्तजेब करना सुरू कर देते हैं यहीं से ही क्या होते हैं अंग्रेज यहीं से ही अंग्रेज क्या करते हैं यहीं से ही अंग्रेज जो थे कई सारी गटनाएं करते जाते हैं ठीक है कई सारी गटनाएं करते हैं जिसमें से पहली जो गटना होती है वो एक युद्ध होता ह एक सडेंद के तहत पहला एक युद करवाते हैं ये बंगाल में और बंगाल में एक पहला युद होता है जिसको हम कहते हैं 23 जून 1757 में एक युद होता है जिसको हम कहते हैं प्लासी का युद प्लासी का युद पहला युद जो होता है अंग्रेजों के सडेंद के तहत यान पंगाल का नवाब सिरौजए दौला के मद्ध लड़ा गया था Partnerोग के पहली बार करता धरता बनने की इस्तिती में आ जाते हैं और और वो अपने आपको स्थापित कर लेते हैं भारत देश में कब 23 अक्टूबर 1764 में एक युद्ध होता है जिसको क्या नाम दिया जाता है बकसर का युद्ध नाम दिया जाता है इसमें क्या होता है अंग्रे जोने तीन से चार लोगों की सहिक्त सेना को बहुत नाम मातर की स सेना के साथ हरा देते हैं और इसके साथ ही भारत देश में चारों और ये खवर पेल जाती है कि भारत देश में नया बोसाइला है उसका नाम जो है क्या है उसका नाम जो है अंग्रेज है अंग्रेज मतलब विटेन है विटेन जो है कहकर लेती है मतलब कहकर खवर लेती है जिसको संदेश बेजे उसको हरा सकती है तो इस तरह से भारत में पहली बार यहाँ पर बंगाल में अंग्रेजों का कब्जा हो जाता है और यहीं से ही जैसे ही बकसर का युद होता है बकसर का युद होते ही अंग्रेज जैसे ही बकसर की युद में जीतते हैं भारत देश की गुलामी की पहली जंजी रिया के हैं बारत देश की पैरों में बेडियां यहीं से पढ़ जाती है जिसको उन्निस सो सेटालिस में ही धोया जा सका था ठीक है समझ पाई ना तो इस युद्ध में क्या होता है इस युद्ध के बाद क्या होता है इस युद्ध में क्या होता है एक संदी क्या दो संदिया होती है इलावात की दो संदिया होती है जिसके तहत बंगाल बिहार औरीसा में क्या था अंग्रेजों को दीवानी का अधिकार मिल जाता है दीवानी का अधिकार का मतलब था कि करवसूल करने का अधिकार अंग्रेजों को पहली बार मिल जाता है क्या करते थे, दो राजियों को लडाते थे और उन से क्या करते थे, माल और कभी-कभी वो खुद ही लड़ पढ़ते थे, समझ पाए ना? तो यह क्या था, भारती इस्यास का सबसे निदायक युद्वी था, इस काड़ क्या था क्योंकि भारती सक्तिओं को सेख्षुनosta को जब अगलेज हरा देते हैं तो यहां पर एक चीεια चीज निकल किया जाती है कि भारत में एक नई सक्ति का क्या हो गया है जंडा गड़ चुका है जिसका नाम अंगलेज है और यहीं पर क्या होता है धीमे दीमे दीमे आगे समय बढ़ता है और समय बढ़ने के साथ क्या होता है राज तंतर पर क्या होता है केरा पिरवाब पढ़ता है इस गटना से और इस गटना की सुरुवात अगर करें तो यहां पर क्या होता है अंग्रेज यहां पर पूरी तरह से इस्थापित हो जाते हैं और अठारे सो अठावन वेटेस ताजने भारत के पिरसासन की बागरुख खुद अपने हाथों में क्या कर लेते हैं ले ले जिसका अंत भारत की स्वत्मता के बाद ही 15 अगस्त तो 1947 को हुआ यानि कि मैंने क्या बताया कि यहां पर क्या होता है जब अंग्रेज क्या करते हैं र 65 में जब भारत देश में अपनी क्या करते हैं सक्ति को मनवा लेते हैं और अपनी सक्ति का लोहा जब वो मनवा लेते हैं तो उसके बाद ही एक ख़बर पहुंझाती है मार्केट में के नया वह सा गया है जो अंग्रेज हैं उसके बाद क्या होता है आपका पता है कि किस तर तर का आपका charter act आता है मनना regulating act आता है फिर चार चारेक्ट आता है फिर अंध कमपनी का जो शासन होता है वो कब तक रहता है 1773 से लेकर 1758 तक रहता है उसके बाद company से अटकर सीधा ये किस के तो में चला जाता है बेटिस किराओन यानि की सीधे मारानी के अंडर में भारत जो होता है गुलाम बन जाता है ठीक है तो मैंने क्या बताया सन अठारे सो अठावन में बेटिस ताजने भारत के प्रसासन की बागदोर कुल अपने हाथों में ले जिसका अंत भारत की स्वतनता के पाद ही हो सका था चलिए अब आगे बढ़ते हैं अब हम देखते हैं आगे कि जो भी गटना किरम होते हुआते रहते हैं उसके बाद भारती सुतंता संगर्स के साथी क्या होता है भारती की मांग के साथ ही नई संभिधान का सरप्रिथम मांग किसके द्वार उठाए गया था एम एन राय के द्वारा उठाए गया था इसके लिए इसके लिए संभिधान सवा की स्थापना तब की गई थी 1946 में की गई थी सबसे पहले संभिधान की मांग किस ने उठाई थी एम एन राहे ने उठाई थी, हाला कि भारती सम्मिधान है राज विवस्ता की बिविन ने बेचिछता है बेटेस्ट राज से ही ली गई है क्योंकि वहाम आगे चर्चा करेंगे किस तरह से हमारे जो सम्मिधान है, इधर अधर से बहुत से अनुछे जो है कई जगे जो है चोरी किये गए बहुत से जो हैं लगवक 1935 का जो अधिनियम है 1935 का जो अधिनियम आता है उसमें से तो बहुत से जो प्रादधाने इसमें मिलते हैं तो भारत में नए गरतंत के सम्मिदान का सुवारंब 26 जनवरी 1950 को हुआ जिसके तरह भारत का एक संस्ता अगर ठाचे के सा पूर संसदिये लोकतंत्र बने जाता है ठीक है सम्मिदान के अंतिम प्रपत्र को अगर बात करें तो 26 नवंबर 1949 को पढ़ा गया था तता इसी दिन इसे संसद में उपत्ते दो सो नवासी सदस्य दोरा हस्तांत्रित कर भारती सम्मिदान के रूप में मानेता दे दी जाती है 26 जनवरी 1950 को इसे अपना लिया जाता है तो भारती सम्मिदान को अपनाने से पहले बिटे सासन दोरा अने चार्टर और अधिनियम पारत किये गए थे जिनोंने हमारे भार बहुत से प्राब्धान जो है अनुश्चिय अग्रेजियों के प्राब्धानों के तहिती लिए नि उनीश्व पैंटिस के अधिनियम से लिए गई है तो हलका सा करा दू मैंने क्या बताया कि किस तरह से 31 December 1600 में British East India Company की स्थापना होती है British East India Company की स्थापना होने के बाद भारत में 1608 में दूट बेजते हैं आपके जैम्स पिर्थाम भारत में बेजते हैं उसके बाद 1613 में British East India Company को पश्चनी भाग में आने की सूरत में पहली फैक्टरी कोलने के अनुटी मिल जाती है के बाद समय बीतने के बाद अंग्रेज अभी भी भी भ्यापार कर रहे होते हैं बाकी की जितने भी जो कॉंपिटीटर होते हैं जितनी भी प्रांस होते हैं जो भी होते हैं उन सभी को क्या कर देते हैं ये अंग्रेज हरा देते हैं अंग्रेजों के दिमाग में बंती जल जाती है, वो देखते हैं यार भारत में यह जो दुकान-दुकान केले रहे हैं यह बहुत हुआ, बंद करो मतदान, तुमारी जो सोच है बहुत उंची होने वाली है, इस तरह से उन्होंने मतदान बगएरा सब बंद कर दी, अब दुक प्लासी का युद्ध जो होता है उसमें करवाते हैं प्लासी के युद्ध में क्या होता है आपका 1757 प्लासी का युद्ध होता है और उसके बाद भारत में वो अपना क्या होता है निडाय के युद्ध तो नहीं होता है उसके बाद 1758 में एक बकसर का युद्ध होता है उसमे प्रिसाशन होता है जो भी वागड़ों होती है कौन ले लेता है अपने हाथों मे ले ले लेते हैं उसके बाद समय बीटता जाता है संगर्स होते हैं बहुत सी चीज़ें होती हैं उसके बाद हमारे जो सतंता संगर्स होता है सतंता संगर्स में पहली बार 1934 में पहली बार का जब खठन किया जाता है उसके बाद हमारा जो है संविधान लिखा जाता है लिखने के बाद 26 नवंबर 1949 को पहली बार ये पढ़ा जाता है अंतिम बार इसको पढ़ा जाता है इसी दिन इसे संसद में उपस्ते दोस्तों नवासी साज़स्यों दोरा अस्ताने अंत्रित और अस्ताक्षरित और इसे पारित कर दिया जाता है और 26 जन्मरी 1950 को इसे पूरे देश के दोरा अपना लिया जाता है आई यह तो देखते हैं संविधानिक विकास या कॉंटिटिशनल डेप्लमेंट यहां से यहां बे तो मैं आपको बता चुका था किस तरह से बारत में भारत में अंग्रेज आते हैं अंग्रेज राज करते हैं उसके बाद फिर सीची महरानी करने लगते हैं। समझते हैं तो किसी भी देश का संभिधान एक दिन में नहीं बनाया जा सकता बलकि है एक एतियासिक विकास का परड़ाम माना जाता है एतियासिक प्रक्रिया के संपूर ग्यान के अबाब में संभिधान को भली वाती अध्यान नहीं किया जा सकता बारत में संभिधान परंप काल 1620 से शुरू होता है इसी बर्स इंग्लेंड में इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना भी हुई थी स्वतनता के बाद भारती सम्मिदान का स्वदेशी स्वरूप सामने आता है इसके निर्मार में उनके विद्ध्वानों ने बहुत अधिक भून का निवाई विश्ट के बाद भारत सरकार के द्वारत सम्मिदान का चरवत तरीके से क्या किया गया बिकास किया गया सीधा सा मतलब यहां यह कहना है कि सम्मिदान कहीं पर बैठके किसी कौने में नहीं लिखा गया था यानि कि यह एथियासिक बिकास का पड़ाम है और इस सम्मिदान के निर्मार म या काई इस जो विकास है यानि कि विकास में महतपुर भूम का जो निवाते हैं वो अंग्रेजों के आने से सुरू होता है और अंग्रेजों के जो चार्टर थे जो अधिनियम थे जो उनके नियम काईदे थे उनके आधार पर ही भारतिय संभिधान का क्या है प्रमक रूप स विकास हुआ माना जाता है यह क्या है भारती जो राजनीती थी अंग्रेजों ने उसके में किया ठिक तो भारत में संभिधान का विकास कब से सुरू हुआ माना जाता है अंग्रेजों के पिरवेश के साथ ही कब से 16 100 से और 16 100 में क्या हुआ था आपका इस्ट इंडिया कमपेनी की स्थापना भी हुई थी कहां पर London में ठीक है उसके बाद जब भारतधेस क्या हो जाता है स्वतंत्र हो जाता है स्वतंत्र जब होता है तो अंग्रेज्यों की जो नियम काईदए थे उनमें कुछ बदलाव किये गए, बदलाव करने के साथ उसका क्या किया गया, सुदेसी कड किया गया, यानि कि जो ऐसे लग रहे थे, कि जो सिरफ और सिरफ अंग्रेजों की लाब के लिए है, यानि कि सिर्फ भारती लोग उसको पचा नहीं पाएंगे तो उसको हटा दिया गया और उसमें भारती जो बिद्वान थे जैसे डॉक्टर भीम राव इंबेड करते पाल की वाला थे और वह से बारे बड़े-बड़े बिद्वान थे उन लोगों ने क्या किया इसमें क्या थ कुछ सम्मेदान थे उन से हम लोगों ने क्या किया चोरी मतलब मतलब महां से क्या किया हमने उधार लिये कुछ ब्रावदान जो की भारत के लिए क्या भारत के लिए सामाजिक आर्थिक एवं राजनितिक पर जिस्ट के लिए क्या हूँ अनकूल हो यानि कि उसे भारती रा किया गया चरड़बत तरीके से विकास किया गया ठीक है अगर हम इसको दूसरे सब्दों में समझे हैं तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि भारतिय संब्धानिक विवस्ता का निर्मार किसी निश्ची समय में नहीं हुआ बलकि यह है किरमित विकास का पढ़ा माना जाता है जो बिटिस सासन के दोरान दीमी गति से हुआ है माना जाता है और भारत के संबेधाने विकास के इत्यास को हम दो भागों में बांट कर पढ़ सकते हैं पहला वो जब सिर्फ और सिर्फ किस ने सासन किया था कंपनी ने सासन किया था यानि कि अंग्रेज की जो कंपनी थी बिटिस इस इंडिया कंपनी उसके द्वारा भारत पर सासन किया गया उसके बाद अठावन में जब अंग्रेजों से बिटिस इस इस इंडिया कंपनी से भार बिटिस कि रावन के हां तो में चला जाता है तो तो आईए देखते हैं, दो वागों में देखते हैं, आपर, इस विकास को हम क्या कह सकते हैं, इस विकास को हम कुछ इस तरह से देख सकते हैं, जिसमें आपका 1773 का Regulating Act आता है, उसके बाद आता है Charter Act, ठीचा, पिट्स इंडिया एक्ट आता है, Charter Act 1813 का, भारत सासन अधनिय इस तरह से कुछ यहां पर देख सकते हैं, इनको हम दो भागों में बाढ़ सकते हैं, दो भाग को उनकों से हैं, तो दो भाग जो हैं, यहां पर सबसे पहला जो आता है, वो है East India Company के अंतरगत, यानि कि भारत में क्या था, मैंने बताया था, कि 31 दिसंबर, 1600 में भारत में क् बिकास की पिरक्रिया माने जाती है, जिसमें क्या होता है, भारत में अंग्रेज प्रिविस करते हैं, और इसी समय में क्या था, बेटेन में भी East India Company की इस्तापना हो जाती है, East India Company क्या होती है, पहला जो regulating act आता है, वो आता है 1773 में, उसके बाद बहुत सारे आते हैं, और आ कौन कर लेता है, अंग्रेज की जो मालिक थे, यानि की पहले क्या करने आये थे, यहाँ पे इनके बच्चे, यानि के बच्चें की जो महरानी थी, उनके बच्चों के क्या नामते है, बेटेस इस्ट इंडिया कंपनी, तो बो यहाँ राज कर रहे थे, फिर सीधे सीधे, कि सीधे आप करता दरता कौन बन गया था अंग्रेज की जो बॉस थे समराट याक है महरानी ही इसकी करता दरता बन गया था तो आएए देखते हैं किस तरह से विकास होता है इस्ट इंडिया कंपणी की अंतरगत कौन-कौन से सबसे पहले Regulating Act 1773 का आता है इस्ट इंडिया कंपणी के दाएत पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में आता है इसके बारे में चर्चा करेंगे च्यार्टर एक्ट 1793 में च्यार्टर एक्ट 18 Здेय का verse 384 डिका से च्याकर थे बारत सासन अधिनियम 1858, बारत पर्चाद अधिनियम 1861, बारत पर्चाद अधिनियम 1892, बारत पर्चाद अधिनियम 1919, बारत पर्चाद अधिनियम 1935, बारती सुतंता अधिनियम 1947, इस तरह से किलियर हुआ न, कि किस तरह से एक भाग ही हो जाता है ये वाला समयकाल और सम्मेदानिक बिकास का अलग दौर होता है और ये सम्मेदानी बिकास का अलग दौर होता है के लिए रुआ न तो चलिए एक एक करके देखते हैं इस्ट इंडिया कंपनी वाला फिर देखेंगे बेटिस किराउन के अंतरगत वाला आईए आईए देखते हैं 1773 का रेगूलेटिंग एक्ट ठीक है तो इस एक्ट के दौरा बेटिस संसत का भारत में इस्ट इंडिया कंपनी के कारवे पर पहली वार नियंतर बहस्तिचे शुरू हो गया था बंगाल का सासन गवर्नल गवर्नल जर्नल तता चार सदसिय परसद में नहत कर इनके निड़े को बहुमत द्वारा दिये जाने की विवस्ता कर दी गई थी मदरास वा मुंबई प्रेसिडेंस को बंबई प्रेसिडेंस की अधीन कर दिया गया था तीन प्रेसिडेंसियों को बंगाल के गवर्नर जर्नल के अधीन कर दिया गया था जिसके तहत भारत का पिर्थम गवर्नर जो था वो लॉर्ड वारिन हैंस्टिंग बनता है फिर से क्लियर करते हैं होता क्या है मैंने आपको बताया था कि बिटिस इस्ट इंडिया कंपनी जो होती है 31 दिसंबर 16 सव में इसका क्या किया जाता इसकी स्थापना की जाती है और महरानी एलजावित पि द्वारा चलाई जाती थी 25 लोगों का एक सदर से था जिसमें 24 जो थे वो निदेश सकते एक जो था गवर्नर था उसके द्वारा पूरी बीटिस इस्ट इंडिया कंपनी चलाई जाती थी और उसका भारत देश पर क्या था पूरी तरह से एकादिकार था ये लोग क्या कर इस इंडिया कंपीर वैले 600 में आा जाते हैं उसके बाद 1608 में क्या करते हैं जहांगीर की दर वार में भेजने के बाद 1613 में पर 3600 में उसके बाद 1615 में मतलब बिली मौकिन्स के बाद eat टॉमस रू आता है जहांगीर के पार में और 1668 में पूरे भारत देश थे पे क्या ह लेते ही हैं ब्यापार करने का आदिकार मिरजाता है तो अंग्रेजों के सामने प्रीठ रिज़ाइटे यह जैसे कि आपका फ्रांस था डेश था पॉर्टगाल था इस्पैन था डेनमर्क था इन मोट होती है और in को यह एक एक करके आउट कर देते हैं आउट करने के बाद धीमेदी में समय बीथता जाता है बीथता जाता है और उसके बाद सस्तर सुन्तालिस आ जाता है आने के बाद भारत देश में यह राजनीतीमे में हस्तेचेप करने लगते हैं तो यह क्या करते हैं यह भी पैसा कमान है दो राज्जों के बीच में जैसे की बकसर का योद होता है फिर बकसर का योद होता है बकसर की जूद में तो अथा धंदवित मिलती है इनको इलाबाद की संदी भी होती है द्यॐस्तासन के परक्रियाई भी हो जाती है दीवानी काधिकार मिल जाता जब इन Unterstüt अधिकार जब इन्हें अथाद दौलत जब मिल जाती है तो अंग्रेजों की बात संसद में बात हुई कि ऐसी बात है कि वेटेन की जो बिटेश इस्टियां कंपनी है जो कि भारत में क्या कर रही है ब्यापार कर रही है इक अधिकार इसको मिला है इस पे कुछ कंट्रोल वग बार ने चली जाए इसके लिए बेटेन की संसद के द्वारा पहली बार बेटेस इस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों पर नियंत्रडबास चेप करना शुरू किया तो कब किया था 1773 के रेगूलेटिंग एक्ट यानि कि कुछ रेगूलेशन यानि कि कुछ नियम काइदे बन इसे ठेगे किया तरह सोना हो अरु चीठा है लेकर आते हैं इसके तह Confederate क्या किया गया था इसके तहिए जो बंगाल वाला जो जो चेटर मंगाल बंबई मदरास ठिक बंबई यह बंबई वाला चेत यह मदरास वाला चेत तो बंगाल मदरास मदरास और बंबई तो बंगाल का गवर्नर जर्नल ठिक बंगाल का गवर्नर जर्नल चार सदस्य परसद में नेद कर दिया गया था इसके नेड़े को बहुमत के द्वारा लिया जाना था, यानि कि जो बंगाल का गवर्नल क्या कर दिया था, चार परसद में, चार सदस्यों की एक परसद बना दी गई थी, उसमें सारी सक्तियां नेत कर दी गई थी और निड़े बहुमत के द्वारा लिया गई था, मदरास और बंबई प्रेसि को बंगाल के बंगाल प्रेसिडेंसी के अधिन कर दिया गया था और तीनों प्रेसिडेंसियों को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधिन कर दिया गया था यानि कि बंगाल बंगाल मंबई और मदरास को तीनों प्रेसिडेंसियों को किसके अधिन कर दिया गया था बंगाल के गवर्नर जो बनता है वो कौन बनता है लॉर्ड वारिन हैंस्टिंग बनता है फिर से बता दू बंगाल का पिर्थम गवर्नर लॉर्ड वारिन हैंस्टिंग को बनाया जाता है पहली वार बेटेन की संसद के द्वारा कब कंट्रोल किया गया था सत्रे सो तेहतर के थी किसमें कूलकाता में उच्छ नयायले की स्थापना की गई थी जिसमें ए जिसमें एक मुख नयाय अधीस तता तीन अन नयाय अधीस थे जिसमें सर एलिजा इंपे इन्हें हम आधे जीवन पर लड़की समझते थे लेकिन हमें काफी सोद के बाद पता चला कि यह महला नही हैं तो तो सर एलिजा इंपे परिफम मुख नयाय अधीस थे कब सत् finalement में कूलका था कूलकाताँ इक परिफम मुख नयाय अधीस एलिजा इंपे थे ठिक कंपनी अधिकारियों को निजी भ्यापार करने और भारती लोगों से किसी भी प्रकार के उपहार के लेन देन पर फि ये बयापार था जैसे की कंपनी क्या थी पहले बयापार कार कर रहे थे लेकिन कंपनी के कार कार करता है ना मैं टीटी का काम करता हूँ, टीटी का काम करता हूँ, ट्रेन में क्या कर रहा हूँ, मैं टीटी तो सेल्डी पाई रहा हूँ सरकार की तरफ से, साथ में क्या कर रहा हूँ, टिकटे वगेरा देखना है, किसी का कुछ करना है, तो ज्यादा बिना टिकट का तो पकड़ने में लिए तो क्या कर लिए हमने ऐसे करके ऐसे करके हमने एक ठेला ले लिया उसमें थोड़े सो गुटका रख ली कमला पसंद बिमल राश सरी गोल्ड महौर और थोड़ासा गुटका रख लिया थोड़े मुंगफली रख ली तो हम टीटी का तो काम हमारे चल रहा है ट्रेन में नहीं है लेकिन हम क्या कर रहा है सरकार का संनद बचते जा रहें तो यह जो नजी ब्यापार था इस पर क्या लगा दिया था यानि कि अगर को टीटी बनाया गया है तो आप के बल टीटी के कार्यों काज क्या करें कार्यां मन करें आप इदर हो दर के जो है निजी व्यापार नहीं करेंगे मुंफली नहीं बेचेंगे कमला पसंद नहीं बेचेंगे तो इस तरह से व्यापार पर क्या लगा दिया था इन्होंने व्या बहारत में राजस्व नागरिक और सेहन इमामलों की जानकारी बिटिस सरकार को देना क्या कर दिया था आवस्यक कर दिया था किसके तरह सत्रे सो तेहतर के Regulating Act के तहित भारत में जो भी राजस नागरिक और सेहन इमामलों की जानकारी बेटे सरकार को देना आवस्तिय कर दिया था ठीक है? चलिए 1784 का PITS India Act 1773 का जो Regulating Act आया था उसमें कुछ कमिया बगेरा थी उसमें सुधार के लिए ही बनाया गया था तो इस Act के तहित Governor General की परिस्द मदरास और मुंबई प्रेसीडियोंसियों में क्या कर दी थी? इस तापित कर दी गई थी कमपनी के भारती अधिकरत प्रेसीडियों को पहली बार बेटेस अधिकरत भारती ये प्रदेश कहा गया यानि कि पहले क्या था? कमपनी पहले क्या कहा जाता था बेटेस इस इस इंडिया कमपनी के छेतर कहा जाता था? गवर्नर जनरल की परसद को चार से कम करके तीन कर दिया गया तो कि पिछले में 1773 के Regulatory में एक गवर्नर जनरल चार सदसी गवर्नर जनरल की परसद बनाई थी ठीक है इन तीन मेंसे एक जो है मुखि सेनापती को दिया जाएगा एक पत किसको दिया जाएगा मुख्य सेना पती को दिया जाएगा इसे युद्ध तता संधी राजसु सेन सक्ती और देशी रियास्तों के आद के अधिछड की सक्ती पिरदान की गई थी भारत में अंग्रेजी अधिगरा छेत्र का पूरा अधिकार इस्थापित करने के सक्ते हैं बोर्ड ऑफ कंट्रॉल या नियंत्रव में छे सदस्य यह थी इसमें चांसलर ऑफ एक्स शेकर एक राजी सचे चार सदस्य फ्रिवी काउंसिल के इन सभी की नियुक्तियां में परक्चियोती का अधिकार सम्राट को सौंपा गया था इस प्रिकार अब बेटिस भ अठावन तक बनी रहती है तो यहां पर क्या होता है दुएस सासन यहां पर कौन-कौन कंट्रॉल कर ला है दो पहला कंपनी का निदेशक बोर्ड जिसके मैंने कितने बताये थे 24 निदेशक थे और एक क्या था एक गवर्नर था दूसरा नियंत्रव मंदल के माध्यम से समरा कर रहा था इनकी न्यूकती चांस्लर ऑफ एक्स्येकर राज सचे ठीक है चार सदस्य प्रवी अवे काउंस्लिक ठीक प्रिवी कौनस्य के चार सदस्य इसकी न्युकती कोण करते थे 55 का अधिकार किसको था समराठ को समच पार नीयंगे तो यहां पर क्या था डूएल सातन्राइब मईकemi ऊपप् wow नख्राम सः प सहरा अधर सयान का चार्ठर एक्ट देख लेते हैं कि इस ये के दौरा कंपिनी के भारती दों के सान भारती वियापार इनुह को भारत 마음에 जाने जाने त्था बिसां की अनुमतिंद प्रयादन कि ऄदा गई थी लेकिन इसके लिए संचालन बोर्ड या का है नियंत्रड बोर्ड से लाइसेंस लेना आवस्य था चीज़ा से मतलब यह था कि आपको पता होगा कि 31 दिसंबर को क्या था 31 दिसंबर सन 16 सो में क्या होता है आपका भारत बिटेंड में बिटेंड चीश्किन या कंपरी की स्थापना होती है और महरा में ब्यापार नहीं कर सकती थी बिटेस इस्ट इंडिया कंपनी के अलावा लेकिन इस चार्टर के क्या था कि इस चार्टर में वो एक अधिकार समाप्त कर दिया जाता है और केवल दो चीज़ों पर एक अधिकार रखा जाता है पहला तो यह कि चाय का चाय पर अभी भी अ एक अधिकार बना था ठिक इसाई मिसनिरियों के प्रिसार के लिए भारत में इसाई धर्म का प्रिसार करने के लिए भारत में इसाईयों को भेजने का अधिकार इस चार्टर के तहट दे दिया गया था बिटिस ब्यापारी तो था इंजिनियों को भारत में आने तो था वहां बसने की अनुमती मिल जाती है लेकिन उससे क्या करना होगा नियंतर वो जिस बोर्ड आप कंट्रोल से क्या करना होगा आपको एक लाइसेंस या फिर एक पिर्मार पत्व टैप बनवाना पड़ेगा तब आप यहां पर आ सकते थे नेक्स देखते हैं अठारस तेंटिस का चार्टर एक्ट गवरनर जर्नल को संपूर भारत का गवरनर जर्नल गोसित कर दिया गया था इसके साथ य हूँ लॉर्ड विलियम बैंटिक आप पहला गवरनर जर्नल बना तथा उसे सैन और असे सकतियां परदान की कही में फिर से ब 73 का जो regulating act आया था उसमें बंगाल का जो गवर्नर था वो क्या कहा जाने लगा था वो जो गवर्नर था वो उसे बंगाल का गवर्नर गवर्नर कहा जाने लगा उसके बाद 1833 के charter act के द्वारा पूरे भारत का पूरे भारत का गवर्नर जर्नल कहा जाने लगा ठीक है इसके साथ लॉड विलियम बेंटिक क्या बनते हैं भारत के पिर्थम गवर्णर जर्नल बनते हैं और इन्हें सेन और असेन सक्तियां प्रदान कर दी गई थी देश में दास पिर्था थता थकी पिर्था का जो है अंत कर दिया जाता है यानि कि अवैद गोसित कर दिया जाता है अंत तो Charter Act के दोरा इस Act के दाए देज में प्रितम विदियायूग की स्थापना की गई थी किसके दोरा 1833 के दोरा किसकी विदियायूग की स्थापना की गई थी Governor General की परसद में एक विदिसदस यानि की मेहकाले को सामिल भी किया गया था बिदियुक की स्थाफणा किया गए ओ, गवर्नर्स जनरल की परसद में एक बिदिस सदस ते, यानि की महकालियो को सामिल किया गया था, इस एक्ट के दोरा सिविल सेवकों के चैन के लिए पहली वाल खुली प्रसिश प्रदाख के आयोजन का प्रहास किया गया था, यानि की इससे पहले क्या था कि जो पर इच्छाएं होती थी उसमें केवल अंग्रे यानि की गूरी चमडी बाले ही भाग लेते थे ठीक है अब पहली बार क्या कर दिया गया था कि पहली बार सभी के लिए खोल दी गई जी सिविल से लेकिन उसके लिए क्या करना होगा आपको चाय का ब्यापार ता था चीन के साथ ब्यापार के साथ चीन के साथ ब्यापार करने संबंधी कंपनी के अधिकार को भी समाप्त कर रिया जाता है यानि कि जो की 16 सन 16 में आपको अंग्रे जों को ये अधिकार दिया जाता है कि भारत वारे छेतर में और ये पूर्वी छेतर मे अकेला जो है क्या कर सकता था केवल बिट्री सीश इस्ट इंडिया कर सकती थी जिसको 1813 के चार्टर एक्ट के तहट केवल चीन और चाय के जाथ चीन के साथ और पूर्वी जो देश थे इन में चाय के व्यापार के लिए केवल एकादिकार रह गया था बाकी का खतम कर दिया जाता है और यहां पर क्या होता एठारे सो त्याटर एक्ट के था चीन के साथ एकादिकार और इन चेत्रों में पूर्वीदेस में चाय के ब्यापार वाले को भी प्राद्धान को भी समाप्त कर दिया जाता है। जाक देंसे आठारे सो तुरेपन का Charter Act इस Act के द्वार पहली बाद गवर्णर्जनरल की परिसद को बिधाई कारिकारी सक्तियों को क्या क्या जाता है अलग अलग कर दिया जाता है इससे पहले क्या था cracked333 वाले जो चार्टर एक्ट था उसमें क्या था गवर्नर जर्नल को क्या थी सारी सक्तियां दे दी जाती हैं लेकिन अठारे सो तिरेपन के चार्टर एक्ट के तहत गवर्नर जर्नल की जर्नल की परसद की बिधाई सक्तियां और कारिकारी सक्तियां बिधान परसद वाला ने कारिकारी सक्तियों को क्या कर दिया जाता है अलग कर दिया जाता है नहीं बिधारी सक्तियां अलग कर दिया जाती है और कारिकारी सक्तियां अलग कर दिया जाती है इस एक्ट के द्वारा सिविल सिवाओं को चुन्नेयों भरती के लिए खुली प्रि प्राबधान किया गया जिसके अंतरगत गवर्नर जनरल की छे सदस्टियों में से चार सदस्टियों को मदरास मुंबई बंगाल और आगरा की इस्थानी प्रांथी सरकारों को चुना गया था ठीक करते हैं भारत सरकार अधनियम उनुसस Ohade 588 य्ये पहला था जो कि बेटिस किराउन के या भारत सरकार अधनियम या भारत परस्त के दूरा ये पारित कराया गया था ठीकlvania आग Εैं तो भाहत में इस्थिंडिया कंपकीनी का क्या हूता है शासन समाप्त हो जाता है तथा इसके ब्रैतिस ताज यानि की ब्रेतिश क्राउन का सासन क्या हो जाता लाग हो जाता है यानि कि इस से पहले क्या था तर rev80 अठावंतर से पहले किया था, British east India company लेकिन Visit Indie Company जो सम्राट होते हैं उखी लेते हैं और किसा अंडर में आ जाता है British crown या, British taja के अंडर में आ जाता है ता बेटेस ताज यानि की बेटेस किराउन इस पर सासन करता है समराजी की सुरक्षा के लिए बेटेस संसन ने कई नियम पारित किया है जो भारत पर सासन का क्या बनते हैं भारती पर सासन का आधर बनते हैं भारत का सासन बेटे समरागी की ओर से भारत सचिप को चलाना था इसकी साइथा के लिए 15 सदस्य भारत परसद का गठन किया गया था भारत के गवर्नर जर्नर का नाम बदल का वैसरा यानि की क्राउन का प्रतिनेदी कर दिया गया था उसे भारत सचिप की आगया के अनुशार कार करने को भी बात किया गया था नियंत्रड बोर्ड और कोड़ और नेदेशक को समाप्त कर दिया जाता है वो भारत में नियस द्यसासन की जो प्रणाली होती है वो समाप्त हो जाती है के लिए रुआ क्योंकि मैं आपको बता दूँ यहां पर इस तरह से सोले सो में क्या होती है बारत में है अपना व्यापार करने आती है व्यापार करने के बाद सत्रे सो चौश्ट में ये करता धरता बन जाती बारत इस्ट इस्ट इंडिया कमपनी उसके बाद ये भारत बिराज करने लगती है राज करने के साथ ही 1857 में एक क्रांती होती है, जिसको 1857 के बिद्रोग के नाम से जाना जाता है, उसके कार्ड जो भारत की स्थिति जी bekंटॉल से भाः हो जाती है, तो ब्रेटेन की महारानी दिया कंपिनि के जो भी करता क्ढूलितित उनको बलाते हैं और कहते हैं कि क्या कर रखा है आपने जि की जाती है भारत सचीव की मदद के लिए आपका पंदरे सदस्त की क्या थी एक परसद का गठन किया गया जिसे भारत परसद कहा चाने लगा था इसके बाद गवर्णर जर्म जो थे उनका नाम बदल कर क्या कर दिया जाता है वह सराय कर दिया समराट के लिए काम करेंगे और समराट के लिए कौन काम कर रहा था आपका भारस सचिव काम कर रहे थे तो यह किसको खबर पहुंचाएंगे आपके लॉड कहने भारस सचिव को खबर पहुंचाएंगे ठीक है इसके बाद नियंत्रड बोर्ड और निदेसक कोड़ जो होता है वो दोनक समाप्त कर दिया जाते हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था कि सब शुरुबाद जो थी नियंतरड बोर्ड जो थी जिसमें 24 सदसी वो निदेसक गोड़ जो थी 24 सदसी थी 25 सदसी ती जिसमें 24 जो थे निदेसक थे और एक थे गवर्नर ठीक है यहां पर क्या था नि अपनी परसद को विस्तरित करने के लिए है यानि कि उसमें सदस्यों को बढ़ाने के लिए तीन भारतियों को गहरा थिक्रत रूप से मनूनित करने की सक्ती मिल जाती है जिसके तहत इनको 1862 में लौड कैनिंग ने तीन भारतियों को बनारस की राजा पतेयाला के महराज औ वसर दिनकर राब को क्या कर दिया अपनी परसद में सामिल कर लिया था यानि कि इसका ये मतलब था कि इससे पहले 1861 सब्सक्रत पहले ये इससिती नहीं थी कि भारतियों को नहीं रखा जाता था लेकिन आपका इस 1861 सब्सक्रत आपको भारतियों को भी जग है मिलनी सुरोगे थी गयर अधिकर जूप से यानि कि उसमें कि वास सामिल कर लिया जाता था उसमें कोई खास प्राब्धा नहीं था उन्हें कोई खास अधिकार नहीं मिले थे कोई भी अधिकार नहीं बस ऐसे कर लिया था तो ज यह क्या थे इंग्रेश्य जानते तो थे यह बस इन्हें बोला लिया था कि यह परस्तव में जैगा विल गई इन्हें लगा बहुत बढ़ा वह गया है वहां पर जब बीड़बार होती थी जब मीटिंग बगेरा हो रहे हैं तो यह कुछ नहीं होते थे इनके चाप लूस होत प्रचाने का मतलब क्या था कि इन से पुचा जाएगा कि आपको आच्छा लगा यह सर यह सर बसक्राइब करने के लिए रखा गया था और कुछ नहीं उसके बाद मतलब इन्हें एक तरह से मान लिए पाल तू होते हैं एकदम पीछे से आवाज आई आजी आजी सर बताईए अवाज दिया टॉमी टॉमी एकदम दोड़ के आए टॉमी को क्या कर दिया कि वहां तुठा दिया कुछ समझ में आए या ना आए हां तूपर करो तूपर कर दिया तो इस तरह सामिल कर लिया दिन को यदिकार पागे रहा नहीं था ठीक है तो यह को अन्यूंते बनारस के में बिधान परसद के गठन का प्रापधान किया गया था एक जनवरी अठारेसो चोटर को को इस्ट इंडिया कंपणी को क्या कर दिया जाता है ठीक है बंगाल आपका दिखा दू नौर्ट वेड्ट फ्रंटियर आपको ये आपका बंगाल दिख जाएगा ये है नौर्ट वे सदों में कैयर अधिकरद सदस्दों की संक्या को बढ़ा दिया जाता है इसमें बिधान परसद के कारियों को बढ़ाते हुँ बजट पर बहस करने तथा सरकार से प्रिट्न पूंचनी की सक्तिय दे दी जाती हैIS अधनीम के दरफ़ सर्प्रदम अपड़तय छिबूप से के ही नहीं जब जिस तरह से रख लिया जाता है तो इसमें क्या था दूसरे जो बानवे में होता है क्या होता है इसमें सज़स्यों की संख्या और बढ़ा दी जाती है इसके साथ ही बजट पर बैस करने और सरकार से पूछने का क्या किया जाता है अधिकार दिया जाता है लेकिन ठीक है सर अरुंदिल कमिटी की रिपोर्ट के आधर पर फरबली 1909 में नशे अधनियम पारत किया गया ता जिसे भारत परसद अत्रिम annoying 1909 मार्ले मिनटो सुधार के नाम से जाना गया था इस इसने केंद्री और प्रांतिय विदान परसुदों में काफी विरद्धी की थी केंदरी परसुद में इनकी संक्या सोले से साठ कर दी गई थी पहली बाद प्रिथक निर्बाचन मंडल की विवस्ता की गई थी यानि कि मुसल्मानों को अलग से बोट डालने का अधिकार यानि कि अलग से अप प्रतिनिदी बेजने का अधिकार मिल जाता है गवर्नर जनरल की कार काड में एक भारती सदस्ट को नियुक्त करने की बिवस्तावी के लिए थी पर्थम भारती सदस्ट के रूप में सत्यंद्ध प्रशाथ सिन्ना की नियुक्ति की जाती है संपर्दायच कम्यूनल रिप्रेजेंटेटेव या कम्यूनल अवार्ड का प्राथन इस अर्दिनियम की प्रमुख पिसिस्ता थी इसी काल लॉड मिंटो को संपर्दायक निर्बाचन का जनक यानिकी पापा कहा जाता है इसने प्रेसिडेंसी कार्पूरेशन चेंबर ओफ कॉमर्स विस्व किया जाता है आपर मिंटो यह थे क्या थे आप समय क्या थे आपके तो сюжिक न शौने सुस्दर इस इस 1909 निरवाचन मंदल की विवस्ता कर दी जाती है जिसके काड क्या होता है संपरदायक क्या हो क्या माना जाता है जनक कि । या फादर ऑफ कम्नूनर्य अवार्ड माना जाता है इन को ठीक है मुसल्मानों और अलग दे दिया जाता था इसमें ठिक किलियर हुआ ना चलिए भार सर्ग का रधिनियम उन्नीस सो उननीस देख लेते हैं इसको इस अधिनियम को मौंटेवगू चैक्टपोर्ट सुधार भी कहा जाता है मौंटेवगू भारत के सच्चे थे जब कि चैंप्सपोर्ड भारत के वाइ केंद्रिय बिदान सवा के नाम से जाना जाता था सबसे प्रतम सबसे पहले यानि कि यहां पर प्रत्यच्च रूप से बिदायका के सदस्यों के चुनाब का प्रत्यच्च रूप से किया गया था जो कि प्रांतिय बिदान परसद के संदर्म में था बारत में पहली बार महल सेवकों के चैन के लिए केंदरिये लोक सेवा आयोग का भी गठन किया जाता है चलिए चलिए साइमन आयोग के बारे में बात कर लेते हैं साइमन कमीशन है साइमन आयोग तो सर जोन साइमन की अदेचता वाली साथ सदर से कमीशन का गठन किया जाता है आयोग के सबी सदर से जो थे British जन्तियानी की British थे इस लिए इस इसका विरोद सभी भारतियों दोरा किया जाता है इस ने अपनी रूपोर्ट उनीस सो तीस में पेस की थी इसके अंतरगत त्यसासन संपरदायक मतदान प्यवस्ता, सरकार का विटेश भारत तथा देशी रियास्तों में बिस्तार आद की सिफारिस इस में सामिल की थी होता क्या है कि आपको पता है कि जो अधिनियम लाए जाते थे जैसे उनीस रनीस का Manki होते थे जो उनीस सो उन्तिस में क्या करनी थी उसकी जाच करनी थी जाच करने के बाद उसमें वतर समीचा करनी थी और उसमें क्या करना था सुधार करने के बाद उनीस सो उन्तिस का एक अधिनिया माना था लेकिन होता क्या है आपका विटेंड में होने वाले तो चुनाब चुनाब में ह है भारत को कही आजाद न कर द दे इसलिए क्या किया है उसने पहले से ही घटन दो साल पहले यानि कि 1929 में जो होना था दो साल पहले क्या कर दिया जाता है एक कमीशन का गठन किया जाता है और भारत में इसको भेजा जाता है भारत में भेजने के बाद होता क्या है कि आपका इस कमीशन का बिरोध किया जाता है कमीशन का बिरोध करने का सबसे साइमिन के अधिषामिन जो भी कमेटी मनाई जाती है इसमें जितने भी सदस्य वो सारे कौन से थे सब के सब गोरे लोग थे सिर्फ एक व्यक्ति को छोड़के जिनका नावता डॉक्टर भीम राव अंबेड कर ठीक है तो उन में क्या था कि सारे सदस्य जो थे गोरे थे इस क कमींसन का बिरूद किया जाता है तो आपको पता है कि इस कमींसन का बिरूद कर रहे होते हैं हमारे लाला लाज पतराय तो लाला लृज क्या होता है लाठी चार्ज करती है जाता और यहीं पर लाला राज पत्राई की कुछ समय बाद क्या हो जाती है मिरत्यू हो जाती है उसके बाद लाला राज पत्राई की मिरत्यू के जब हो जाती है उनकी एक तरह से कराई जाती है घत्या करने के बाद जब उनको उनका बदला जोते ही सर्दार जाता है किट है चलिए नेक्ट बात करते हैं भारत सासन अधिनियम 1935 के बारे में यह अधिनियम जो था बहुत बड़ा था इस यह अधिनियम भारते में पूर उत्तरदाई सरकार की गठर में एक मील का पत्तर सावित हुआ था यह है एक लंबा बिस्तर दसता बिस्ता इस देख लेते हैं प्रांतों में दुए सासन की समाप्ति कर दी जाती है प्रांतों में उत्तरदाई सरकार की इस्तापना की जाती है आपका भारत सरकार अधिनियम है भारत सासन अधिनियम के तहट अकिल भारती संकी की इस्तापना की जाती है जो की एक चूचला था यानिकि स सिर्फ एक मूर्त रूप इसको दे नहीं पाएते बस इसमें प्राद्धन कर दिया था उनीस सफ एंटिस के दिने में तो केंदर है वो राज एकाईयों के बीच तीन सूचिया बनाएगी थी संग सूची राजी सूची और समर्थी सूची के माध्यम से सक्तियों का क्या कर दि ब्रत्मान किया था लेकिन है बिवस्ता कभी अस्तितम में नहीं आ सकी थी बर्मा को भारास से अलग कर दिया जाता इसके बारे में . सब्सद्र्मान का क्या कर दिया गय था इंगल इंड में भारत पर सज के क्या कर दी जाती है भारत-स अधिनियुके तहरत भारत सचीव को सलाकार की एक टीम दे दी जाती है अठार निस सो पैएनटिस के अधिनियुम के तहरत आपका रिजर्ड बैंक की इस्थाफना किया जाती है। केंदर में दोए साथन परणाली की शुरुवात होती है संगी विश्यों पर इस्थांत्रित एवम आरच्छित विश्यों के रूप में बेवाजन कर दिया जाता है सांपरदाइक प्रतिनुदत का बिस्तार किया जाता है जिसमें दलित जाती हो मजदूरों और महलाओं को पह जाता है सेंग्टौ सिवा आयो का गठन किया गया था संगी नययायलय का प्रापधान इसी अदिनियम के तयत किया गया था और इसके तरह उन्यूस सो चैथि समय संगी नययलय की स्थापना की जाती यह इसके प्रतों मुख्य नययायदिश जो बनते हुंस सर मौरस गुएर ठीक है आईए एक एकर के टोड़ा से पॉइंट और देख लेते हैं केलियर करते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935 भारत सरकार अधिनियम के तहत 1935 के भारत सरकार अधिनियम में 321 अनुच्छेन और 10 अन्सूचियां थी इस अधिनियम दोरा अखिल भारती संग यानि की All India Union का प् सरसे यह पूरा जो छेते था और पका पश्ची वंगालवाला आपका ये पाकिस्तान वालस पूरे छेते को मिलाकर एक अखिल भारती संग की स्थापना का प्रब्धान किया गया था जो की मूर्ध रूप में नहीं मूर्ध रूप नहीं ले से खाता इस शंग में बिटेस् œれ nzo 1929 के अधिनियम द्वारा जो 27 स्रेश्इंपैंटों में लागू कर दिया गया था केंदरी सरकार के बिश्यों को दो बागों में बाज़ित कर दिया था संद्चित बिश path Г Nou को ऐसे संदचित विषय थे जिस पे सिर्फ और सिर्फ क्या कर सकता था गवरनर कानून बना सकता था बाकी जो भी विषय वचे थे अस्ता रांतुर विषयों का सासन मंत्री परसद को सौंप दिया गया था केंद्र में जिस सदनात्मक बिधायका की स्थापना केगी ती इसमें राजपरसद उच्छी सदन तथा केंद्र ये बिधान सभा निम्न सदन के रूप में जाना जाता था प्रांतों में दोयस सासनों को समाप्त कर स्वायत ता यानि के सेल्फ गवर्नेंस के सिद्धान को स्विकार कर लिया गया था प्रांती बिधायका को प्रांती सूची ता संबर्थी सूची पर कानून बनाने का अधिकार दे दिया गया था मंतरी परसद को बिधान मंडल के प् दिया गया था और वह एक अविश्वास प्रस्ता वयानि की नौन-कॉन्फिडेंस मोसन पारित कर उसे पजयोत यानि हटा सकता था इस अधिनियम के तहत आपका जो बर्मा था इस अधिनियम की अधिन बर्मा को भारस से अलग कर दिया गया था और उडी सा तथा सिंध नाम के दो नई प्रांथ बना दिये जाते हैं यानि कि इससे पहले जो म्यामारवाला जो चेतर था ये क्या था पहले भारत में ही सामिल था ये इस तरह से म्यामारवाला जो की बर्मा के नाम से जाना जाता था तो ये क्या था आपका 1935 के अधिनियम केता है तो आपका बर्मा को भारत से क्या कर दिया जाता है अलग कर दिय जाता है उसके बाद उड़ी सा यहां पर उड़ी सा देखने को मिल जाएगा और सिंध नाम के दो अलग प्रांत बना दिये जाते हैं जिसकी काफी समय से मांग चल रही थी इस अधिनियम को भारत के मिनी समयधान का दर्जा दिया जाता है इस अधिनियम के तहत देश की मुद का निस्व से तिस संगी निया अलाइद की इस थापना किया गया था ठीक है बाहरत स्वतंता अधिनियम गोचना की गई थी कि बिटिस सासन भारत में 30 जून 1948 तक क्या हो जाएगा समाथ हो जाएगा और सत्ता जो है भारतियों को सौंप दी जाईगे इसके बाद बिटिस भारत के दो भाग भागों भारत था पाकिस्तान में बेभाजन के लिए वह लॉड मांट वेटन यूजना त दुट पिटा ठीक है इस अधिन्ययम के अधिन भार humor Dominion को सिंदू कहां पर था है यह सिंदू वाले चित्र में आप सासा तिखाता था हूं सिंदू सिंदू और सिंदू बलुचिस्तान ठीक क्ये स्कतिमी पंजब पूरवी पस्चीवी बंगाल ठिक पूरवी यानिक ये बाला जो चेतर था असम का इसलेट जल्यों को छोड़कर भारत का जितना भी छेतर था वो भारत को दे दिया जाता है यानि कि इस अदिनियम के दिन दो मीने को सिंद बलचिस्तान पंजाब पूरी बंगाल और पस्षीमी सीमान प्रांत वासम के सिलर्ट जिलियो को छोड़कर भारत के से स्राज छेतर भारत में मिला दिये गए थे इस अदिनियम ने भारत में बिटे सिराज समाप्त कर दिया था और 15 अगस्ट निस सो सेटालिस को इसे स्वतंत्र और संप्रवू राष्ट्र गोशित कर दिया था 14 और 15 अगस्ट की 1947 की मदरात्री में केंद्री असेंबिली में इंकलाब का गीत हिंदुस्तान हमारा तता जनगर्मन एम सुब्बा लच्मी द्वारा गाया गया था स्वतंता के समय कॉंग्रेस के अध्यच जो थे जेवी क्रप्तलानी थे यानि कि जब 15 अगस्ट 1947 को जब भारत देस आज़ाद हो रहा था तब क्या था आपके जेवी क्रप्तलानी यानि जीवट राम भगवान दास क्रप्तलानी क्या थे इस समय कॉंग्रेस के अध्यच थ संभिधान सभा और भारती संभिधान का निर्माड के बार में बात कर लेते हैं संभिधान सभा और भारती संभिधान का निर्माड कैसे किया गया था कोई दिब्विपृत उतरा था उपर लेका था ऐसा नहीं सब लोग ने मिलकर इसमें सभी का सहयोग था ठीक है कुछ लोग अवड़ा देते ना कि दिविपुरुस ने जो इस पिरकट किया था संभिदान सवाव बारती संभिदान सवा का निमाड में अगर देखें तो संभिदान निमाड के लिए गठित प्रतनि 1222 में हमारे जो महत्मा गांदी जी थे उनके जो विचार थे वो ये थे कि संभिदान जो थी भारतीयों की इच्छा के अनुसार होना चाहिए इसके लिए भारती की इच्छा के लिए संभिदान सवाखा गठन किया गया था जनवरी 1925 में Commonwealth of India विल के रूप में संभिदान प्रिणाली की रूप रेका प्रिस्टिकर्ड का भारत द्वारा प्रिथम प्रियास किया गया था कब पच्चनवरी 1925 में मई 1925 को बंबई में आईजे सर्व दिलिये संभिदान के सिधान्त निधार करने के लिए मोतिला लहरू के सवापतित में एक समिती का भी गठन किया गया था अगस्त 1940 के प्रिस्टा में ब्टे सरकार ने कहा कि भारत का संभिदान स्वें भारतवासी तायार करेंगे कैबिनेट में से नियो ज़ flashing संवाय की कुल प्रिस्टा वी संक्या जो थी संभिदान सवा की कि TOM सू नवासी चीजिजमें से तो सो बान्दे रियासों से तता चार मुख्य कमिशनी वाले प्रांतों से आने थे यानि कि पूरे भारस से कितने आने थे तीन सो नवासी आने थे यानि कि 389 जो थे आने थे जिसमें से 292 क्या थे 292 जितने भी प्रांते उन से आने थे बेटिस प्रांत से थे बाकी कि देजी रियासों से आन तो नियान बे ही रह जाते हैं बात की समिदान सवा की प्रत्व में बैठक 21 अक्टूबर की जाए तो कितनी थी 33 थी एधरावाद एक ऐसा रियासत था जिस जिसके प्रतिनेदित तो सम्मिदान जिसके प्रतिनेदी सम्मिदान सभा में सामिल नहीं हुए थे यानि कि है धरावाद अकेला ऐसा राजी था जिसमें कोई भाग लेने नहीं गया था सम्मिदान सभा में ठ परिस्तुत किया था स्वराजपार्टी ने किसी नंहीं चित्रण्जन डास की जो स्वराजपार्टी थी उसने क्या किया था आपकी सम्विधान सवा WILL का विचार सबसे पहले दिया था मार्च 1942 में सरच स्टेफोर्ड क्रिप्स की अदेश्था में क्रिप्स मिसन भारत आता है 1942 में क्रिप्स मिसन की उजना में 22 मतादिकार के आधार पर संब्यदान सवा की गठन की मान की गई थी 1942 में क्रिप्स उजना की कि जो भी सर्तेती या कि जो भी प्राबधान थे इसमें उसे भारती क्या कर देते हैं अज विकार कर देते हैं उसके बाद 24 मार्स 1946 को लौर्ड पैथिक लौरेंज की अद्यश्ता में कैविनिट मिसन सत्ता अस्ता नांत्रड के लिए संब्यधानी की विवस्ता क्या करते हैं तैयार करने के लिए भारत में आते हैं यानि कि जो सर्लाड पैथिक लौरेंज की अद्यश्ता में जो कैविनिट मिसन भारत में आता है वो क्या होता है सम्मीधान की विवस्ता करने के लिए और सस्ता अस्तानांतरण करने के लिए इसमें प्राबधान करने के साथ ये भारत में आते हैं कैबिनेट मिसन में तीन प्रमोंक जो लोग थे एक्ष्टेपरड किरप्स और लौडपैथिक लोरान जीसके क्या थे सदस्टे सब्सक्राइब 5 करणा इसे विवारिक रूप प्रिदां करना सुरूथ कर देते गें गठित अंत्रिम सरकार र्या केविनिया ट्रिमडिक सारी कर से की अद्यश्था में होता है यानि कि जब संविदान सवा का घठन हो जाता है उसके प्रिथम जब बैठक होती है यानि कि प्रिथम जब सब लोग घट्टे हो के विजब पहली बार जब बैठक होती है तो उसमें अस्थाई रूप से जो सदर से चुने जाते हैं वो कौन थे आपके सचिदानन्द सिन्ना को चुना जाता है उसके बाद उसके बाद सम्मिदान सवा के इस्थाई अद्यच जो थे ग्यारे दिसंबर उन्नीस सो चारीज को डॉक्टर राजन पिरसाथ को चुन लिया जाता है सम्मिदान सवा के सम्मिदानिक सलाकार वी एन राव थे तेरे दिसंबर उनिस्टो चिहाईज को पंडे जवाला लहरू ने सम्ख़ळान सवा में उद्द्यस प्रस्ता अब परीस्टत किया था जिसे बाइस जनवरी उनिस्टो सेंतालिस को क्या कर लिया जाता है पारित कर दिया जाता है उसके बाद जो उद्दिश प्रस्ता होता है भारती सम्मेदान की प्रस्तावना या कहें प्रियेंबल ओफ इंडियन कॉंस्टिटीशन बनती है 29 सगस 1947 को सम्मेदान सवा के लिए प्रारू समिती का गठन किया जाता है कब 29 सगस 1947 को लॉर्ड माउंट बेटन ने 3 जून 1947 को भारत को दो भागों में बाटने की गुंसरणा कर दी गई थी जिसे लॉर्ड माउंट बेटन योजना के नाम से जाना जाता है सम्मेदान सवा के बिचार का अपचारिक रूप से प्रतिबादन MN राय के दौरा किया गया था सबसे पहले सम्मेदान सवा का अपचारिक रूप से किसके दौरा किया गया था तयार कर लिया था फरवरी 1948 में प्रारूप समिती ने सम्मिदान का प्रारूप तयार कर सम्मिदान सवा के अध्यच को समप दिया जाता है चार नवंबर 1948 को सम्मिदान जो था अंतिम रूप से पेस किया जाता है यानि कि इसे सबसे पहले याक है इसका जब शुरुबाज जो होती है इसका ड्राप्टिंग जो था पहला प्राव्रूप जो था उन्य सो 17 अक्टूबर में जब इसका हो जाता है उसके बाद त्यारी जो एक दम धकाद, धका दक, तक त्यारी जब उसकी चल रही होती है तो फरवरी में प्रारूत समेतिं संबिधान का जो प्राब्दू था तयार करके संब जी आ जाता है दियच को कौन थे डॉक्टर राजन्त परसाद उसके बाद 4 नॉवंबर 1948 को संबिधान जो था अंतिम रूप से पेज किया जाता है यानिकि वो बनकर तयार हो जाता है उसके बाद फिर पिर्थम बाचन होता है पंद्रे नॉवंबर उनीस सो निचास को संविधान सवा में क्या होता है संविधान पारित कर लिया जाता है यानि कि पारित किया जाता है पारित कर लिया जाता है और जिसे नवंबर 1949 को ही इसमें बहुत सारे ऐसे प्रापदान थे जो अपने आप ही लागू हो जाते हैं यानि कि पूर रूप से पूरे भारत देश में 26 जनवरी 1950 को लागू होता है लेकिन इसके कुछ अधिनियम जो थे 26 नवंबर 1949 को ही हो जाते हैं क्योंकि 26 जनवरी का एतियासिक में तो रहा है इसलिए इन लोगों ने किया था उसके बाद जब समीदान सवापे आखरी बाद जब अस्ताक्षर किया जा रहे तो 284 सजेस्टियों ने इस पर क्या किये थे हस्ताक्षर किये थे क्योंकि जब आपको बने बताया था तीन सो नवासी इसमें शुरुबात होत इस कारवल लाष्ट में जो रह जाते हैं, वो हमारे 200 ही सदस इस के रह जाते हो, इस पर हस्ता राक्षर करते है, हो नहीं कि साइण करते हैं. 26 जर्वरी 1950 को सम्थान दियुकर बाद सभ़ा पूरे देश Nepैता की प्रारूर समिटी की क्या किई थी, नियुक्ति की थी डॉक्टर भीमरा वंबेड कर प्रारूप समिति के क्या होते हैं प्रारूप समिति के क्या बनते हैं आपके अध्यच बनाए जाते हैं समिधान सवा के अंतिम दिन 24 जनवरी 1950 को समिधान की तीर प्रितियां क्या थी सवा पटल पर रखी जाती है सभी इस तदस्यों ने इस पर में सबसे अंतियम रूप में जब सम्मिदान बनकर तयार हो जाता है तो सबसे पहले उन्युच अपचास की अगर बात करें तो तीन सो पिच्चानमे अनुश्चेद आठ अन्सूचियां इसमें थी सम्मिदान के कुछ हरुच्चे 26 नमबरoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredoredored के देच के बारे में बात कर लेते हैं कि किलियर करते हैं और समझति मैं तो धिकार अढर्वन अल्फ संक्य क समित्य शर्दार बंहल भाल भाय पतेल जंडा समिती डॉक्टर राजंद प्रसाथ रियासत्ष समित्य द्यास्तों से बारचीत करने के लिए डॉक्टर राजंद प्रसाथ के देस्ता में एक समिती बनाए गी थी, देसी रियासस सम्जोता समिती डॉक्टर राजन्द पिरसाथ, संचालन समिती डॉक्टर राजन्द पिरसाथ, नियम समिती डॉक्टर राजन्द पिरसाथ, संग सक्ती समिती डॉक्टर अंडे जवालन लेरू, कार संचालन समिती के ए श्रस्दाचार्य क्येस ल hugs सर्वुच न्याले संब्धिम्हस क्याओं एस बारदा चार्या कर मादोड संभा के कार्पर्व उप समिती एची मुकरजी यह कुछ फिर वो किस अद्यच्छ थे ठीक है यहां पर सब्सक्राजू समिती प्राजू समिती के सदस्य कि अगर बात की जाए तो डॉक्टर भीम राव मिड़कर इसके अद्यच्छ थे राम गोपाला स्वामी अयंगर इसके दूसरे सदस्य थे अ लादी किसना स्वामी अयर के मुंसी सयद मुहम्मद सादुल्ला एन माधवा राव डीपी खेतान की मिरत्यू के बाद किसना मचारी इसके क्या हो जाते हैं सदस्य बन जाते हैं चलिए भारत में सवतनता के पश्यात गठित अंत्रिम मंत्री मंदल के बारे में बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं अंत्रिम मंदल के अध्यच की बात करें तो चक्रवर्ती राज गोपाला चारी जो थे अध्यच थे पंडित जवाला लहरू इनको उपाध्यच बनाया गया था पिरधान मंत्री भी थे विदेश कॉमन बेल संबंद ता था प्यग्यानिक्स ओ दि और सूजना प्रसाद मंत्री बनाए जाते हैं, डॉक्टर भीमरा अंबेडकर बिदी मंत्री बनते हैं, सरदार बल्देव सिंग रच्छा मंत्री बनते हैं, डॉक्टर राजन्स प्रसाद आपके खादी तता किर्सी मंत्री बनते हैं, मौला अबुलकलाब आजद आपके ये मंत्री बनने जाते हैं इसके बार रफी ऐमत किद्वई जो ते संचार मंत्री बनते हैं राज कुमार राज कुमारी अम्रट कोर जो थी आपकी क्या बनती है स्वास्थ मंत्री बनती है आरके संवुक चेटी जो थे आपके बित्त मंत्री बनाए जाते हैं डॉक्टर स्यामा प्रसाद मुखर जी जो थे उद्योग तथा आपूर्ती मंत्री बनते हैं एन्वी गॉडविल जो थे कार्रे खदान एवं उर्जा मंत्री बनाए जाते हैं ठीक है तो कारिकारी पर्जद के जो अध्यच्छ जो थे अध्यच्छ की अगर बात करें लॉड मांट बैटन सिर्फ 15 अगस्त 1947 से लेकर 20 जून 1948 तक रहते हैं इसके बाद कारिकारी पर्जद के जो अध्यच्छ जो होते हैं राज गोपाला चारी बन जाते हैं क्योंकि भार पर्जद जब आजाद होता है आजाद होने के बाद क्या होता है जb यह बनते हैं क्या बोलता है उगाटन होता यह जो सम्भिधान है कहां-ंदे carp प्राब्धान तो उनको देखते हैं जैसे कि भारत देश में जो संब्धान था उसमें कुछ प्राब्धान किये गए थे जैसे कि 1935 का जो अधिनियम था उससे लिया गया कुछ भारत के अमेरिका की संब्धान से लिया गया है कुछ औस्ट्रेलिया की संब्धान से लिया गया से लिया गया है कोछ जो है सोविय से लिया गया है ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका के संभिधान के बारे में अमेरिका के संभिधान से क्या-क्या लिया गया है आए देखते हैं भारतिय सम्मिधान के इस तरोथ अमेरिका की सम्मिधान से स्वतंत्र नयायपालिका यानि कि नयायपालिका अपना एक अपना स्वतंत्र जो है में तरफिया उसमें कार पालिका हस्टचेब नहीं करेगी उपराष्टपती का पद नयायक पुनरवलोकन नयायक पुनरवलोकन क किया जा सकता है यानि कि फिर से उस पे बिचार किया जा सकता है मूल अधिकार अमेरिका से प्रस्तावना के सब्ध हम भारत के लोग ये आपके अमेरिका से सर्वोच नयायलेम उच नयायले के नयाय जीसों को पद से हटाए जाने की प्रिक्रिया अमेरिका से राश्पती पर महाव्योग की प्रिक्रिया अमेरिका से लोग जन याच का जन हित याच का पी आई एल अमेरिका से नियाएक पुन और वुलोकन की प्रणाली आपका अमेरिका से लिया गया है विदि का साथन यादि के कानुनी सर्वोच होगा एकल नागृत्ता द्यूसरदनी विवस्ता विदि निमनवाण प्रिक्रिया और सारवादिक मत के आदर पा चुनाफ जीत का निरड़ आपका साथन से लिया गया है ठीक है ? बिदायका में अध्यचपद की भूमिका आपके विटेन से लिया गया है संसदिये विशेसा दिकार, यानि कि जो संसद के सरद से होते हैं, उनको कुछ विशेसा दिकार दिया जाते हैं, वो भी प्राबधान आपका बिटेन के संविधान से लिया गया है, लेकिश संविधान नहीं है, फिर भी बहाँ पे परंपराओं के आधर पे चलता है, संसदिय कैंडर की समीदान से राजियों में राज जपाल की न replen की द्वारा कियाना कनिडा की समीदान से points समीदान से ठीक है चलिए भारती समीदान के और देख लेते हैं अन्याबार से जापान के बारे में अगर बात करें तो जापान से आपका बिदी द्वारा इस्तापित पिरक्रिया, रूस की अगर बात करने तो रूस के सम्मिधान से मूल करतब, प्रिस्तावना में नियायक आदर्स, फ्रांस की अगर बात करने तो सुतंता समानता इम बंदुत का सिद्धान, गर्त अंतरा आत्मक विवस्ता, आरलेंड के सम समविदाण से आपात कालीन उप्प Bill अस्ल butterflies यहां पर मैंने सारी लिख दिये हैं भारत्री सम्मिदान के इस रोत जापान के जर्मनी के रूस के फिरांस के आ herbs के हैं रिक बीटें के और मेरिका की सम्मिदान से क्या क्यालली यह थैए कंपट कि पैदल करते हैं बहारती संम्मिदान के देशी या बहारती इस्तोर देख लेते हैं कि भारती संविदानssen भारस से भी कुछ लिया गया है एक नहीं, वह भी भारत से जो लिया गया, वह भी विदिश हो कही देश स्यूर्स का जैसे की और परंपरा है, संब्यधानिक संसोदन, नियायक पुनारुलों के नियायक निड़ा, संब्यधानिक टीका है और संब्यधानिक बिसेसक्यों के विचारी है, कुछ ऐसे प्रवक इस्तरोत थे, जो कि हमारे भारती संब्यधान में जोड़े गए थे, आईए, नेश्ट बात कर संब्यधान से भी भारतिय संब्यधान में क्या किए गहे हैं, सबसे पहले जो है जर्मणी की बात करें, तो भारतासन अधनियम से क्या लिया गया है, तो संघात्मगव विवस्ता नियाय पालिका की सक्ती राजनीति की आधार्वू समतना लोक सेवाई होगा, आपके न्यो जर्मनी से आपके आपात कालीन उपवंद लिए गए उसको आप पूर सोबिय संग या परतमान में रूस से अगर बात करें तो मूल करता भी लिए गए रूस आपको यह पूरा जो छेतर है रूस वाला देखने को मिल जाएगा रूस से मूल करता पर पर प्रिस्थावना यान उत्तरी अमेरिका महाधिर उनाटेट इस्टेट अप अमेरिका यहां पर अलास्का तक फ्यला हुआ है यह इस तरह से रेड कलर का ठिक मौलिक अधिकार सरभूच नियायक प्रूबर लोगों में नियायक पालिका की स्वतंता संभिदान की सरभूच ता राष्टपती पर मह होना उप राष्टपती उच्च नियायलाए कर नियायक आटाने की प्रिकीरियार राष्टपती में संभिदान से लिया गया है और राष्ट। परणाली यानि मंत्री मंदल परणाली विदी के समक्ष समानता एकल नागरिकता विदी का असासन विदी निमार की प्रिक्रिया संसदी विसेदादिका दुष सतनात्मक विवस्ता चुनाम में सरवादिक मत के आधर पर जीत की प्रिक्रिया आपके विटेंस से लिया गया है दट्चड अफ्रीका की अगर बात करें तो कहां से आपका यहां से आईरलेंड के बारे में में समास्ख सेवा, साइथ तिकला री बेग्यान के छेत्म में ख्वायती प्राप्त व्यक्तियों का अमनूना हैं, यह आपका कहां से लिया गया है, आपका AIRLand के समुतान से लिया गया है, जापान की अगर बात पासा केंद तता राज संबंद संसत के दौनों सदोनों की सैंग तुबैठकाप का और श्थिलिया से लिया गया है कैनड़ा की एगर बात करें आपकेंड़ा देखने को मिल लाएगा कैनड़ा जो है उत्तरि अमिरका महाधीब का यह उत्तरवाल अच्छे तो विलू कलर में है तो यह केंड़ा देखने को मिल लाएगा, सरकार की संगिय विवस्ता, केंदर के पास सबसेश सक्तियों का होना, संग तता, राज के भी सक्तियों का वित्रड, राज में, राजिपाल की नियुक्ति का प्राध्धान, फ्रांस की देशी व बिदेशी स्ट्रोक, चलित, चलितो समझते हैं, टॉपिक, भारती शमिधान की प्रस्तावना या प्रियम्बल ओफ इंडियन कॉंशुच्टीशन, इसको हम उद्देश का के नाम से भी जानते हैं, उद्देश का भी आपको मिल जाएगा कहिने तहीं है, तो उद दिसम्बर उनिसोच्हालिस को नहरूची द्वारा पेस किया गया उद्देशिका उद्द्दिश परस्तावा आगे चल कर क्या बनता है समभिधान का अंग नहीं है तो 1950 का गोपालन बाद में ये दिया जाता है का समभिधान का भाग नहीं है नियायले दौरा प्रिवर्तिनियें भी नहीं है और सक्ति का एकमा स्रोत भी नहीं है कौन किस बाद में 1950 में दूसरा आता है बेरुबारी मामले में 1960 में एक आ जाता है कि मार्क दर्सकन सिंदान्द पर संभिधान का भाग नहीं है ठीक है यहाँ पर भी एक कह दिया जाता है क कि यह संब्यदान का भाग नहीं है 他 legislative केशवानन्द भारती बना मांबाद में ये फैसला दिया जाता है कि संब्यदान के भाग के शीकार कर लिया جाता है 1973 में ठीक है एलाइसी मामले में प्रस्तावना संविधान का आंत्रिक इस्सा है यानि कि ये बात तैय हो जाती है कि संविधान का भाग है कि नहीं है तो संविधान का भाग है उस जेसी का में संसोधन किया जा सकता है कि नहीं तो 1973 में केशवानन्द भारती बना बाद में ये जाता है कि प्रस्तावना को संभिधान का भाग मानते हुए कहा कि अनुच्छे 368 के अधीन संभिधान की प्रस्तावना में भी संसोधन किया जा सकता है पर ऐसा संसोधन मूल भूत ढांचे का उलंगन करने वाला नहीं होगा यानि कि जो संसोधन है प्रस्तावना में या फिर रुद्दिसिका में या फिर प्रियंबल में किया तो जा सकता है लेकिन उसका मूल वो जो ढाचा है जो उसकी प्रकर्दी है उसको बदला नहीं जा सकता है उसमें कुछ बढ़ोतरी की जाती है उसमें सुधार किया जा सकता है उनके गुड़ों में क्या नहीं किया जा सकता है माली अब माल लीजिए कि मैंने वीडियो बनाया यूटूब पर डाल दिया और डालने के बाद मैंने क्या किया कि जब दूसरा वीडियो डाला तो जाइस सी बात है जो क्वाल्टी है क्वाल्टी जो है यानि कि हम दुबारा से जब उसी वीडियो को डालेंगे संसोधन करके तो उसमें क्या है कि कमी नहीं बढ़ा सकते हैं पहले जितना बढ़ाया था उससे कम नहीं किया जा सकता है बैसे ही उद्देशिका जो है संसोधन तो किया जा सकता है लेकिन संसोधन क्या है कि अच्छा ही जोड़ा जाएगा उसमें कोई कमी नहीं लाई जाएग पंत निर्फेच यानि सेक्यूलर और अखंडदा यानि कि इंटरगेटी सब्द को जोड़ा जाता है जो तीन जनवरी 1977 को प्रभावीवी हो जाता है महत्त के बारे में बात करते हैं प्रस्तावना का महत्त थोड़ा सा देख लेते हैं तो यहाँ पर एक ब्यक्ति हैं जिनका प्रस्तावना की साहित्ता ले सकते हैं क्योंकि संब्दान के अन सभी उपबंदों को अधनियमित किया जाने के बाद उद्देश सिखा को अलग से पारित किया गया था किसको पारित किया गया था अलग से पारित किया गया था इसके बाद 1973 के के स्वानंत भारती बना बाद ठीक है चलिए आएए प्रस्तावना को थोड़ा सा और देखते हैं प्रस्तावना को थोड़े सी यहाँ पर एक नजर डाल लेते हैं कि किस तरह से प्रस्तावना जो हमारी दी गई यह सम्मिधान में तो आएए देख लिते हैं हमारे सम्मिधान की प्रस्तावना को यानि प्रि भारती सम्मिधान की केंद्र सकती जाक हैं केंद्र बिंदू क्या है तो भारत के लोगों को केंद्र बिंदू माना क्या है देखा है तो आईए देखते हैं तो we the people of India having solemnly resolve to constitute India into a sovereign socialist and secular democratic republic and to secure to all the citizens justice, social, economic and political liberty of thought, expressions, belief, faith and worship, equality of the status and of opportunity and to the promoted among them all fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of nation in our constituent assembly this 26th day of November 1949 to hear why the adopt, enact and give to ourselves this constitution सीधा समतलब ये था के हमारा जो भारती सम्मिदान है उसको क्या कहा जाता है केंद्र बिंदू किसको मान लिया जाता है भारत के लोगों को तो इस भारती सम्मिदान में 42 में 42 में सम्मिदान संसोदन के दौरा समाजबाद 15 निर्पेच और सब्द को जोड़ा गया था तो यहां पर भारती वासा में लिखिया है प्रियंबल या फिर प्रिस्तावना या उद्देश का तो है हम भारत के लोगों भारत को एक संपूर प्रवुत संपन समाजबादी पंत निर्पेच लोक तंतरात्म गड़राज बनाने के लिए तता उसके समस्त नागरिकों को समाजिक आर्थिक और राजनितिक नियाए बिचार अव्यक्ति विश्वास और धर्म और उपासना की स्वतंतरता प्रितिष्टा और समता प्राप्ट करने के लिए तता उन सब में तता उन सब में बियक्ति की गर्मा और राष्ट की एकता अखंडता सुनिक्षित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए द्रण संकल्प होकर अपनी इस सम्विधान सवा में आज तारीक 26 नवंबर 1949 मिती मार्ग सीक सुक्ल पक्षि सब्तिमी संबत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस सम्विधान को अंगीकरत अद नियमित और आत्मारपेद करते हैं तो ये हमारी हो गई प्रस्ताव ना ठीक है आईए अब हम इसकी थोड़े से जानकारी लेते हैं तो उद्देश प्रस्ताव के बारे में थोड़ा से हमारी प्रस्तावना का क्या हुआ है निर्माड हुआ है यही उद्दिश प्रस्ताव हमारे बर्तमान के संब्यधान की क्या बनती है रूफ रेखा बनती है इस उद्दिश प्रस्ताव में कुल आठ अनुच्छे सामिल थे नहरू जी के द्वारा उद्दिश प्रस्ताव में जिसमें आपके अनसूची जन जातियों और अल्प संक्यों के हितों की रच्छा के लिए गोंसरा भी की गई थी इसी उद्दिश प्रस्ताव में भारत को संप्रभू राज के रूप में पहचाना गया तता विस्व सांती पर बल भी प्रदान किया गया नेरू के इस उद इस ने हमारे संब्धान को काफी हद तक क्या किया था प्रभावित किया था बाद में इसी उद्देश प्रस्ताव के परवित्त रूप को संब्धान की प्रस्तावना में सामिल कर लिया जाता है किसको उद्देश प्रस्ताव को कुछ सुधा रहा कर परवर्दन के साथ ठी चली संब्यदान की उद्धेश का प्रस्तावना प्रेंबर और इंग्टिन कॉंस टीशिशन तो प्रिख्यात हमारे नियाई विद्ध वा संब्यदानिक विशेसर कि एन एपाल की वाला ने प्रस्तावना को संब्यदान का पर्चय पत्र कहा है नहरू जी द्वारा स्थावना कि कुछ पर बातों में अगर देखें तो संभिधान की प्रस्तावना को संभिधान की कुंजी माना जाता है यानि कि Key of Indian Constitution माना जाता है प्रिस्ताबना के अंसा सम्मिधान के अधीन समस्थ सक्तियों का केंदर बिंदू तथा स्त्रोत याक है समस्थ सक्तियों का केंदर बिंदू सक्तियों का स्त्रोत जो है भारत के लोगों को माना जाता है क्योंकि हमारे सम्मिधान की सुरूबाद ये होती है हम भारत के लोगों से सुरू होता है ठीक है किसे सुरू होता है हम भारत के लोग प्रिस्तावना को कोट में परवर्ति नहीं किया जा सकता ये है नेड़े यूनियन ओफ इंडिया बना मदन गोपाल उनिस सो सब्तावन के नेड़े में घोसित किया गया तब प्रिस्तावना में लिखे सब्द हम भारत के लोग इस सम्मिधान के अंगी किरत अधिनियमित और आत्मार्पित करते है क्योंकि हम सुरूबात हमारे प्रिस्तावना की कहां से होती है हम भारत के लोगों से तो यहाँ पे केंद्र विंदू हम भारत के लोग यानि कि जितने भारत के लोगों उनको मान लिया जाता है उन्हीं के ऊपर ही सारी टिपडियां कि हम भारत के लोग कि हम भारत के लोग क्या नहीं कर सकते यह नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते तो सब केंद कोचिस संप्रूदता का क्या करते हैं उद्गूस भी करते हैं बेरुबारी यूनियन बाद 1960 में कोट ने ये निड़े लिया कि जहां संभिदान की वासा संदिक्द हो या कर आइस पष्ठ हो हमें समझ नहीं आ रही हो बहां प्रस्ताबना बिदित निरवाचन में क्या करेगी साइता करेगी फिर से बता दू बेरुबारी मामले में ये का जाता है कि जहां पर संभिदान की वासा कोई है सब्द या फिर कोई सब्द इस पष्ठ नहीं हो पा रहा है तो उसके लिए हमें प्रस्ताबना की जरूरत पड़ेगी प्रस्ताबना में दिये गई सब्दों का इस्तुमल करके हम उससे क्या कर सकते हैं उसका निड़ाय मतला उस पष्ठ सब्द को इस पष्ठी ते रूप से समझ सकते है बेरुबारी वाद मामले में प्रस्ताबना को संभिदान का अंग नहीं माना था इसलिए विदाय का प्रस्ताबना में संसोधन भी नहीं कर सकती है क्योंकि विधायका जो संसोदन कर सकती है किसका करेगी संविधान का संसोदन कर सकती है तो जब अंग ही नहीं माना तो इसमें क्या नहीं कर सकती ये माना था किस बाद मैं बता रहा हूं 1960 के बाद में इसके बाद सर्वोच ने आयलने केशवानंद भारती बनाम केरल राज में 1973 के बाद में या मुकदमे में कहा कि प्रस्तावना संविधान का अंग है अतय विधाय का यानि कि संसद उद्देशका में संसोधन भी कर सकती है केश्वा नद भारती बनान के बाद में या मुकदमे में सर्वोच नियायले में में मूल धांचे का सिद्धान दिया तथा प्र संब्धान में कहीं भी संसोदन कर सकती है लेकिन इसके मूल ढांचे में परवेंतन नहीं कर सकती यानि की संब्धान संसोदन के मूल ढांचे में नकारात्मक संसोदन धांचे का विस्तार नहों कि क्या हो रही हो उसमें कमी आ रही हो तो संविधान ऐसा इसमें प्रिस्तार कर सकती है जिससे मूल धांचे का विस्तार हो रहा हो और भारती संविधान यहाक है भारती लोगों के लिए यहाक है प्रिस्तावना में मजबूती कडल हो रहा हो ठीक है तो 42 में सम्मिधान संसोदन द्वारा 1906 के द्वारा हम इसमें यानि कि सम्मिधान की प्रस्तावना में समाजबाद, पंत, निर्फेच और राठ की अखंडता सब्द जूड़े गए थे हमारी प्रस्तावना में स्वतंता, समानता और बंदुत के आदर्सों को फ्रांस की क्रा संती से लिया गया था, बारती सम्मिधान में रखी गई उद्देशिका सम्मिधान के निर्माड में महतपूर इसका इस्थान रहता है उद्देशिका में उन आधार बुद दर्सन तता राजिनेतिक, धार्मिक बनेतिक मूल्यों के बारे में लिखा हुआ है, जो हमारे सम् संब्धान के ग्याता बिख्याता और यो जानकार थे उन्होंने उद्दीर सिखा को संब्धान की आत्मा के समान माना हैं संब्धान निर्माड में महतपूर भूमी का निवाने वाले संब्धान सवा के सदस्य सर अलादी किस्टना स्वामी अयर के अंसार संब्धान को सम्मिधान के बारे में थोड़ा सा जानकारी लेए सम्मिधान भारती सम्मिधान की विस्यस्ता कौन कौन सी वो सम्मिधान की विस्यस्ता है जो भारती सम्मिधान को अन्य देशों के सम्मिधान से विस्यस बनाते हैं तो आए समझते हैं एक एक करके पॉइंट क्लियर करते हैं सम्विधान की बिस्षिस्ताओं की अगर बात की जाए तो पहले बिस्षिस्ताओं से समझने पहले पहले ये देख लेते हैं कि बारत की सम्विधान में है क्या सम्विधान में क्या है तो एक प्रस्तावना दी गई है प्रियंबल और इंडियन कॉंस्टिशिजन की संक्या कित तो वाहरती व्यूंडान की तो बारति समिधान की अनिया कई gaming करता है अलग करता है या कई बगशलर संसोडन पनाता है तो वह कौन-कौन है तो इन को आगे करेंगे पहले का था क्या लिखा है मेनए इसमें बाइस पारक तेंसो सुपिछानविय अनुच्छ से बारहे अन्सूचियां है। मूली कर्टचप्यों को 42 में संभीधान संसुदन की द्वारें जोड़ा गया था। दर्म निर्पेच एवं समाज्वादी राझ्य की बयाख्या करता है भारती संभीधान। बारती बारती संभीधान ये इसमें बयाख्या करता है। वाटसेप न संब्धान एकल नागरिक्ता का प्रवाद प्रावधान भारती संब्धान करता है धर्मन रपेच एवं समाजवादी राजी की 104 संसोतन अभी तक 2021 तक 104 संसोतन भारती संब्धान में हो चुके हैं इसकी व्याख्या हम मैं करूँगा ठीक है विसका सबसे बड़ा लिके ठीक है बकीलों का स्वर्ग कहा जाता है क्यों कहा जाता है इसके बारे में मिसी में जानेंगे इसकी एक खास कर विश्यस्ता है संप्रूवता संपन राजी की विश्यस्ता करता है संविधान की प्रिस्ताबना इसमें एक दी गई है लिखे तैम बिश्तर संविधान है इसके इसकी यह जो यहां पेज जो बनाया गया है इसकी वियाख्या कौन करता है तो अंदर यह इसट रियुट पॉइंट पे अन्डा मिस्रा कर रहा है इसके बारे में संविधान में नहीं लिखा गया याँ आप चाहते हैं तो हो सकता है चलिए आएए देखते हैं क्लियर करते हैं पॉइंट सम्विदान की बिसेस ताएं लिखित एवं बिस्टरस सम्विदान आएए देखते हैं भारती सम्विदान एक बिसेस सम्विदान सवादवारा निर्मित एक लिखेस सम्विदान है इस दिरस्टी कौन से भारती सम्विद साबना है, अनुख्य 465 दिये गए हैं, लेकिन मूल रूप से संख्या इनकी जो है नो 395 यह, लेकिन 395 लेकिन, 465 वो कैसे हो जाते हैं, तो जैसे 395 संख्य है उनुख्य तो इनको क्या हो रहा है, किmarक्ष्य www. हमने माल लिया, एक एक तो एक तो अनुच्छे दो गया एक का ही एक ए सम्मिधान का अनुच्छे 75 का ये भी एक सम्मिधान का अनुच्छे बना 78 यानि की 80A यानि की मूल कितना है 80A उसी में से 80A निकला आया तो ये क्या समझ में रहा है कि इनकी संख्या तो 395 ये बस सम्मिधान का जो अनुच्छे दो है का खागा खागा ऐसे बाट दिए गए है भाग 25 इसमें दिये गए है संख्या आज भी बाईसी है बारे अनसूचिया है बिस्त में किसी भी देश का संभिधान इतना बिस्तरत नहीं है बारती संभिधान की जटिलता के काड़ी कुछ लोगों ने इसे बकीलों का स्वर्ग यानि लॉयर्स पेराडाइज कहा है क्योंकि बारती संभिधान की बिस्तर यह ऐसी है कि इसमें सबसे बात यहां आती है कि बारती संभिधान में ऐसे सब्द जो है इस्तमाल किये गए हैं बरलाब एक से एक धुरंदर लोगों के द्वारा कि सारे जो थे पड़े लेखे लोग इखटे हो गए थे आम जनता को सामिल किया गया गया नहीं था कौन थे बड़े-बड़े दुरंदर कोई कहीं से पढ़के आया है कोई अमेरिका से कोई इटली से कोई इंगलेंट से ऐसे लोगों को सामिल किया गया था तो इसकी जो भासा जो है बहुत जटेल है बारती संभिधान की प्रस्ताबना की अगर बात करना के लिए प्रस्ताबना एक पिर्मो कुंजी की तरह कार करती है यानि कि संभिधान की प्रस्ताबना मैंने क्या बता है एक दमाकेदार एंट्री के साथ भारती संभिधान की क्या करती है एक दम ब्याक्या करती हो तो सुरुवात होती है हम भारत के लोग एक दम जो उसमें स्वयम निधारित करता है तता वारी नियंतर से पूरी तरह से मुक्त हो और इस संबंदे में भारत जो है पूरी तरह से स्वतंत है तो क्या करता है संप्रुवता संपन राजिकी क्या करता है व्याख्या करता है कौन भारती संविधान और इसमें संप्रुवता का मतलब यह है यानि कि sovereignty का मतलब क्या होता है सीधा से मतलब यह है कि हमारे आंत्रिक तता बैदेशिक नीतियों को हम स्वयम यानि कि हम भारत के लोग ही करते हैं यह तो है नहीं पाकिस्तान हमारा यह करता हो कि हमें कौन से देश से संपर करना है कौन से देश से बात करनी है कौन से देश को क्या देना है को रोना वैक्सिन किसको देनी है ऐस्टेलिया आपको अमेरिका को या फिर किसको देनी है तो यह तो यह नी कि अमेरिका इसको कंट्रोल करता कोई कंट्रोल करता कौन करता है हम अपने स्वैम में सच्छम है कि हम अपन आप में अपनी आंतरिक जिसरक्षा का मामला है हम अपनी आंतरिक अपनी अंतरा आत्मा से पूँचेंगे कि धारा 370 कतम होनी चाहिए तो हम क्या है संप्रभु देश के रूप में माने जाते हैं यारी संप्रभु राज्य की स्थापना करता है कौन हमारा भारतिय संविधान ठिक चलिए सम भारत के मूँ संविधान में क्या था 22 वाग थे 395 अनुच्य थे और 8 अंसूचियां थी ठिक है आए आगे बढ़ते हैं भारति संविधान की भी सिस्थाव में देखते हैं तो भारति संविधान विस्व का सबसे वड़ा लिखी संविधान है बारति अनुच्छे जिनका बहुत अधिक आदे से अधिक राजिकी विधान समां का चाहिए होता है यानि कि बहुत ज्यादा कठोर उसमें संसोदन करना क्या है बहुत कठोर हो जाता है यानि कि बहुत मुश्किल हो जाता है तो क्या है लचीले पंत अथा कठोरता का क्या मिलता है समाबे से या फिर मेल मिलता है भारत के मूल संब्धान में 22 वाग और 395 अनुच्छेद और 8 अनसूचिया थी बरतमान में 395 अनुच्छेद और मोटा मोटी हम इसको चारसो साथ पैसा तक मान सकते हैं क्योंकि रहेगा वह भाग या निकी तीन है तीन ही रहेगा यह अनुच्छे लेंगन इसके और भी भाग हो जाएंगे तो उसको भी अनुच्छेद माने तीन ए तीन भी ऐसे तरह तो बारत के मूल संब्धान वाइस वाग और 395 अनुच्छ सासन की स्थापना करता है दर्म निर्पे चैवन समाजवादी राजदी की गोर्षणा करता है राजदी के नीत नेजिसा तक्त्मों का समाबेस आपके भारती संब्धान में किया गया है केंद्रा बिमुक संब्धान है यानि की जो केंद्र है वह क्या होता है केंद्र भारत आपात काल अगरा लगा दिया जाए जो सारी कंट्रोल किसके अंडर में हो जाएंगे सारा का सारा कंट्रोल हो जाएगा केंदर के अंडर में आ जाएगा और जहां पर नियंतर जो है राज का वो समाप्त हो जाएगा आपात काल की स्थिति में ठीका एकल नागरिकता का में बता चुका हूं किस तरह संग है और सारे जतने भी राज मिला कर भारत देश का क्या करते हैं एक संग का निरमार्द करते हैं जिस अगना तमके बिवस्ता दी गई है न्यायले की सरवोचता यानी की भारत में सम्भिधान जो है क्या ब्याक्या करता है न्यायले जो है सर्वोच शिकर पर होगा किसके लिए सम्विधान के लिए सम्विधान की ब्याक्या कौन करेगा आपका न्यायले ही करेगा सम्विधान में भारत को क्या का गया है प्रभुत्तु संपन बारी नियंतर से पूरी तरह से मुक्त लो यह बात करते हैं भारती संग तथा इसके राज एवं की इंसासिज प्रदेश जिसमें कुछ हम प्रमुक टॉपिक देखेंगे जैसे कि बासा यादर पर एक अक्टूबर निस्सो बावन कुछ सर प्रितम आंद्प्रदेश यह होता है अलग होता है नायका लेंड गुजरात अनुच्छे 370 खतम कर दिया गया था हर्याणा राजपुन अगटना यूग को गठित किया गया था मड़िपोर्तिरप्रा मिगाले मिजूरम साथ मा संभिदान संसोधन तो आईए देखते हैं किलियर करते हैं हमारा यहाँ पर आईए किलियर करते हैं संभिदान के बाग ए अपका जम्मु कस्मीर आपका त्राकण हरियाना राजिस्तान गुजरात महाराष्मद प्रदेश रचिसगर तेलंगाना उडए इसा हैं त्रौनाटक केरल तैमिलनाडव ठीक है यह अक्षमिदानी संग का निरौत पर निर्माड कर रहे हैं ठीक है और ऐसा है भी डिक्यों का प्रियोग करने के पीछे दो इस परस्ट कारण बता है पहला कार ये था कि भारत जो है विविन राज्यों के मद्द किसी अनुबंद या कॉंट्रेक्ट का परड़ाम नहीं है किसी भी राज को संग से अलग होने का अधिकार नहीं है ये नहीं कि जो आपका क्या बोलते हैं जब मुकत्मीरा ये कहें कि हम अलग रहना चाते हैं पाकिस्तान में मिलना चाते हैं ऐसा भी नहीं भारत देश के किसी भी संग को अलग होने का अधिकार नहीं है वहां कि लोग कितना भी चिलना हैं वहां किसी बात का इससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि भारत देश जो है राज्य और उसके राज्य थेत्र थे हैं जिसके लिए पहली अंसूची में जानकारी दी गई है ठीक है अनुच्छत एक तीन भारत के राज्य छेत्रों में निम्न छेत्र सामिल किये जाएंगे अनुच्छत एक तीन में ये प्राप्धन जिया गया है कि भारत के राज्य छे चेतर आपका दाधर नगर अवलि ănाघ जो अर्जित किये जाएं जैसे की India कोई भारत में सामिल होना चाता है या फिर मालिजिए पाकिस्तान का कोई राजियों होना चाता है तो वो भी भारत में क्या हो जाएंगे इसमें सामिल कर ले दाएंगे बरतमान में इस अनसूची में किसमें अनसूची एक में 28 राज्य तथा आठ केंज सासिद प्रदेश सामिल किये गए हैं चलिए आएए देखते हैं कि करके पॉर्ट भासाई आधर पर एक क्टूबर 1953 को सबसे पहले आंध प्रदेश राज्य का किया गया था गठन किया गया था और राज पॉनर गठन आयोग 1956 द्वारा 14 राज्य तथा पांच संग सासिद प्रदेशों का क्या किया गया गठन किया गया था इसके लिए सात्मा संबिदान संसूदन भी किया गया जो की आपका राज्य पॉनर गठन से संबंदे था कौनसा आपका सात्मा संबिदान इस समझोते दोरा अर्जित फ्रांसीजी उपनिवेसों से 1912 में पॉंडचेरी संग सासित राज्ये गठेत भी किया गया था बर्तमान में 28 राज्य तथा आठ केंसासी प्रदेस हैं अगर हम बात करें केंसासी प्रदेसों की तो 2019 की अगर बात करें अगस्ट से पहले की तो भ यह राज्य का दर्जा इसका समाप्त हो जाता है और 28 राज्य रह जाते हैं और इसके बाद ही यह दो किंसासी प्रदेसों में बांट दिया जाता लद्दाक और जम्मु कस्मीर के नाम से तो पहले नो थे साथ थे पिलस क्या हो जाते हैं साथ पिलस दो कितने हो जाते हैं न पादर नगर अवेली और दमन दीप को एक ही केंसा से प्रदेस बना दिया जाता है इसके दैद क्या होते हैं जो केंसा से प्रदेसों की संख्या होती है अठाइस राज और आठ केंसा से प्रदेस हो जाते हैं आई समझे हैं गुजरात में गुजरात को पंदर में राजी के र महाराष्ट में पहले क्या था गुजरात भी सामिल किया जाता था लेकिन क्या है 1960 में महाराष्ट से गुजरात को निकालकर गुजरात को निकालकर एक अलग राजी का दर्जा दे दिया जाता बरतमान में यानिकी 2021 में 28 राज और 8 किंद सासिद प्रदेश और राजदानी छे सरकार रखता है राश्टी राजधानी छेत्र दिल्ली एक छेत्र है जिसके पास अपनी एक निरुबार्ची सरकार है और एक राज तता संग छेत्र के बीच का इसको धरजा दिया गया कहां पर है यह है आपका पूंड़ोचेरी पूंड़ोचेरी जो है यनम पूंड़ोचेरी माहे और कराइकल के नाम से तीन जिलों के रूप में चार जिलों के रूप में तीन राज़ों पहला हुआ है केरल में आंध्र प्रदेस में और तमिल्लाडू में तो दिल्ली यहां पर आपको देखने को मिल जा गई है दिल्ली दिल्ली है चलिए छे अगस् प्रदेश देखें राज और कींसासे प्रदेश देख लेते हैं आई राज और केंसा से प्रदेश देख लेते हैं बारत के संग राज छेत्रों के नाम ठीक है और ये सबसे पहले आद इस्टेट्स यानि कि इसको हम कह सकते हैं राज जो बार में चर्चा कर लेते हैं राज हमारा अंध्र प्रदेश मैं अब भी दिखा दूँना अनाचल प् ठीक है करनाटक केरल मध्र प्रदेश महारार मनिपूर मेगाले मिजोरम नागालेंड उडिसा पंजाब राजिस्थान सिर्केन तमिलनाडू तेलंगाना तिरुपुरा उत्तर प्रदेश उत्त्राखंड और बैस्ट वंगाल पस्षी वंगाल याँ पर देखते हैं प्रदेश महाराश्ठ करनाटक गोवा केरल तमिलनाडू आंधि प्रदेश तेलंगाना चतिसगड उडिसा मध्र प्रदेश जाड़धखंड उत्तर प्रदेश बिहार पस्षी वंगाल सिक्किम अनाचर प्रदेश असाम मेगाले नागालेंड मनिपूर मिजोरम और तिरप पुरा ठीक है किन सासी प्रदेशों की बात करते तो जम्मू कश्मीर, लद्दाक, अंडमा निकोबर दीप समू, लक्ष दीप, दिल्ली, चंडीगर, दादरनगर हिवेली तो सबसी पहले देखते हैं हम पर, लद्दाक, जम्मु कस्मीर, चंडीगर, दिल्ली किन सासी करते से दादर नगर अविलियम दमंदीब लक्षिदीब और यह है आपका अंडवा निकोबर दीप समझ ठीक है आईए तो यहां क्या हो गया विफोर अगस्ट 6 2019 अगस्ट 2019 से पहले क्या था 29 राज साथ के इंसा से प्रदेश आफ्टर अगस्ट 6 तूठा जो 1928 इस्टेट्स और नाइन इन टेरिटीविज उसके बाद अगस्ट दोजार अगस्ट 26 जन्मरी 2020 के बाद 28 राज और 8 के इंसा से प्रदेश बन जाते हैं आईए समझते हैं आगे भारत के नवगटित राज 1960 में आपका गुजरात बनता है बंबई से अलग करके ठीक है 1963 में नागालेंड से आपका असंग से अलग करके ठीक है 1966 में हर्याणा बनता है पंजाब से निकाल कर 1969 में मेगाले राज बनता है आपका असंग से निकाल कर 1971 में हमाचल प्रदेश पहले संग सासिज प्रदेश था 1982 में मड़िपूर को बनाया जाता है कि नया राज पहले मड़िपूर एक संग सासिज प्रदेश था 1982 में तिरुपरा संग राज छेत्र बनाया था पहले 1987 में मिजोरम बनाये जाता है मिजोरम संग राजी छेतर था 1987 में अनाचल प्रदेश बनाये जाता है अनाचल प्रदेश पहले संग राजी छेतर है 1987 में गोवा जो था संग राजी छेतर था लेकिन फिर राज बना दिया जाता है सन 2000 की बात करें तो उत्तरा खंड राजी का निर्माड होता है उत्तर प्रजिस से निकाल कर सन 2000 की बात करें तो जहार खंड का निर्माड होता है बिहार से निकाल कर सन 2000 की बात करें तो तेलंगाना राजी का निर्माड होता है आंद प्रजिस से निकाल कर सन 2019 की बात करें तो आपका लद्दाक और जम्मुकस्मिर के इंसासिस प्रदिस बनाए जाते हैं आपके जम्मुकस्मिर राज्जी के टुकडे करके ठीक है चलिए बात करते हैं भारती नागरिक्ता के बारे में या फिर सिटीजन्सिप के बारे में इसमें हम देखेंगे सज जान लेंगे और एनरद़ी समिदान में प्रावधान किया गया हमारी नागरिक्ता के बारे में आए आए देखते हैं राज में निवास करने वाला ला बहए बैवक्ति जिससे राज सदस्टा पिराप्टे तथा वह अपने राज और समिधान के प्रति क्या रखता है पूर आस्ता रखता है साथ ही वह क्या कहलाता है इसके काड़ वो नागरिक कहलाता है यानि भारत देश में रहने वाला कोई व्यक्ति है और भारत देश के समिधान के प्रति क्या रखता है आस्ता रखता है आस्ता भाव रखता है या का आस्ता रखता है यानि कि उसको मानता है तो वह उस देश का या का भारत देश का वो नागरिक कहलाएगा नागरिकता की अगर बात की जाए वो तो नागरिक होगे आप नागरिकता की बात करें तो नागरिकता या सिटीजन सिर् संब्धान में कुछ अधिकार लिखे गए हैं, कुछ नियम, कुछ काईद दिखे गए हैं, कुछ सेवाएं हैं, जो कि आपको नागरिक के आधार पे मिलते हैं, यानि कि आपको भारती नागरिक तायदी प्राप्त है, तो आपके भारती संब्धान में जो भी कुछ ऐसे बिस कारी आक हैं वो गिरहड करने की इस्थिती में आ जाता है ठीक है गिरहड करने की इस्थिती में आ जाता है चलिए आगे बता है तो भारती संविधान के भाग दो में नागरिक तासीरसक के साथ अनुच्छित पांस से लेके ग्यारे में है बताया गया है कि संविधान के लाग में है बताए गया है कि संब्यधान के लागो होने के समय किन ब्यक्तियों को भारत का नागिरिक माना जाएगा अनुचेद पांस से अनुचेद आड़ तक नागिरिकों के चार बरोगों का उल्ले किया गया है अनुचेद 9 में प्रापदान है कि किसी विदेशी राजी की नागरिक्ता सुईकार करने पर कोई ब्यक्ति भारत का नागरिक्त नहीं रहेगा तो भारती सम्मिधान में अनुचेद 10 और 11 में संसद की नागरिक्ता से संबंदित बिदी बनाने की क्या है संसद को नागरिक्ता से संबंदित बिद बनाने की सक्ति प्रदागी किसमें अनुच्छे ग्यारे और वारे में वह दस और ग्यारे में ठीक है भारती नागरिक्ता को किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है तो भारती नागरिक्ता को पांच प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है यहाँ पर अंग्रेजियों की बासा में लिखा है ठीक है आईए देखते हैं कौन-कौन से वो पांच प्रकार है सबसे पहला पंजी पाखिस्तान कोई राज्य है वो क्या है कि भारत के नाकरिक कहलाएंगे बंसा दिकार द्वारा देशी कड़ द्वारा जन्म से यानि कि यह दि पैदा भारत देश में होते हैं तो आप भारत देश के नाकरिक माने जाएंगे यानि कि माता पिता कोई भी यहाँ पर रहना चाहिए आई समझते हैं और किलियर करते हैं इनको point to point भारत की नागरिक्ता में ही देखते हैं भारत का समिधान पूरे भारत वर्स के लिए एकल नागरिक्ता की विवस्ता करता है यानि कि यह नहीं कि उत्तरप्रदिस की अलगनाजिता है और भारत की अलगनाजित का लेने पड़ेगी एकल नागरिक्ता की विवस्ता करता है पिर से कोई एक भारत में जन्म लिया हो, जो कम से कम पांच वरसों तक साधरत है भारत में रह रहा है, वह भारत का नागिरिक होगा, नागिरिकता अधिनियम उन्यस्वो पचपन सम्मेदान लागो होने के बाद बारती नागरिक्ता की प्राप्ति निदार और रद्दिक करने से संबन देता है ठीका कौन सा नागरिक्ता संसोतन अधिनियम 1905 मार्च 25 में पिरतम सब्ता के विदेश में रहने वाले भारती नागरिक्ता जैसी सुविधाश देने के उदेश से नागरिक्ता संसोतन बिदेश रूजना का बिलैक कर दिया जाता PIO बीजा पहले 15 साल के लिए दिया जाता था अब यह आजीवन हो गया है PIO बीजा हासिल करने वाले को भारत में 6 महीने से अधिक रहने पर पुलिस इस्टेशन जाकर रिपोर्ट दर करानी होती थी और हर 6 महीने पर बापस भारत लोटने के बाद उन्हें पुलिस इस्टेश बालों का क्या कर लिया जाता है बिले कर लिया जाता है ठीक है PIO कार्ड धारक भी अब भारत में जमीन जायज़त खरी सकते हैं उसी तरह जैसे OCI कार्ड धारी कार्ड रखने वाले खरी सकते थे वैदारा खत्म कर दी गई जिसके तएद भारती नागरिकों से साधी करने व ये बिदेश जाने की इजाज़त होगी एक साल में से 30 दिन के लिए बिदेश में जाने की भी अनुमति दे दी गई थी PIO और OCI के बिले के बद भारती मूल के लोगों को हमीसा भारत में रहने की इजाज़त होगी उन्हें आम नागरिकों के सभी अधिकार पर राप्त होंगे बस उन्हें बोट या करे चुनाम में भाग लेने और बोट देने की अनुमती नहीं है किसे PIO और OCI को ठीक है चलिए बात करते हैं नागरिकों के मौलिक अधिकारों के बारे में यानि की fundamental rights of citizen जो हमारे fundamental rights जो है जैसे कि आपका संता का अधिकार हो जाता है अनुचे 1418 संस्क्रित और सिच्छा संब्धानी कुक्चारों का अधिकार अनुचे 32 में ठीक है आईए एक एकर करके point क्लियर करते हैं किसी भी संप्रवू जो होता है संप्रवू में आपको बता चुका था कि अबाद रूप से आंत्रिक और वहरी जो है अपनी नीतियों का क्या सथ कर सके क्रियाम महिन कर सके वह संप्रवू राष्ट होता है ठीक है तो किसी भी संप्रवू राष्ट में राज की ओर से अपन धर्म, मूलबंस, जाती, लिंग, जन्मिस्तान, आधि के आधर्व, बिवेद का प्रतिज़, इसको मैं किलियर कराओंगा, अभी बोलते रहा हूँ, अनुच्छे तोले में लोक नियोजन के विशे में अबसर की समानता, अनुच्छे दुनिस में विचार, अवियत्ती, सांत अनुच्छे में अलव संक्योकों को सिच्छा एवन, संस्कृ्ती, सम्दिय अधिकार, अनुच्छे दूच्छे में अलव संक्योकों को अपनी संस्क्रति के संरच्षड हेतू रुची की और सेल्चिडिक संस्ताओं की इस्थापनायों प्रवंधन का अधिकार संस्त की सदस्या अनुच्छे 94 तथा राजबिधान वंधनों की तदस्या अनुच्छी एक से क्यावन की अणनता जो कि भारतीयों के लिए एक अधिकार दिए गए लोग प्रत इदित अधिनियाँ 1950 की देथ मत्यान करने का अधिकार भी क्या है भारतियों को ही यानि की मूल अधिकार के रूप में देखने को मिली जाते हैं एक तरह से ठीक है आईए देखते हैं के लिए ठोड़ा सा करते हैं समझते हैं नागरिकों के मूल अधिकार तो हमारा जो भारती सम्मिधान था भारती सम्मिधान यह है भारती सम्मिधान सभी नागरिकों के लिए बेक्तिगत और सामुई की रूप से कुछ बुनियादी अधिकार देता है और इन मौलिक अधिकारों को छे स्रीडियों में या छह ब्यापक सीरेडियों में बाइध कर यहां पर पढ़ सकते हैं यहां हम पाइध कर क्या पर सकते हैं समिधान में ही छह सीरेडियों में रखा गया है तो मैंने क्या बता है भावती सम्मीधान सभी नागिरिकों के लिए बैक्तीगत और सामुईक रूप से कुछ बुनियाद अधिकार देता है इन मौलिक अधिकारों को छे बियापक स्रीडियों के रूप में सम्मिधान में गारंटी जी जाती है जो नियाए हो छे तो और नियाएले में बाद योगी है बाद योगी का मतलब यह है कि यदि आपके इन मौलिक अधिकारों का या मूल अधिकारों का क्य ये वाला जो अधिकार देता है सम्मिदान वो हमारी पूरती नहीं ओफा रही है या फिर हमें उस अधिकार को पूरती करने में क्या हो रही है बादा हो रही है तो हम नियायले में जा सकते हैं और उसके क्या कर सकते हैं हम जाकर क्या कर सकते हैं नियायले में बादी बन सकते है मतलब सरी नियायले में जाके क्या कर सकते हैं मुकदमा डाल सकते हैं कि ऐसे से करके हमें जो है ये मानली जी सतंता का अधिकार है हमें बोलने का अधिकार नहीं जा जा रहा है हमें मानली जी कहीं पर रहने से रोका जा रहा है मानली जी हम भारत में उत्तर प्रदेस में बासी ह महाराष्ट में हम पिलोट कुषए ना चाते हैं लेकिन केसी कर्स में रोक जाए तो हमारा क्या है, यह मौलिक अदिकार का जो क्या हो रहा है हनन हो रहा है, तो उस हनन को रोकने के लिए हम नय memorial की सरड में भी जा सकते हैं फिर से बता दूँ कि इस छे ब्यापक स्रीडियों मटा गया है और संबिधान में इनकी गारंटी दी जाती है जो कि नयाय वचित और बाद योग्य है ठीक है संबिधान के भाग तीन को भारत का मेगना काटा की संग्या दी जाती है और ऐसा कहना बहुत सही भी है क्योंकि ऐस बारे से लेके 35 तक मौलिक अधिकारों के संबंद में जानकारी दी गई है हालांकि संपत्ती का अधिकार जो है मौलिक अधिकार के तहट आया करता था जो कि 24 में संबिदान संसोजन अधिनियम 1978 द्वारा मूल अधिकारों की सूची से क्या कर दिया जाता है हटा दिया जाता है और इसे संबिदान के भाग बारे में 300 का के तहत कानूनी अधिकार बना दिया गया पहले क्या था आपका संपत्तिक अधिकारी मूल अधिकार था है यानि कि हर किसी को मकान हर किसी को पिलोट की अलसिक्ता या कि देना अनिवार था लेकिन फिर बाद में इसको खतम कर दिया गया चलिए नेक देखते हैं यहाँ पर पहला भाग देख लेते हैं समानता का अधिकार अनुच्छे चोदे से लेकर अठारे तक चोदे पंदरे सोले सत्रे और अठारे पांच अनुच्छे दाते हैं जो कि आपका समानता का अधिकार को क्या करते हैं समानता के अधिकार की ब्याख्या कर अनुछे चोदे जो है बिद के समक्ष समानता बिद मतलब कानून कानून के प्रती सभी नागरिकों को समान रूप से क्या है समानता दी गई है यानि के सीधा समतलब यह है कि मान लीजिये मैं हूँ मेरे लिए जो कानून है वही प्रधान मंतरी के चचा के भतीजे के लिए का का मतलब यह नहीं कि उसके लिए कानून अलग हो जाएगा मान लिए कोई पुलिस में है मान लिए हमारे पडूस में है क्यों पैसे वाले हैं गरीब लिए कंजोर का क्या किया गया है प्राबधान किया गया है क्योंकि आप लोगों पता होना चाहिए कि सी और एनार्सी वाला जो बिल था वो इसी कारण से क्या कर दिया जाता है असमेदाने गोसित कर दिया जाता कि उसमें केवल मुसल्मानों को ही क्या करने थे कागज दिखाने थे उनको ही तो इस तरह से वो क्या था कि वहाँ पर क्या था अनुच्छे 14 का क्या हो रहा था उनलंगन हो रहा था यानि कि वहाँ पर क्या किया जा रहा था किवल विशेस रूप से pearl stays consistently इस लिए वहां पर क्या था बिद के समझ समनता नहीं थे या हिंदू हूँ तो मेरे लिए भी कानुन होगे लागू मुसलमान है तो उनके ली भई कानुन होगे इसनी खते हैं तो उनके लिए भी कम पैसे वाला तो उसके लिए ज्यादा पैसे वाला है तो उसके लिए मान लीजिए कोई भी विदि के समक्ष समानता का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद चोधे में ठिक अनुच्छेद पंद्र है धर्म मूलवंस जाती लिंग एवं जन्विस्तान के आधार पर विवेद का प्रतिशित यानि की धर्म यानि की आप मुला जी हैं आप हिंदू हैं आप सिख हैं इसाई हैं जैन हैं फार्सी हैं कुछ भी हैं आपके धर्म के आधार पर आपके साथ धा और बिट कर पीछे हमारे मुला घी बैठ वे पर है न पर बैठ वे थे होई ति recipro लंबी लटक रही थी तक चलते चलते बस में बीठ था जैसी ब्रेक लगा करती थी तो वहाँ पर वो क्या करते थे में जो मुला जी थे पीछे वो मेरी चोटी पकड़ लिया करते थे यार बारवाद मैंने कि यार एक बार हुआ उन्होंने कोई बात नहीं चलता है यह दुबारा से फिर बस जैसी ब्रेक लगी बैसे उन्होंने मेरी फिर से चोटी पकड़ ली यार तो जैसे दाड़ी पकड़ी मुला जी बोले यह क्या कर रहे है यह तो अल्ला का नूर है अब हमने का साली यह अल्ला का नूर है है तो यह किया की पूछ है तो यहां पर समझ बार Dep 이후 लें हैं कि आप धर्म मूलवश जाहतं लेगा जन्मस्थान के अधर पर आ आप के बीचे में क्या नहीं किया जाएगा जाएक कि आप महले जी कहीं मूल बंस्के हैं, आपका माली जीओ कोई विशेस वमधाय से आप तालोग रखते हैं तो आपके ताप बेद नहीं किया जाएगा, आप माली जीओ कोई जाच से रखते हैं कि पंडिडी जीओ कोई अंडी जात का नहीं है, तो उसके साथ क्या करेगा, कि नौकरी के लिए हम ज लोक सार 550 तो समझ जाना कि पंड़ी जी की ले ली जाए कि क्या कि आपकर आपके साथ लिंग का मतलब 262 यानि की पुरुसु आरि महला पिश्टरी लिंग और पुलिंग दौन लिंग की बात होती है तो लिंग के आधार पर आप बिवेद नहीं करेंगे, लिंग का मतलब आप लड़की हैं तो ये नहीं कहेंगे, वाईसा आप तुमसे न हुपाएगा, आप मान लिजिए कहीं किसी कान को करने जा रहे हैं, तो आ पाकिस्तान के लोग भारत में आये अब वो मुस्लिम है या फिर कुई भी है भारत में आके रुकते हैं और रुकने के बाद वो क्या करते हैं कि वैसा वैसी बात है कि रुकने के बाद वो यहां पर रुकते हैं हम क्या तहरे तो पाकिस्तान यह तो पाकिस्तान से आया है तो वहीं चला जा या फिर मान लीजिए बिहार का कोई रहने वाला है बिहार का रहने वाला है काम करने विचारा जाता है कहां पर आप मान लीजिए वो जाता है गुजरात में आप मान लीजिए महाराश में जाता है तो उसके इसलिए विभेद नहीं किया जाएगा कि वह विभे 16 लोक नियोजन के बिसे में अफसर की समानता यानि कि सभी को अफसर की समानता दी जाएगी यानि कि माल लीजिए कोई मुझे अपना जीव को पारजन करना है यानि कि मैं अपनी बच्चों को पार ला है तो उसके लिए मुझे कांद करना है तो मेरे साथ किसी भी तरह का वेदवाव नहीं किया जाएगा सबको अफसर की समानता मिलेगी ठीक असपरस्था का अंता यानि कि अनुछे सत्रह क्या कहता असपरस्था या फिर चुआचूत का अंत करता है यानि कि मेरे साथ जात के आधर पर याभी किसी अन-के आधर पर मेरे साथ चुआ छूत का जो भाव है वो नहीं रखा जाएगा वैसे यह तो अब खतम हो गया है अब कोई मतलब नहीं है कोई चुआ छूत नहीं मढता कर करें तो आज से कहीं पर भी चला जाए राजा रम्मु अन्राय को ले लीजिए पर किसी को ले लीजिए बड़े लेके लोगों का यह सब चीज़ें नहीं होते हैं वो छुआ चुट या पिर इस तरह की चीज़ें नहीं बानते हैं तो अनुच्छे 17 में अश्परस्ता का अंत या छुआ चु या फिर मान लीजिए नायक की उपादे या नायट की उपादे इस तरह की उपादिया थे उन उपादियों का अंत कर दिया गया था यह समान था क्योंकि उपादी आपको दे रहा है आपको राजनी बोला रहे हैं आपको महराज बोला रहे हैं आपको तीस मारखान बोला र लेकिन यहां पर कुछ चीज़ें भी आती हैं कुछ जैसे की बड़े बड़े दूरतन दे जाते हैं बाहरतन इनके बारे में बात नहीं हो रही है उपादियों का अंति जैसे कोई किसी को दे देता था यहां बेदी के समक्ष समानता में भी यह नहीं कि आप प्रधान मंतरी के करें कि प्रधान मंतरी के कानून तो है समान लेकिन कुछ बड़े लोग जैसे राजिपाल है राजफती हैं उनके लिए कुछ जो है इसमें वो लागू नहीं नहीं होते हैं कुछ हट तक ठीक है तो उपादियों का अंति इसमें कर दिया गया अनुच्छ अठारे में सांती इस्थनाद का हैं अनुच्छ अनुच्छ अनेस suf अन्तर्गत आगर बात की जेता संती पूर हथियार है रहे समेलन का अधिकार अनुच्छ अननीस अ में बाग अव वियक्ति की स्वतनता अनुच्छेत 19A1 में संगम या संग या सहकारी समिती बनाने का अधिकार अनुच्छेत 19A1C में भारत के राजी छेत्र में अवाद संचर्ण का अधिकार अनुच्छेत 19A1D में कोई व्रत्ति आजीविका या व्यवसाय या फिर व्यापार करने का अधिकार अनुच्छेत 19A1D में भारत के किसी भाग में निवास करने वो बसने का अधिकार अनुच्छेत बन ए में 19 बन ए में ठीक है तो आईए देख लेते हैं 6 के 6 भी बाक अविविरत्ति की स्वतंतना अनुच्छेत 19A1D में भाक मतलब बोलने का अधिकार दिया गया अनुच्छेत जो 19 है वो इस बात का अधिकार देता है कि आप अपनी बात को बिना किसी रोक टोक के रख सकें बस द्यान ये रहे कि आप जो बात बोल रहे हैं वो किसी ब्यक्ति को ठेश तो नहीं पहुचाती किसी धर्म के ब्यक्ति को ठेश तो नहीं पहुचाती किसी महापुरुस को गाली तो नहीं दे रहे हैं किसी ऐसे ब्य कि बाग और अविविरत्ती की स्वचनता अनुचेद 1901 ए में दिया गया आप अबाद रूप से यानि कि भिना रोख्टो कर आप अपनी बात को रख सकते हैं बसरती होगी कि आप किसी को इस से थेस नहीं पहुँचाएंगे उसकी भावनाओं को ठेस अयाहत नहीं करेंगे ठीक है देजदरोई वासड नहीं देंगे आप गद्दार जैसे कुछ कुछ गद्दार लोग हैं वो देजदरोई वासड देते हैं कि अमारत बोलने का अधिकार है बोलने का अधिकार नहीं आप देजदरोई वासड नहीं दे हत्यार रहे सम्मेलन का अधिकार दिया गया है यानि कि आप सम्मेलन करना चाहते हैं मान लीजिए किसान का जो बिल पारिस हुआ था किसानों के लिए आप क्या कर सकते थे आप सम्मेलन कर सकते थे यानि कि ब्रोध कर सकते थे लेकिन हत्यार रहे जैसे कि आपके शिक जो लोग पिरतस्र नहीं है, ठीक है, कोई ब्रत्ती आजीविका विवसा या फिर ब्यापार करने का अधिकार, यानि कि हम कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी आजीविका के लिए अपना पेट भरने के लिए कोई भी काम कर सकते हैं, मेरी मर्जी, उसको उसके लिए हमें कोई रोकेगा नही टोकेगा नहीं ठीक है तो कोई ब्रत्ती आजीब का विवसा या फिर ब्यापार करने का अधिकार अनुचेद बंजी में भारत के किसी भाग में निवास करने में बसने का अधिकार अनुचेद 19.1 ए में दिया गया है यानि कि आप भारत के किसी छेत्र में आप भारत में उत् कुछ छेत्रों को छोड़ कर जैसे कि अंसूची छेत्र अंसूची जन्जातियों वाला छेत्र जैसे है माली जी दादर नगर वह सरी अंडमा निकोबार दीप समुई अब वहां क्यों क्यों कि हमें उनका संदाचड करना है किस से किस से जन्जातियों का संदाचड करना है उन ना जैवो ना जैवो परदेश लेकिन माधी नहीं नहीं मान रहा है तो ठीक है जाना चाहता है चली कोई बात नहीं लड़के को हमने बेज दिया अंडुमन निकोबर दीप समू कुछ दिन तो वही आ वहां पहुंचा और पहुंचने के बाद हम भी पहुंचे पीछे-पीछ उसमें हैं जन्जाती चेत्रे आप्यों के बैकर के नहीं रहा है टो देया तो आप बेजीती тоб KENNी जान रहे हैं बच्चा खेल यह इंवान और वौटी झतमियान न allora को आप सब्र अग्ने समतलों करते हैं एकसे बिज्चा अधर लेड़न प segurança कर्हें करने को मिला था तो इस तरह से तो कुछ ऐसे छेत्र है जहां पर आपको निवास करने से रोका जा सकता है क्योंकि बहां पर आप से खत्रा है या पर उन्हें आप से खत्रा हो सकता है ठीक है या आपको उनसे खत्रा हो सकता है इसलिए तो समझवा है बारत के किसी भाग में नि दिज्जी समिती, अखिल वारती है, जाटफ समिती, अखिल वारती है, ठाकुरसाब समिती, अलिखिल वारती है, फलाना समिती, कोई सीवी कितनी भी समितियां बनाई हैं, आपको संग बनाने का संगम या सहकारी समिती बनाने का अधिकार दिया गया है, अनुछेद बनसी में, ठीक है शलिए इंद के विरुद्ध भी अधिकार आपको दिया गया है ठीक है यह कुछ मनोग अधियार होए आएए देखते हैं आगे अफरादों के लिए दो सिद्ध के संबंद में संवर्चट जैसी कि माल लीजिए पुलिस का काम होता है जाधतर फर्जी फसाना चोड़केद बदमाज जो होते हैं उन्हें वो पकड़ नहीं पाती है क्योंकि वो जो होती है उनसे डरती है सरीफ लोग पुलिस से डरते हैं औ दो माल लीजिए पुलिस तो हमेँसा फसाने की कोई करती है तो उसने फसा दिया अब फसा दिया Easy और करें तो फचैसे को जाधा पैसी एस यारा मैं मैं जानता हूं हमारे साथ कई बार एसा हुआ posição आ का मिला है हमारे साथ एक वार नहीं कई बार की बात है हमेंसा पैसी की बज़े से पुलिस से जड़प होती है जब भी बैस हुई है तो पैसी की बज़े से हुई है कुछ न कुछ कारण से हमेंसा कोसित गरती है कि किसी मामले को इतना तेज खीचा जाए इससे पैसा ज़्यादा कमाया जाए तो आप अफरादों के लिए दो सिद्ध के संबंद में संब्चड आपको अनुचित 20 देता है ठीक है तो इसमें क्या होता है कि मालीजिए आप के उपर किसी ने या फिर कोई आरूप लगा दिया तो आरूप लगा देना कोई बड़ी बात नहीं है आप पे मालीजिए कोई कर देता है आरूप लगाना कोई बड़ी बात नहीं है दो सिद्धी यानि कि दो सिद्धी के संबंद में समचने है यानि कि जब तक आप अफरादी नहीं माने जाएंगे जब तक दो सिद्ध नहीं हो जाता तो उसके लिए हमें दिया गया है क्या दिया गया है हमें चोर नहीं बोला जाएगा ठीक है बले हमें चोरी करते हो पकड़ ले बेड़ने खुब पीटा लेकिन हमें जब तक नहीं बोलेगी जब तक दो सिद्ध नहीं हो जाए तब तक नहीं माले जाएगा ठीक है अनुच्यत 19 पिराण एवं देहक सुतनता का संदाचड का मतलब के आपको जीवित रहने का अधिकार है जीवित रहने का अधिकार के साथी देहक सुतनता का मतलब है देहक सुतनता का मतलब है देहक मतलब देह बोलते हैं देह मतलब सरीर काया वडी तो हमारा जो सरीर है देहक सुतनता का भी हमें अधिकार है जैसे हमारे उपर यह नहीं कि हमें जिन्दा तो रखा जा रहा है लेकिन हमें क्या किया जा रहा है हमें कहीं बीडियों में बांद कर डाल दिया है किसी कमरे में बंद कर दिया है ऐसा नहीं आपको पूरी तरह से तांड और देहक सुतंता का आपको रहने का अधिकार है, यानि कि आप अगर अफरादी नहीं है, आप किसी की गोली मा रहा है आजयाद रहने की तो ऐसा नहीं, बड़ो हम आप, अफरादी नहीं है स्मचारा की अगर बात तो सिक्चा का अधिकार दिया गया है अनुच्छे अधिकार जो है राज की सुरक्षा बिदेशी राश्टों के साथ बिन्नतापूर संबंद सारजनिक बिवस्ता सालीनता और स्नयतिक्ता के अधिन दिये जाते हैं चलिए आगे समझते हैं एक श्री-120 के बिरुद अधिकार देख लेते हैं अनुच्छे तेईस से च्वीश तक ठीड़े अनुच्छे शेट्ईस में मानव और ब्यापार होड़ा सिरम का प्रितस्यद्ध बालास्रम मतलब बलपूरवक होता अंच्यों मतलब compare को याने कि आपकी बिना मर्जी के यानि कि जवरजस्ती बोबाला जवरजस्ती नहीं बलात स्रम यहां बात हो रही है यानि कि बल पूरवक आपसे स्रम यानि कि काम कराया जाना काम बोबाला भी काम नहीं मतलब बरकिंग बाला काम ठीक है तो मानब दुरुब्यापार मानब अधिकार दिया गया है कि आपके साथ कोई दुरुब्यापार न करें, दुरुब्यापार का मतलब आप से कोई जवरजस्ती काम न कराए, आपके साथ कोई मारपीड न करें, आपके मानली जी यहां से क्या कर रहे हैं, आपको नौकरी लगाने का जहां सा दे कर आपको मानली ये सौधीरा बेज दिया जाए तो आपके साथ ये सब नहीं किया जाए यानि सौधीरा बेज दिया जाए सौधीरा में क्या किया जाए आपका पास्वर्ड वगरा जब्त कर लिया जाए और आप आप से जबरजस्ति काम कराया जाए तो वो यहां के बेक्टी के द्वारा प्रिचिश्टेद करता है अनुच्छे तेएसफ अनुच्य चौरबिस में जो है कार खानों आदमें broadly के δ्यूजन का प्रिच्श्टेद जाने के कारखाने हैं वां उम्री के जो बच्चे हैं उनमें खतरना कार खाने ख़दानों में चौदे से कम उम्री के बच्चों के साथ आप बच्चों को काम में नहीं लगाएंगे यानि कि बला सिरम में ये आ जाता है ये अनुच्य 24 के बिरोद हो जाता है बालकों के नियोजन का पिर्चिदेज होता है ठीक है चलिए धर्म की स्वतनता का अधिकार अनुच्य 25 से लेकर 28 तक धर्म की स्वतनता का अधिकार अनुच्य 25 में जो अन्ते करड की और धर्म की आवाद रूप से मानने आचर करने पिरचार करने की स्वतनता ठीक है फिर से बता दूँ अन्त्य क्रण की और धर्म की अवाद रूप से मानने आचरड करने औरौ। विचार करने की वो पििचार करने की सचंता दी गया अनुछित 25 में यानिकी मान ली जीए आप हिंदु धर्म को मानने वाले हैं तो आप अपने धर्म को मानते हैं अन्त् बिएकर्ड्य करकि यानिकि अंतर जो मेहसुस sigui करते हैं उसकी स्वздंत्ता धर्म की अवाद रूप से मानने कृते हैं यानिकि हम भोले के भक्त हैं तो भोले के भक्त हैं कोई मुलला जी या फिर कोई और हमारे उपर टिपड़ी नहीं कर सकते कि क्या होते हैं बोले या फिर माल लिए कोई नमाज पढ़ता है मुसलिम है वो अपने अल्ला की अबादत करता है मानता है तो हम जो हिंदू है तो हम उनकी अल्ला की अबादत पर क्या नहीं कर सकते कि हम उनकी क्या नहीं कर सकते उस पे हम टिपड़ी नहीं कर सकते उनको हम रोक नहीं सकते मार नहीं सकते पीट नहीं सकते एक कविता होती है दिल अबादत कर रहा है तो हमारा जो दिल है अबादत यदि किसी करता है तो अबाद रूप से अबादत करना और मानने का पिरचार करने क अधिकार दिया गया है पिचार मतलब अपने धर्म का हम बोल सकते हैं किसी के बारे में हम हम अपनी बात रख सकते हैं ये नहीं कि उससे किसी को फर्क पढ़ना चाहिए ठीक है नेक्स देखते हैं दार में कार्यों के प्रवंदिकी सुतंता दार में कार का मतलब आप मालीजी मुस्लिम हैं नमाज पढ़ना चाहते हैं आप अपनी नमाज पढ़ सकते हैं अपनी मस्जिद में जाईए और जाके नमाज पढ़िए आप हिंदू हैं आप मंदिर में जाईए पूजा करिए आप आगवत करवाना चाहते हैं करिए बस इससे किसी को दिक्कत नह आप नमाज पढ़ रहे हैं आपने बीच रोड पे गड़ी रोकी और गड़ी रोकने के बाद जाम कर दिया रोड और रोड पर बिछाया हमने तिरपाल और वहीं पर जो है अल्ला हुआ अकबर चिलाने लगे या फिर मान लीजिए हमें एकदम याद आया कि हमको मात लीजिए आज जो है कुछ प्रोग्राम है और हमने सारे काम का छोड़ चार के हमने बीच सड़क पे पंडा लगवा दिया और जागड शुल कर दिया तो यहां पर अपना धार्मे कारों की प्रवंद की स्वतंता तो दी गई अनुच्छे 26 में लेकिन किसी को परेशान करने की स्वतं अनुच्य 27 किसी बिस्ष्ट धर्म की अविब्रद्धी के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंता यानि मान लीजिए आप किसी बिस्ष्ट धर्म के हैं आपके कर को यानि कि मान लीजिए आप मस्जिद में कुछ पैसा बगएर आया तो कर जो है यानि कि आप तो वो चाहते हैं कि अपने धर्म की क्या कर सकें अभी बिरद्धी कर सकें अपने धर्म में क्या कर सकें थोड़ी बढ़ोत्री कर सकें और अपने धर्म के लिए वो मस्जिद का थोड़ा सा क्या करना सकें डेंटिंग पैंटिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना में दार्मिक सिच्छा का धर्म दार्मिक उपासना में उपस्तित होने के बारे में सुतंता यानि कुछ संस्ता में धार्मिक सिच्छा या फिर धर्म उपासना में उपस्तित होने के बारे में इसमें सुतंता दी गई है अनुच्छद एकतिस अनुच्छद संस्क्रती और सुरक्षित रखने हैं तो उसके लिए क्या कर सकते हैं हमें थोड़ा से सरकारी सपोर्ट कर सकती है तो हमारी लिपी हमारी संस्कृति हमारा जो कुछ भी है उसको सुरक्षित रखने का हमारा अधिकार है यानि कि हमारी अर्भी है माली जी हमारी हिंदी है हिंदी जो खत्र में आ रही है क्योंकि हमें हिंदी बोलने में सरम आती है समझ पार ना यानि कि हिंदी बोलने में सरम आती है आप कितने भी प्रिखांट विद्वान बन जाए यदि आपको अंग्रेजी का क्या करना है सुरक्षित रखने का अधिकार दिया गया अनुच्छित उन्तिस में आप मान लीजिए तमिल के प्रेमी है तमिल चेत्र की बात करना है तेलगु के प्रेमी है भोजपुरी के प्रेमी है मराठी के प्रेमी है तेलू के तेलू, तमिल, उडिया, बंगाले, विहर, इन सभी के क्या है आप प्रेमी है तो अपनी भासा और अपनी लिपी को स्रक्षित रखने का अधिकार इसमें दिया गया है अनुच्छे 30, अल्प संक्यक बर्वों के हितों का संदच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् मतलब यह नहीं कि इतना उन्हें संदक्षड दिया जाए कि साला दूसरा जो बर्ग है वो क्या हो जाए वो दूसरा बर्ग अल्पसंक्यक हो जाए यानि कि सीधा ता मतलब यह है कि आप माल लीजिए मुस्लिम हैं मुस्लिम का मतलब यह है कि हम लोग अल्पसंक्यक भी माल ली यानि कि आपको स्वतंता दी गई है कि क्या दूसरे की स्वतंता का अनंद तो नहीं हो रहा है किसी दूसरे की आप साधन पे तो नहीं आ रहा है मतलब आप मान लिजिए कि आप भारत देश में साधन जो है resources बगेरा है जो है सीमित है आप जो है अपने हिस्ते का तो ले रहे हैं दूसरे का हिस्ते का भी ले रहे हैं मतलब सुतनता आपको मिली है तो यहाँ पर क्या है अल्प संख्यक बरोंगे हितों का संद्च्ट नहीं अल्प संख्य मतलब अल्प संख्य का मतलब कम संख्या अल्प मतलब कम संख्या के जो लोग है तो आपके कौन हो गए जैन हो गए पार्सी हो गए आपके मुस्लिम तो काफी जन संख्या है उनकी पार्सी हो गए किस्चन हो गए इन लोगों के लिए क्या किया गया है इनों के हितों का हितों का इनकी जो फाइदे हैं उनका संदच्छड किया चाहेगा अनुच्छत 31 सिच्छा संस्ताओं की इस्थापना और प्रिसासित करने का अल्ग संक्यक भरवों का अधिकार यानि की सिच्छा संस्ताओं की इस्थापना करना जैसी कि मुस्लिम है या फिर इशाई है वो अपने से खुलवाना चाते हैं ठीक है मदर से खुलवाना चाते हैं तो अपना सिच्छड संस्ता का अपना विवस्ता कराए हिंदू है संस्क्रत का प्रिचार करना चाते हैं तो संस्क्रत कॉलेज खुलवा सकते हैं तो इस तरह से अल्ग संक्यक भरवों का अधिकार ठीक है यानि मूल अधिकारों के किरियाम बयन का माध्यम भी है फिर से बता दू अनुच्छेद 32 के वल मूल अधिकार ही नहीं है बलकि मूल अधिकारों के किरियाम बयन का माध्यम भी बताया गया है तो अनुच्छेद 32 जो है संविधानिक उपचारों का अधिकार है यानि कि संविधानि केवल मूल अधिकार ही नहीं है बल की है मूल अधिकारों के किरिया बहन का माध्यम ये बताया गया है तो अनुछेद 32 संविधानिक उप specjalो का अधिकार इसमें कुल बंदी प्रतिचीगड, परमादेश, प्रतिसेद और अधिकार प्रस्चा यानि कि पांच प्रकार की रिटों के बारे में चर्चा की गई क्या-क्या बंदी प्रतिचीगड, परमादेश, प्रतिसेद, अधिकार प्रस्चा और उत्प्रेसर रिट ठिक आईए के करके सब की को समझते है नाग्रिकों के मूल अधिकार संब्धानिक उप्चारों का अधिकार अनुच्छे 32 से लेकर 35 तक दिया गया है डॉक्टर भीम रामबिडकर ने संब्धानिक उप्चारों को संब्धान का हिर्दय और आत्मा कहा है इनके पांच प्रकार के प्राबधन की गए है कि इसमें आपके अनुच्छे 32 में तो सबसे पहला जो आता है बंदी प्रतच्छी कड़ परमादेश नेसे ताग्या अधिकार प्रश्या और उत्प्रेसर रेट हैविएस कारपस मेंडेमस प्रोहिवीजन ठीक है दरिट और क्यों वारेंटो ठीक है चलिए एक एकर के कलियर करते हैं सबसे पहरा है बंदी प्रतच्छी करड़ रेट दोरह किसी भी गिरभतार ब्यक्ति को नियायले के सामने प्रस्थत किया जाने का आदेश जारी किया जाता है यदि गिरबतारी का तरीका या काड़ गैर कानूनी या संतोस जनक न हो तो नियायले ब्यक्ति को छोड़ने का आदित देदा माली आपकी गिरबतारी हो जाती है और पुलिस सही काड़ नहीं बता पा रही है कि इन्हें किस लिए पकड़ा है तो गिरबता कानून तरीका जो है गेर कानून नहीं पाए गया या फिर उसका तरीका जो है सही नहीं पाए गया या संतोस जनक कारण नहीं पता पाई तो उन ब्यक्ति को छोड़ देने का अधिकार होता है दूसरा देखते हैं परमादेश परमादेश रिट यह है आदेश उन परिस्टित का मौलिक अधिकार क्या हो रहा है यानि कि सीदह सामत लए यह नियायलीयोरा जारी किया जाता है जब किया जाता है मालीजी कोई व्यक्ति यह किसी तंविदानक पद्थ पर-बैठा वह वह क्या कर रहा है उस पर की घर्म, जो है, बनाने में सच्छम नहीं है, यारत टेंगे को जॉब करते हैं, कि जॉब कुसी और दूसरे व्यक्ति क्या हो रहे हैं, मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है मौलिक अधिकार का मौलिक अधिकार आप प्रवावित कर रहे हैं या फिर मान लीजिए आप कोई और काम करते हैं सम्मिधानिक पत्पर आप बैटे हुए हैं करतब्यों का पालन नहीं कर रहे हैं आपको मान लीजिए किसी बड़ी पोस्ट प अपने अधिकार छेत्र की अत्कमेत कर किसी मुकदमे की सुनवाई करती है तो उपर की अदालत उसे ऐसा करने से रोकने के लिए निशेत आगया का प्रसेद लेख जारी करती है माल लीजिए कोई कार है वो जिला नयायले में होने जा रहा है और वो जिला नयायले की अधिकार छेतर में नहीं आता है और हाई कोट यानि की हाई कोट या फिर सुप्रिम कोट का है या फिर माल दीजे जिला लेया लेकले माली कोई कार जो है हाई कोट में किया जा रहा हूँ हाई कोट की सीमा में या छेतर अदिकार में नहीं आ रहा है और उसके लिए क्या करेगा उसके ल मतलब इलावाद हाई कोड जो है जिला निया एले को कर सकता है ठीक है या फिर सुप्रीम कोड जो है उस हाई कोड को कर सकता है फिर से बता दूँ जब कोई निचली एडालत अपने अधिकार छेतर से क्या करती है अतिकरण मतलब अधिकार छेतर भी जो सीमा है उसको लांग ज आती है माल लिजिए किसी को फांसी कि सरदा सुनाई है तौinka ये वहाई निया ये सुना देता है तो उस में क्या है वो उस अधिकार आधिकार प्रस्चा आधेस चारी कर उस ब्यक्ति को उस पद पर कार करने से रोग सकता मानलेजी को जिले का अधिकार प्रेश्चा आदेश चारी कर सकता है उत्प्रेशड रेट उत्प्रेशड की अगर बात करें तो जब कोई निचली अदालत या सरकारी अधिकारी विना अधिकार के कोई ऐसा कार करता है तो नियायल है इसके समझ बिचारा धीन मामले को उसे रोक कर उत्प्रेशड क्या होता है मानली जिए कोई अधिकारी है मानली जिए मैं किसी किसी जिलेगा तो मानली जिए कोई छोटा मोटा डॉक्टर है कोई अधिकारी है मेरे नीचे का दो वो कारी जो कर रहा है तो उसको क्या करेगा उसको निचली उससे क्या कर दिया जाएगा मना कर दिया जाएगा या फिर मालने जीए कोई निचली अदालत है वो निचली अदालत या फिर सरकारी अधिकारी बिना अधिकार के वो कार करता है तो नियायल है उसके समझ बिचारा धिन मामली को क्या कर सकता है उठा के और उपरी यानि की उपर की अधिकारी को अस्तानांतरत कर देता है इसमें सात्यों बात करते हैं राज के नीत निदिसक्त्र चत्म है उन्हें तीन भागों में बांट कर पर सकते हैं तो मैंने क्या पता है निदिसक्त सिर्धानतों का बरगी कर नीत निदिसक्त्र तत्म की ब्यापक्ता को देखते हुए इन्हें कई भागों में बांटा जा सकता है कु का सब्सक्राइब तंतार की अगर बात की जवाटा है वो कुछ प्रमख अनुष्यद जो आ जाते हैं समाजबाद Sullivan पिष्यस्ता में वो आघाता है आपका अनुच्छभ अर्टीस अर्टीस खा अर्तिस घा एृतिश का बैयालिस और बेयालेस वो तिटालिस का गांधिवाstad रिचान這邊 तो कि अगर बात की जातो डिया गया है राज के नीट न्यटिसBook कि डिया गाहि नेट warto आ ली रही है तो छंव poppingiran के भौझ चार में अनुच्य च्छतिसते 51 के पतजरत किया गया है राज के नीट नीटिस dough जो की सरकारों के नाम हमारी ऐसे निर्देस हैं जो देश की सासन विवस्ता के लिए मौलिक हैं जिस तरह से हमारे मौलिक अधिकार हैं इसी तरह से राज के लिए या कहें राष्ट के जो सासन सासन करता के लिए ये क्या हैं कुछ प्रमुक मौलिक अधिकार हैं राज के नीत निर्देशक तत्वों का उद्देश से जनता के कल्याण को प्रोसाइद करने वाली सामाजी विवस्ता का निर्मार करना है नीत निर्देशक तत्वों को पिरसास्टों की आचार सेंता भी कहा जाता है यानि कि इससे क्या करना है जो कल जंता है उसके कल्याण के लिए कार करना ही नीत निर्देशक तत्तों का क्या है एक प्रमो को उद्देश से इसमें दिया गया है ये देखते हैं अनुच्छे 36 से लेकर 51 तक 16 अनिच्छों की अगर बात की जाए 16 अनिच्छों में निर्देश तक तक तो देश के सासन के मूला दिकार हैं और निश्य ही विद बनाने में इन सिध्धान्तों को लागू करना राजिका करतब होगा और करतब के बारे में कहें तो करतब जो है बादिकारी नहीं होते हैं करतब का मतलब यह होता है कि आपको माता-पिता का कहना मानना चाहिए आपके माता पिता ने आपको बड़ा कर दिया, खुख खिलाया पिलाया, अब आपका करतब ये बनता है कि आप उनकी सेबा करें, अब आप उनकी सेबा करें या न करें, तो क्या वो आपको सजा दिलवा देंगे, क्या वो आपको कूट में घसीट के जा लें, नहीं न, अब आपके लिए मावाप ने सब कुछ कर दिया, उन्हें आपको बड़ा कर दिया, तो आपका कर्तब बनता है कि उनकी सेबा करें, अब ये बात दिकारी नहीं है, करें या न करें, समझ के ऊपर है, आप समझदार हैं तो करेंगे, नहीं समझदार हैं तो नहीं करेंगे, तो आप पंधा लगा सकते हैं इसमें कुछ special discussion करने की आप सेकता नहीं है ठीक है ये सिद्धान्त किसी भी नयायले में प्रिवर्तनी नहीं है यानि कि आप अगर कोई सरकार है माली जी ए माली जी नेता जी हमारे जो नेता जी हैं जैसे कि हमारे नरंद मोदी जी जो है प्रधान मंत्र नयायले में कोट में जो है जवरजस्ती करवाएंगे नहीं न या फिर माली जी पप्पू जो है हमारा सोने से सोना आलू डालके सोना बनाने वाली मसीन की बात करता है क्या उसने मसीन कभी दी हर व्यक्ति बेराउजगार को बात तरह जार रुपे महीने देने की बात करता ह क्या उसने दी। तो यह क्या है यह कर्तव कर्दब नहीं होंगे। क्योंकि जब जो चरड़ जो होते हैं जब आप जैसे मलीजिए परधानी के चुनाब हो रहर है। प्रधानी की चड़ जो हैं two chapters fourth पहला चर्ड जो होता है जिब प्रधानी की चुनाव आने जाने की चपर प्रिचार होड़ा तो तो प्रधान जो का जो. प्रधानी के लिए खड़ा है जो या यक कि बोटर अट की अचा सब है और जैसे ही वो पिर्दानी जीत जाएगा, उसके बाद, पिर्दान के चड़ों में बोटर होगे, तो दो चड़ों जैसी होता है, तो यहां पर क्या है, कि मान लीजी पिर्दान जी जो आते हैं, और ऐसे करके आज जोड़ के आते हैं, कि दीदी, दीदी, हाँ बताईये, बो रहे कैसी वातें कर रहे हैं रोड बनवा देंगे अब उन्होंने खटिया पे दे दिया जाके उन्होंने जब खटिया पे दे दिया देने के बाद अब आ रही है इस सड़क की नेता जी हमारे मुकर गए तो क्या भईया हम कोट में जाएंगे कि यह बोट मांगने आए ते इन उसली बार दोबारा चुनाव आया अपकी बार आये उसी बोटर के पास मैं भी पहुंचा मैं भी पहुंचा मैडम जी हमको बोड देना आरे कायपे देना आपको कि हमारा चुनाव चिंद छाता है तो नए हो कि हां नए है तो चुनाव चिंद छाता है हां हमने कि हां तो हमने कहा कि आपकी रोड बनवा देंगे अरे पिछले वाल लोग को भी तो हम देके आयते बोट अच्छे से दिया था उनको और याद भी था उनसे कहा था ये रोड बनवा देना मैंने कि मैडम जी आप बेफिक करें ये हम बनवाएंगे ना आप हमको चिताई है ना ठीक है कोई ब अब तक पीछे से एक बबबा बोले आता ना जाता चनाप चिन चाता ये बनवा देंगे नोड जब पुराने वाले हमारे बहुत खासते ये बनवाएंगे तो यहां पर क्या है कि सीधा सा मतलब ये कि अगर आपने कर दिया मतलब चाहिए फिर पिरदान की बात कर लीजिए सांसत की बात कर लीजिए या फिर बिदाय की बात कर लीजिए या फिर किसी का भी कर लीजिए यानि कि आपको कोट जो है विवस नहीं कर सकती इन हमामलों की फिर से बता दूं कि इसे दान्त किसी नयायल में प्रवर्तनी ये नहीं है उसका मतलब भी है कि नयाय पालिका रा बाजनेटिक नियायक को क्या करता हो? सुनेशित करता हो. भारत को लोग कनलेयार की दिसा में क्या करता हो? अगरसर भी करता हो. अनुच्छ उन्तारिस परद क्या करने का अधिकार मिलसके इसको जानते होंगे इस तरीयो पुरुस के लिए समान क्या कर सके वो इस तरह से कार करे या फिर इस तरह से करे कि जीव को पारजन के लिए उससे क्या मिल सके मनलब सिध्धान प्राप्ट करने का अधिकार मिल सके अनुच्छिद 49 का की अगर बात किए जा 1976 में 42 में संविदान संतोधन दोरा यह जोड़ा जाता है अनुच्छ दिस्तापित किया जाता इसके अंसार निसुलक बिद्यक साहता और सभी के लिए समान नयाय की प्राप्ति करवाना राजिका करता बे गोशित कर दिया गया था यानि कि बिद्यक एबम निसुलक बिद्यक गठन के लिए ऐसे कतम उठाएगा जिससे पंचायतों की स्वायत सासन की एकाई की रूप में कारचम बनाया जासके फिर से बता दूँ अनुच्छ चालिस में राज जो है राज मतलब देश की बात हो रही है भारत देश के बारे में बात होई है राज यहां पर ग्राम पं केंदरा बीमक की कैसे होने लगे केंदरा बीमक से किस तोर जाने लगे नीचे से उपर की और बढ़े हाई आने कि नीचे पावर ज़्स आ जाए ताकि जब एक ब्यक्ति जैसे मानली Right! गाउं बहुत मजबूत हो जाएगा, सारे गाउं जब मजबूत हो जाएगे, तो एक जिला मजबूत हो जाएगा, सारे जिले मजबूत हो गए, तो फिर एक राज्जी मजबूत हो जाएगा, तो ऐसी क्या चाते हैं, कि हर एक ब्यक्ति यो एक छोटी एकाई होती है, गाउं स अपने आम में इतना सच्छम कर दिया जाए कि उन्हें किसी के सामने हांत चूड़ने की आपस्यक्ता ना पड़े। इसके अनुच्छी दुन्तालिस की अगर बात की जाए तो राज आर्थिक सामर्त विकास की सीमाओं के भीतर काम करने के लिए सिच्छा पाने और बेरुजगाड़ी बुड़ापा बीमारी और निसक्तता अन्य अर अवाब की दसाओं में लोक साहता पाने के अधिकार को पिराप्त कराने का पिरभावी उपाय करे यानि कि इसका मतलब है आर्थिक सामर्त विकास की सीमाओं के भीतर यानि कि जितना आर् रुपे तो एकांट में आएंगे तो वो दो हजार देते हैं किसी के लिए बिरद्दा बिरद्दों के लिए पैंसन बंदवा दिये कहीं कोई बिवस्ता कर दिये कहीं बीमा यूजना कर दिये तो कहीं कोई तो इस तरह से मैंने क्या बता है जितना आर्थिक सामर्त के आधर पर यानि कि आर्थिक सामर्थ के भीतर काम पाने के यानि कि लोगों को रोजगार दिया जा सके सिच्छा पाने के यानि कि लोगों को अच्छी सुच्छा दे जा सके लोगों को बेरोजगारी का जो है बेरोजगारी से दूर किया जा सके यानि उनको रोजगार दिया जा सके बुड़ापे में माली ये पैंसन की विवस्ता कराई जा सके बीमारी में उन्हें निसुल को चिकिसक जो है सुबिदाएं की प्रदान कराई जा सके ठीक है तो इस तरह की कुछ दसाओं में लोग साहिता पाने का अधिकारी बनाए जा सके अनुचित 42 में राज बिशेस्त महि मनोवांचित दसाओं तथा प्रसूती साहिता का उपवंद करे सीधा समतलब है कि महलाओं के लिए क्या करे संबंद में काम की न्याय संगत और मनोवांचित दसाओं का तथा प्रसूती साहिता का उपवंद करे यानि कि मान लीजिए कोई गरीब महला है और उसके पास क्या है वो पेट से है जब पेट से आने का वाद जब समय पूरा होता है नौ महीने का जब समय आता है तो नौ महीने के समय आने के बाद वो क्या करती है वो जाती है एक होस्टीटल में तो जाईसी वात है कि उन्हें ऐसी विवस्ता की जाए कि उन्हें आर्थिक साहता दे जाए त पासके ताकि उन्हें क्योंकि विचारी जानते हैं वो नौ महीने अब उस खुन से अपने बच्चे को सीज़ती हो उसके बाद फिर जब उनका वो पैसिक बज़े से कहीं बिचारी कहां न कर बालें घर में न कर वालें घर में क्या हो सकता है कोई डोक्टर नहीं होगी कोई द काफी कुछ पैसा मिलता है उसके अब मनो बांचित काम की मनो बांचित दसा का मतलब नयाय संगत और मनो बांचित दसाओं का क्या कर सके मैलाओं के संबंद में विवस्ता कर सके मनो बांचित का मतलब कोई महला है महला जो है काम करने जाती है तो ऐसी विवस्ता कराई जा सक ताकि उनका जो है सोसड न हो यानि कि जाएज है जैसे कि माल लीजिए कहीं पर माल लीजिए कोई मैं हूँ मेरी वीवी है मैं बहुत ज़्यादा गरी हूँ मेरे घर में नहीं है खाने को मेरी पत्नी कह रही है कि अपने को कुछ चाहिए तो मैंने का भई अभी तो नहीं हम का करके जितना लाते हैं उतने से बात नहीं बनती है तो हमारी जो मेडम है वह काम करने के लिए पढ़ी लिखी थी नहीं तो बाहर चाहती हैं कि वह चलो काम करने गई लेकिन उन्हें जो एक महां होल है न्याय संगत जो को महां होल चाहिए उन्हें माली जी आप कहीं पर माली license किसी hospital में महां जा रहुए है वहां पर क्या है toilet की व्यवस्ता नहीं है toilet की व्यवस्ता नहीं है ऐसी करके एक दीवार्सी बनी है और जब जब महलाओं खड़ी होंगी तो उनका इतना हिस्सा निकलता है इतना हिस्सा निकलता है तो उससे क्या होती है दिक्कत होती है मतलब महलाओं के लिए सारी वेवस्ता होनी चाहिए जो की वो चाहती है जैसी का अच्छी ट्वाइलेट हो कहीं पर कोई दिक्कत हो तो उनकी पूरी द चेतर में परिश्टित्र नियूंत्म मजदूरिवा सुविदा के संबंद में अपेश्चित प्रादधान करें यानि कि जो सरकार है वो ये देखे कि आस्तात के चेतर में जो कार कर रहे हैं मजदूर या फिर जो भी उन्हें पैसा मिल रहा है काम करने के बाद वो निया बिदाएं वो पूरी हो पा रही हैं उनकी के नहीं तो इन सभी का इसमें प्राबधान किया गया है नेक्स जो है अनुच्छे तितालिस का में राज उपयोक्त बिदान अत्वा अन्न किसी रीस्ते किसी उद्योग में लगे हुए उपकर्म संस्ताव अत्वा संग्ठनों के प बनाने का प्रयास करेगा अनुच्छे चवालिस की अगर बात करना राज भारत के समस्त राज छेत्र में सभी नागरिकों के लिए एक समान सिविल सहिंता का क्या करेगा बनाने का प्रयास करेगा सिविल सहिंता मतलब सब के लिए समान कानूनी अधिकार की विवस्ता करेग अनुच्छे 85 में राज इस सम्मिदान के प्रारंब से 10 वर्स की अवधी के भीतर सभी बालुकों को जो की 14 वर्स की आयू पूरी करने तक निसुलक और अनिवार सिच्छा देने के लिए उपंद करने का प्रयास करेगा यानि के आपको पता है सब सिच्छा अव्यान जो था इसी के तहती आपका जो 14 वर्स से कम के आयू है आयू को बच्चे जो है उन सभी को निसुलक सिच्छा दिलाने या निसुलक और अनिवार सिच्छा देने का उपंद करने का प्रयास करेगा अनुच्छे 86 में संभीदान संसुलक के तहत नया प्राबधान ये किया गया किया राजी सभी बालकों के लिए 6 वर्स की आयू पूरी करने तक प्रारंबिक बाले आवस्ता देखरेक और सिच्छा देने के उपंद करने का प्रयास करेगा ठीक है चलिए अनुच्छे 46 में देखते हैं राज जनता के दुरबल वर्ग दुरबल जो कमजोर वर्ग हैं जैसे कि आपके अन्सूची जातियां हो गई जन जातियों के सिच्छा और अर्थ संभधी अर्थ मतलब पैसे से संभधी थित्यों की बिसे साबधानी से अभी ब्रद्धी यानि कि मान लीजिए कोई दलित है दलित तो मतलब एक राजनेतिक मुद्ध के अलावा और कुछ नहीं है क्योंकि दलित जो है कुछ नहीं होता है दलित हर वो ब्यक्ति होता है जासे दलित बनाया जाता है लेकिन जासे दलित कोई नहीं होता है हर वो ब्यक्ति जो पैसे से कमजूर है उसको दलित बोला जाता है दवा पिचड़ा उसको बोला जाता है तो दलित सब्द कुछ नहीं होता है यहाँ पिर जंजातियों अनसूची जाती है और जंजातियों के बारे बात हो रही है माल लीजिए कोई दवा पिचड़ा बर्ग है तो उनके लिए सरकार क्या करेगी अच्छी सिस्था की विवस्ता करेगी और संब्धनी कुछ पैसे से अगर मदद हो सके तो वो मदद की विवस्ता करेगी ताकि वो क्या कर सके अपने आपका विकास कर सके क्यों कि माल लीजिए मैं गरीब हूँ तो मेरा बेटा अगर नहीं पढ़ पाता है तो आने वाली समय में उसका पीडी भी यानि कि वो लोड फेर की तब उसकी साधी करा देंगे तो वो भी अनपढ़ होगा तो उसकी पीडी भी गरीवी में कट जाईगी तो वहाँ पर क्या है सिच्छा संबंदित अर संबंदी जो संबंदी जो हित हैं उनमें साभधानी बेके साथ क्या करेगी अब विरद्दि करेगी ठीक है सामाथिक अन्याव सभी प्रकार के सोसड़ से उनकी रक्षा करेगी अनुच्छे 47 की अगर बात की जाए तो राज नाग्रिक के पोसड इस्तर बं शीवन इस्तर की विरद्दी के लिए लोग स्वास्ते औ और सदियां निर्मार नसामुक्ति के संबंद में प्रापधान भी करेगा यानि कि नसामुक्ति और सदियां और सदियां और सदिय निर्मार यानि दवाईयों का निर्मार करेगा लोग स्वास्ता यानि कि सवी के लिए निसुलकस जो है आपका दवा बगेरा का बित्रड करे जो भी कोई बीमारी है उसका एलाज कराने के परस्ता करेगा नसा मुक्ती के संब्ध में पराब धन करेगा जैसे कि माली जी जी जो सरकार हें उसने क्या कर दिया था आके डारू को बंद करा दिया था दारू अब करका कभता भी है तो ब्यार की क्या है नसा मुक्ति के संब्दें प्राद्धन करेगी जैसे कि माली यह मैं हूं मैं मजदूरी करने जाता हूं तेड़ सो नहीं तो अब तो ज्यादा हो गया साड़े तीन सो रुपया मुझको मिलता है घर पे आया मैंने दो सुरुपय का पहु तो खाली यह बच्चे 50 रुपय, 50 रुपय पूरे दिन काम कर गया है और 50 रुपय में क्या घर चल जाएगा उसके मेरे दो बच्चे हैं तो ऐसे क्या है नसा मुक्ति ताकि जो गरीब है वो और गरीब आने की इस्तिति में नहीं क्योंकि अगर वो पढ़े चीन सो रुपय एक लब किलास जो उसकी बनी रहेगी ताकि थोड़ा सा उसना क्योंकि आप मालीजिए उन्होंने क्या किया जो सब की दारु पी ली अब बच्चे जो है बीमार हैं पढ़ाई होनी पारी असिच्छा है गरीबी है बेरोजगारी तो एक तरसे मानी सकते हैं क्योंकि पैसी ज संगठन अनुच्य अड़तालिस कार राजी छेत्र के परियावड की संड़क्षण या परियावड का संड़क्षा उसमें सुधार करने का और बन तथा बन जीवों की रच्छा करने का प्रियास करेगा ठीक है उसके बाद अनुच्य नुनिंचास की बात कहने है राज ये ग्यावन की अगर बात की जाए तो अनुच ये उस्टान हैं इस्थान है जैसी कुछ अनुच्य पता, राज ये लोग सेवावड करेगा की राज जिवों की राज ये परियास करेगा यानि कि अंतराष्टी सांती और सुरक्षा के लिए अविरद्धी यानि कि सुरक्षा को बढ़ाना और अंतराष्टी सांती बनी रहे आसपास के इस तरह से लोगों से जैसे पाकिस्तान से बहुत ज्यादा प्रेम करेगा भूटान से बहुत ज्यादा स्री रंकास ताकी जो ह आंतराष्टी ये सांती पनी रहे नेक्स एते हैं भारत के संदर में राज के नीत निदेशत तत्तो का महत्त देख लेते हैं इन प्रातधानों के माध्यम से समाज के कमजूर बर्गों के लिए राजनेतिक आर्थिक्रम सामाजिक न्याय को स्रक्षित किया जा सकता है ये कानी रूप से नहीं की रहे कमजूर बर्गों के कacji कोई कदम उठाए वह उठाती है तो साई और ayr उठाती है तो साई कानूनी रूप से नहीं जोटाती है तो आप उसके केस नहीं कर सकते हैं ये प्राज़ान अंतर राश्ठी सांति बस उरक्षा को बढ़ावा देने म राष्ट की भूमे का भी सुनक्षित करते हैं ठीक है नीत निजितक तत्वों के अंतरगर तिन्रबित बिभिन अधिनियम देख लेते हैं कुछ ऐसे तत्व जर्ण जिर नीजितक तत्व के काड़ कुछ ऐसे अधिनियम जिनका बनाया गया जिनको मातरत लाव अधिनियम 1961 में अनुच्यद 42 के प्रवाब के काड़ अनुच्यद 42 में क्या है आपको नीचे कमेंट वॉक्स में बताना है 86 में संभिदान संसुदन 2002 द्वारा अनुच्यद 21 का जोड़कर सिच्छा को मौलिक अधिकार के रूप में इस्थापित करना अनुच्यद 45 का प्रवाब था पर्यावण बननीजीब संद्वच्छड अधिनियम 1972 अनुच्यद 48 का प्रवाब था अनुच्यद 48 का में क्या था आपको बताना है जंड प्रक्रिया संधा 1973 बनाये गया लोग सेवाओं में कारेपालिका से नयापालिका का प्रथकर अनुच्यद 50 का प्रवाब था योजना आयो की स्थापना की गई थी अनुच्यद 38 का प्रवाब था ठीक है महत्मा गांधी राष्टी ग्राम रोजिगार गारंटी अधिनियम 2005 अनुच्यद 41 का प्रवाब था क्या था अनुच्यद 41 में आपको पताना है चलिए निउन्तम मजदूरी अधिनियम 1948 अनुच्यद 49 का प्रवाब था ठीक है चलिए चलिए साथ योँ बात करते हैं fundamental duties मूल करतब्यों के बारे में ठीक है आईए समझते हैं मूल करतब्य क्या है जिस तरह से राज्ट के नीत निजिस तब तो किसी राष्ट के या पर सासन के लिए मूल करतब्य थे इसी तरह से हमारे लिए हम भारत के लोगों के लिए मूल करतब्य यानि fundamental duties है ठीक है मूल करतब्य पे पहले सम्झतान में नहीं थे इस्क्रिक दस मूल करतब्या का समावेश किया गया था ठीक है जब संबिधान का संबीस जनुनू जनुनिंतैंश्ञ पे पचात में जिब संब्यान में लागू होता है तब आपके तो आपकी मूल कारतब्य नहीं थे बरतमानों अनुच्छित इक्यावन का के अंतरगत मौलिक कर्तब्यों की संक्या जो है ग्यार है जो की यहाँ पर सबसे पहला देख लिए से संभिधान का पालन करें उसके आदर्सों संस्थाओं राष्ट दोज और राष्ट गान का भी आदर करना चाहिए सबसे पहला कर्तब क्या है संभिधान का पालन करें उसके आदर्सों का यानि कि जो संभिधान में फिरमों जो आदर्स हैं आदर्स का मतलब जिनके द्वारा लिखा गया था जिनके द्वारा उसमें यूगदान था वो इनके आदर्स हो गए संस्थां जैसे कि कोछ संबिदानिक संस्थां उनका सम्मान करना चाहिए राष्ट दज्का यानि कि जो हमारा जंडा है उसका सम्मान करना चाहिए राष्ट गान जन गण मन अधिनायक जो है हमारा राष्ट गान है उसका क्या करना चाहिए सम्मान करना चाहिए कर्तब है बादिकारी नहीं है ये कानून के द्वारा जबर्जस्ती भी नहीं धोपा जा सकता तो कर्तब जो है अपने स्वेच्छा से कर सकते हैं किसी की जोर जबर्जस्ती नहीं है ठीक है आप सम्मान करें न करें अपमान करने का आपको अधिकार नहीं है सीधा था मतलब यह है कि आपको माता पिता ने बड़ा लिखा कर बड़ा कर दिया उसके बाद जवाब बड़े हुए तो आपका भी हक मनता है कि आप उनके लिए कुछ करें लेकिन अब आप बारी आती है आपकी तो आप मुकर जाते हैं कोई फरक नहीं वड़ता इससे लेकिन आप तो समझदार हैं कहीं से भी थोड़ी बुद्धी है आप अन्मिखाते हैं समझदार होंगे तो करेंगे दूसरा देखते हैं सुतंता के लिए हमारे राष्ट या अंदलों को प्रेरित करने वाले उच्छा दर्सों को विर्दय में संजुई रखें और उनका पालन करें जैसे के हमारे निताजी सुवास्चंद बोस पंडित जबारला लेनो भगस सिंग महत्मा गांदी निताजी सुवास्चंद बोस अबुलकलाम आजाद और बहुत से ऐसे जिनोंने सुतंता संगर्स के दोरान या राष्ट या अंदलन के दोरान अपनी क्या दी आहुती दी प्रावणों की या फिर उसमें सयो किया तो उनको हिर्दय में संजुई रखें यानि कि यहां पर रखें और मन में एकदम उनके लिए आदर सम्मान का भाव रखें और उनसे बत्ति भी ना दें यानि कि उनसे प्रेम करें न करें तो कोई फरक भी नहीं पड़ता लेकिन उनकी बेचिती भी ना करें तीसरा देखते हैं भारत को प्रवता भारत की प्रवता एकता अकंडता की रच्छा करें और उसे अच मतलब इससे क्या है कि आपस में प्रेम भाव रखें ताकि जो है समाज तूट नपाए गाउं तूट नपाए जिला तूट नपाए राज तूट नपाए देश तूट नपाए और ये सब क्या हो सके है भारत की अखंडता अच्छुन्य बनी रहे ठीक है देश की रच्छा कर तो इमाली चिर्कटिस्थान जो है आप पर कलती से हमला करते हैं पहले हुची इतनी वकात नहीं करते हैं कोई देश है जो हमला कर देता है मान लीजिए तो आप क्या है देश की रच्छा करें और आवहान करने पर यानि कि बुलाई जाने पर क्योंकि देश के खातिर कौन पाजी से जरूरत नहीं है कभी-कभी जो सुचू है कहते हैं हिम्मत बता लाही नहीं कभी-कभी दिखाई वी जाती है आपके अंदर हिम्मत कितनी है तो वो दिख जाएगी आपको Bernard बतायते रहेंगे, हम तोप से उड़ा देंगे, ये कर देंगे, ये कर देंगे, बो कर देंगे, मतलब आता न जाता और चुनाफ चीन चाता वाली feeling है, कि आपको आता जाता कुछ नहीं, हिम्मत वग्यरा कुछ नहीं, खामी खाम में छोड़े जा रहे हैं, तो यहां पर क्या जब आपको कार करने की बारी आई, तो आप अम्मो कर जाएं, बस यह है, कि आप नहीं भी जाएंगे, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, नहीं भी जाएंगे, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर जाते हैं, तो अच्छी बात होती है, चलिए, चलिए पांच मां देखते हैं भारत की सभी लोगों में समर्सता समर्स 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 का मतलब होता है समर्स समर्स जो होता है हमेशा एक सा रहना यानि कि एकदम बदल ला जाना आप किसी से प्रेम करते हैं माली जी हिंदूों से प्रेम करते हैं मुसलमान हैं तो यह नहीं कि आज कल कोई बात हो ग तो भारत की सभी लोगों में समर्ष्था और समान भ्रांतत्त्य की भावना का निर्माण करें जो धर्म, भासा और प्रदेश, बर्ग सभी बेदवाओं से क्या हो परे हो ऐसी प्रथाओं का त्याक करें जो इस्तुरियों के समान के विर्ड यानि कि किस तरह की बेदवाओं स बहुत कम लोग ऐसा कर पाते हैं मैं तो वहिया करता हूं मैं प्रेम सबसे करता हूं बहसा की बात करने हैं तो हिंदी बोलता है तमिल बोलता है तेलगु बोलता है उड़िया बोजपुरी बोलता है तो बहसा के आधार पर हम हो पड़े हो प्रदेश की बात करें उत्तर प्रदेश का वाई है यूपी वाला बोलते हैं बियार का है अरे तुसाला बिहारी लगता है सकल से बिहारी इस तरह से नहीं मतलब आप क्या है एक बैदवा हो गया ना कि नहीं यार ऐसी कैसी बात कर दी बिहारी क्या मतलब बिहार का रहने वाला बिहार का रहने वाले का मतलब है कि वो अपनी महनस से अपनी पहचान बनाता है वो आप से ज़्यादा काम करके और काम करने को बाद आप से ज़्यादा कमाता है जैसे कि आपका गुजरात वाला छेतर था आपका महराष्ट वाला छेतर था वहाँ पर इनके मिल जाती है वह अपना पूर अस्वर गोसेड के फिर पूचते हैं लोहम आ गए ठीक है तो समझ पा रहा है ना तो यहां पर प्रदेश या बर्ग के आधार पर सभी तरह के भेदवाओं से क्या हुई यह परेयों आपने समर्शता का भाब और समान ब्रहांतत वियानी की फ्र हमी आती हो ठीक है हमारी सामाजे संस्कृति की गौरपसाली परंपरा का में तो समझें और उसको परिरच्छड करें जैसे कि माल लिजिए कि हमारा धर्म अलग है और संस्कृति अलग है भारत एक संस्कृतिक देश है संस्कृतिक का मतलब यह है कि उसमें हिंदू भी है मु जाते हैं ये हमारी संस्कृती है सब को मिला मिलू के भारत का निमार होता है न कि हिंदू से होता है न मुसलमान से होता है ये और सच्चाई भी कभी कभी आ जाती है कि गदार जो है वो कभी नहीं चूकते हैं मत चूको चाहान तो ऐसी गदार जो है कभी चूकता नहीं है लेक समझे मह्त करें जैसे माली जीए बगल में जो है एद हैं तो वह हमारी कभसे चलिहा रही है कभसे आगारा ए हमारी दीवाली यह तो कभसे चली आ चाहिए आपका क्रिस्मिस जो आ रही है वो मन रही है तो उसमें भी हमें मूँ टेड़ा मिड़ा नहीं करना चाहिए मतलब सब को कहें मतलब अगर इद आती है तो इद आने के बाद हम कुछ हिंदू जो लोग होते हैं इद में क्या करते हैं इद मुबारक बोलते हैं लेकिन उदर से जवाबी कारवाई नहीं होती है, जब दिवाली आती है, तो हम मूँ ताकते रहते हैं, इसलिए कि भहिया, हिंदूओं को देना हराम हैं, लेकिन हिंदूओं के पास कोई ऐसा गिरंत नहीं है, जिसमें ये लिखा हो, कि मुसलमानों या ईसाई, या फिर माली ये, किस अनिधरम में जाके हम उन्हें बदाई दें, तो हराम हो, इस तरह से कहीं नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के में लिखा है, तो हम इस तरह की जो भेदवाव हैं, इससे दूर अटें, और ऐसी गौरब साली परमपराओं को समझें, और उसके महत्व को समझें, कि इस तरह की पाईयों को, अपने मित्रों को, अपने दोस्तों को, चाहे को हिंदू हो, मुसलमान हो, हम मौका नहीं छोड़ते हैं, उनको पेडाम करने का, उनको सलाम करने का, लेकिन उदर से जब जब जबावी कारिवाई ना आए, तो अंदर से बुरा लगता है, ठीक है? चिया लिए प्राक्रतिक पर्यावड की जिसके अंतरगत बन, जील, नदी, अन जीव हैं, रच्छा करें, उनका संबर्धन करें, तता प्राणी मात्र के प्रती जो है, दयाभाव रखें, यानि कि प्राक्रतिक पर्यावड हैं, उसको क्या करें? उसमें क्या करें? उसमें, उसका रचड करें, जिसे बन हैं, मतलब जंगल हैं, तो उनको फरजी में न काटें, खामी खामी मस्ती के लिए आग न लगाएं, कोई जील है, उसके पानी को दूसरी तरह करें, कि उसी महीं जा रहा है, सुबह सुबह आया, मौसम जूम के, जूम के आया, कि मतलब पेट जो है, नदी हैं, उनमें रहने वाले जीव हैं, क्योंकि भाईया, आप जो नदी तालाव है, वो किसी न किसी का तो घर है, वो जो जो जली जीव है, उनका तो घर है, तो उसको दूसरी तना करें, उसका संबर्धन करें, और नहीं संबर्धन कर पा रहें, तो कम से कम उसमें हागे समझ पारे, मतलब आप अप संबर्दन नहीं कर पारे हैं, तो उसमें क्या न करें, उसमें बिगाणें भी ना, आटमा देखते हैं, बैग्यानिक देश्ट्चिकोर्ण, मानववाद और ग्याना, और जन्ट था सुधार की बावना का बिकास करें, बैग्यानिक देश्ट कोण होता है कि मानव की अच्छाईयों को उसकी जो खुसियां है किस में खुस रहता है किस से नहीं रहता है इस तरह का जो सुधार है उसकी भावना का विकास करें ठीक है नौब अब आधेके सार्जुनिक संपत्ति को स्रक्षित रखें हिंसा से दूर रहें अब मान लीजिए आपको पिरदर्सम करना है आपका अनुछित क्या आपका जो संबिदान है वो आपको ग्रोध करने का अधिकार देता है सांती पूर बिना अतियार के ग्रोध करिए अब ये तो नहीं है कि भाईया आप दंगा कर देंगे लोगो पिरोध कर रहें तो किसी की बिटिया उठा ली माल लीजिए या फिर माल लीजिए कोई और गटना कर दी, आप बसों में हाग लगा दी, आप कुछ कर दी या कुछ कर दी या कुछ कर दिया कि इस तरह की गढटना आप नौर, ये करता bile है ठीक है चलिए ब्यक्तिगत और सामुई गत्विदियों के सभी छेत्रों में उतकर्स की और बढ़ने का सतत प्रयास करें जिससे राष्ट निरंतर बढ़ते वे प्रयत्नों और उपलब्दी की नई मुचाहियों को छूच सके यानि कि इसमें सीधा से मतलब है ब्यक्तिगत य करें यानि कि हमिसा अपने अंदर ब्रद्धी करें अपना बिकास करने का क्या करना सतत प्रयास करें जिससे राष्ट जो है निरंतर बढ़ते वे प्रयत्नों और पलब्दियों को नई उचाहियों को छूप लें सीधा से मतलब है ब्यक्तिगत यानि कि अपना स्वेम का अपने जो छेत्र का करें, अपने साथियों का करेंगे, स्वयम का करेंगे, तो क्या है, आप करेंगे, फिर बो भी लोग करेंगे, ऐसे करके क्या होगा, सभी का विकास होता जाएगा, जब सभी का विकास होगा, तो भारत देश का विकास होगा, एक गाउं का विकास हो जाए तो पूरे भारत देश का विकास हो जाएगा इससे क्या होगा भार्त जो है नई उंचाईयों को चूलेगा ठीक है चलिए यदि माता पिता या संद्चक है यदि माता पिता ये संद्चक है तो छे बरसे 14 बरस तक की आई उबाले सभी यह था इस्टिति बाला के आप प्रति पाल लेके लिए सिच्छा के अफसर प्रदान करें संविधान के चाची में संविधान संसोदन दोजार दो की धारा चार अनुची सूचना की तारीक से ये अताय स्थापित किया गयता है यानि की अनुच चाची में संसोदन द्वारा ग्यारमा आपका क्या जोड़ा गया था माता पिता हो चाचा होता हो उनकी क्या करें उनके सिच्छा के अफसर प्रिदान करें ये एक आपका duty है fundamental ठीक है चलिए साथ यो बात करते हैं एक most important topic चिसमें हम लोग बात करेंगे नयाई पालिका, बिधायका और कारपालिका वारे में भारती सम्मीदान में कुछ प्राबदान किये गएं यानी के जूडिसिरी या कहें जूडिसियो सिस्टम के बारे में बिधाय का यानी की legislator के वारे में इसमें खिचड़ी बहुत भेंकरवाली पकी होई है तो इसको मैं आज इस तरह से आपको बता दूगा कि जीवन में आप कभी भी नहीं बोल पाएंगे कि जो आखिर judiciary होता है वो किस तरह से कान करता है legislature होता है किस तरह से कार करता है executive जो होता है किस तरह से कार करता है किस तरह से ये दोनों जो हैं एक दूसरे के लिए किस तरह से कार करते हैं यानि कि इसका कार क्या होता है इसका कार क्या होता है ठीक है तो कानून कौन बनाता है उसका क्रियांबाइन कौन करता है कानून बनने के बाद उस कानून का मतलब करता कानून होता है मतलब उसका संद् संविधान का संदर्चा कौन होता है तो इस तरह से बहुत सारी टॉपिक जो होगे हम इसमें किलियर करेंगे तो आईए नजर डालते हैं आपका नियाय पालिका, कारिपालिका और बिधायका के बारे में तो यहां पर एक नजर डाल देते हैं जो हमारा संविधान है संविधा जो आता है कारिपालिका, तीसरा जो आता है नयाय पालिका, ठीक है? नयाय पालिका का सबसे सर्वोच सिखर जो होता है या का सबसे प्रमुक जो होते हैं बो होते हैं C.J.I. यानि Chief Justice of India यानि की भारत के मुख्य नयाय आदिश, जो कि आपका उच्छितम नयाय ले के मुख् पचारिक होते हैं बास्विक सकती किसके पाथ होती है कारिपालिका कि उसके बारे में भी चर्चा करेंगे विधायका आखिर विधायका जिसको हम संसद के नाम से भी जानते हैं विधायक काज होते हैं विधायका के तीन अंग होते हैं या संसद के तीन अंग होते हैं लोकसभ हम देखते हैं संगी की कारिपालिका जबारे में अभी केबल बेस बनाएंगे फिर हम संगी की कारिपालिका अलग से देखेंगे एक लंबा टॉपिक है बहुत ज्यादा और खिटडी बहुत भहिंकर पार की येस में लेकिन आज इस तरह से आख समझाएंगे कि जीबन बें भूलेंगे नहीं तो संग की कारिपालिका क्या है तो कारिपालिका यानि की सरकार का वह अंग होता है जो बिधाय का या कर बिवास्थाविका या कर संसद द्वारा बनाए गए या कर स्वीक्रित नीतियों और कानूनों को लागू करने के साथ ही प्रसासन का कार भी करता है कौन फिर से बता दूँ कि executive जो होता है executive का कार क्या होता है executive जो होता है जिसका कारपालिका कहते हैं माल लीजिए कारपालिका है कारपालिका कार यह है कि जो यह संसद है संसद द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं संसद द्वारा जो कानून बनाए जाते हैं उनका क्रियाम ब लेचर के द्वारा बनाए गए कानून बनाए गए नीतियों को क्या करना है इस कार पालिका का कारिया मैन या फिर मूर्त रूप देना किस तरह से माल लीजिए कि जो संसद है संसद ने एक बिलपास किया CAA बिलपास किया कि सिटीजन यानि कि नागरिक्ता संसोदन अधनियम तो इसको क्या किया इसको किया किस के द्वारा बनाए गया आपका बनाए गया लेजिस लेचर के द्वारा लेजिस लेचर यानि की बिधाय का या संसद के द्वारा बनाए गया तो संसद की द्वारा बनाने के बादब किरिया मैन कौन करेगा किरिया मैन करने का कार संसद सं में लोते हैं इसमें क्या होता है इसमें कानूनों को लागू करने के लिए साथ क्या होता है पूरा पिरसासनिक ढाचा काम करता है पिरसासनिक ढाचे में कौन आ जाता है कारपालिका में माली जीए किसी जिले का डी एम होता है पुलिस पिरसासन होता है ये काई में आ जाता है अरब इसे कार पाल का के अंतरगति आता है, ये सब लोग क्या होते हैं, तो इस सारे गने कई हो चुरू satisf कम देने के लिए कर बाद कि पहल जैने के कार पुर्व उसके हो जाती है, आपका सारा system पर कosis का हो गया, आपका कार पाल का हो गया, पिर से समझाते है। माली जी जो था लागू हुआ, लागू होने के बाद इसका क्रियाम बहने या कहें, इसका मूर्थ रूप देने के लिए कार पालिका जो अपने कार में लग जाती है, कार में लग जाती है, उसके बाद कार में लगने के बाद इस्तथी ये कैसी आती है, कि लोग जो जाते हैं और पहुंचते हैं C.A.R.Co.ra price है या कहें जो Supreme Court या उचितम नैयल है वो क्या है जुडियिस्री या नियाई पालिका के बारे बात करें तो हम नियाई पालिका की तरफ गई तो नियाई पालिका ने क्या किया देखा कि संद्विधान में एक अनुच्छध है उसमें क्या किया गया है एक संसोधन किया गया है तो उसमें देखा उन्होंने देखा यारी तो गैर कानून नहीं लग रहा है यानि कि कुछ ऐसे अनुच्छत है यानि कि अनुच्छत चौदा का क्या हो रहा था अनन हो रहा था तो उस संविधान संसोधन को क्या कर दिया गया असंविध सम्भीधान का संद्चत करना या देखरे करना आपका इसका कारarti होता है किसका तो यहां पर क्या हुआ कि लेजिस्टलेचर या कहें कार्पालिका के लिए क्या कार्पालिका क्या नी मतलब सम्भीधान संद्धान में संसोतर Debacy या फिर मान लिए कोई नीती बनाई या फिर कोई कानून बनाया उसको लागू करने का कार किसको सौंप दिया जाता है कि सौंप क्या दिया जाता है इसका एक्सी क्यूटिव का कारूता है आईए के लिए करते हैं तो मैंने क्या बताया कि कार पालिका एक्सी क्यूटिव सरका का वह अंग होता है जो बिधाईका या के बैवस्ताफिका या संसद्वारा बनाई गई नीतियों और कानून को लागों करने के साथ पूरे पिर्षासन का कार भी करता है पिर्षासन मतलब जैसे के डीम है एस डीम है या फिर देश के किसी राज इस्तर की बात करें जिले इस् आरका में केवल राष्टपती पिरदान मंत्री या फिर मंत्री सामिल नहीं होते बलकि इसमें पूरा प्रसासने के धाचा पूरा सामिल हो जाता है यानि कि इसमें क्या होता है पूरा का पूरा धाचा सामिल हो जाता है किसमें आपका एक्जीक्विटिम में किसमें एक्जीक् होता है वो भी इसमें क्या होता है सामिल किया जाता है सरकार के प्रधान तथा उनके मंतरियों को राजनेतिक कारिपालिका कहते हैं यही सरकार की सभी नीतियों के जिम्मेदार होते हैं जबकि जो व्यक्ति प्रतिदिन के प्रसासन के लिए उत्तरदाई होते हैं उन्हें इस् है कभी हमारी कब उसकी सरकार तो इसमें क्या है आते जाते रहते हैं सरकार का प्रदान कौन हो चाता जैसे लिए नेरेंद्ट मोदी जी की सरकार हैं तो सरकार के पूर्दान हो गये और उनके मंत्री जो क्या होगे राजनेति कारफालिका कहलेंगे वहीं जो दिन प्रतिदन के यान City ब्रतिक के प्रसासन के उलिया उत्रता उन्हें स्थाई कारफालिका कहते हैं भारती संगी कारफालिका में राष्ट्रपती उपराष्ट्रपती प्रधान मंत्री मंत्री परसर तथा महान्यावाद्य को सामिल किया जाता फिर से बता दूं कि भारती कारिपालिका में या फिर भारती एक्जीक्यूट में या फिर संगी कारिपालिका में आपका कौन-कौन सामिल होता है राष्ट्रपत प्राइम मिनिस्टर रियानी की प्रधान मंत्री कांसिल और मिनिस्टर रियानी की प्रधान मंत्री की याकर मंत्री परसंद अटमी जन्रल ओफ इंडिया यानी की भारत के महा नियावादी इसमें सामिल होते हैं के लिए हुआ तो मैं फिर से बता दूँ कि संग की कार पालिका का कार क्या होता है संग की कारपाल का कार जो होता है वो जो बिधायका होती है या जो संसद होती है उसके द्वारा बनाई गई नीतियों और उन नीतियों और कानूनों का क्या करना होता है किरियांबहन करना होता है किसका आपका किसका कानून होता है एकसी उक्लिटिव या कार पालिका कारे होता है तो कार पालिका, न्याय पालिका और विधायका को समझ पा रहा है ना तो विधायका का कार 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 कानून बनाना, कार पालिका का कानूनों का निर्भेंद करना या फिर उनका किरियाम्वेंद करना और जो कानून बनाए है उसको कौन करेगा उसको कौ बिदाइका कानून के द्वारा बनाएगे कानून और नीतियों का किरियांवाइन करना या उनको लागो करने का कार आपका कार पालिका का होता है तो भारती की संगी कारिपालिका में आपके राश्ट्रपती प्राइम बैस प्रेसिडेंट राश्टपती उपराश्टपती पर्दान मंत्री मंत्री परसद और एटर्नी जनर्ल लियानी की आपके भारत के महान महान नियाइबादी इसमें सामिल किये जाते हैं ठीक है अनुच्छे 73 के इंसार संगे की कारिपालिका सक्ती का विस्तार उन विस्यों तक होगा जिनके संबंद में संसद कानून बना सकती है यानि की कानून अधिकार कहा तक होगा उन तक होगा उन विस्यों तक होगा जिसके संबंद में संसद जो है कानून यानि की बिदाय का जो है कानून बना सकत और बिधायका क्या होती है फिर हम नयाय पालिका को अलग समझेंगे बिधायका को अलग और कारपालिका को अलग बिधायका को समझ लेते हैं के इंदरी ये विवस्तापिका या संसद या लेजिसलेचर ठीक कहीं पर भी कुछ भी आपको देखने को मिल ला है तो आप समझ जा है और इस विवस्ता में बिधायका तथा कारपालिका का क्या मिलता है सुन्दर हमें मेल दिखाई फड़ता है यानि कि मैंने क्या बताया संसद्य सासर विवस्ता को चुना है जिसमें कारपालिका तथा बिधायका इस विवस्ता में कारपालिका तथा बिधायका क्या मिलता है आपको सुन्दर मिल देखने को मलता था सीधा सा मतलब संसद कानून बनाएगी और आपका जो विधार कारपाल का होगी उन कानून का या उन नीतियों का क्या करेगी क्रियान बयन या कहें उनको मूर्थ रूप देगी तो भारती सम्मिधान के तहत केंदरी विवस्तापिका को क्या कहा जाता है संसद कहा जाता है और इस संसद को दुशदनात्मक से दांत के आदार पर गठित किया गया है फिर से बता दूँ केंदरी विवस्तापिका को क्या कहा जाता है केंदरी या कहें जो केंदरी विवस्ता पिएएएटापपिका को या अखिर हैं विदाइखा को क्या कहा जाता है संसद कहा जाता है और भारती संसद को डूशतिनात्मक रूप से गटित किया गया doll निम सदन के आधार पर यानि कि उच्छी सदन जो है क्या है राज सभा होती है यानि कि यहाँ पर हम देखें लेजिसलेचर के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा क्या है उच्छ सदन संसद के किसी भी सदन का क्या नहीं होता है सदस नहीं होता है कौन आपके राजपती ना तो राज सभा का सदस होता है ना ही लोग सभा का सदस होता है उसके बाद भी मैंने क्या बताया कि आप सभी लोगों यह पता है कि राजपती किसी भी सदन का क्या नहीं होता है सदस नही वह किसी भी सदन में बैठता है ना तो वो लोग सवा में जाकर बैठता है और नहीं वह काइम बैठता है नहीं वो काइम बैठता है राज सवा में बैठता है लेकिन फिर भी राष्ट पती संसद का क्या माना जाता है अविन अंग माना जाता है क्योंकि संसद के दोदों सदन में पारत विदेयक तब तक कानून नहीं बन सकते जब तक जो राष्टफती जो है महा महीं जो हमारे जो प्रमुक माना जाता है औपचारिक रूप से वो केस होई माना जाता है राष्टफती को लेकिन बास्ति प्रमुक कौन माना जाता है बास्ति प्रमुक जो है वो किसको माना जाता है बास्ति प्रमुक मंत्री प्रधान मंत्री और उनकी मंत्री परसद को माना जाता है कि सि इदा समतलब किस की सला पर कर तो बास्तिविक का बॉस कौन हो गया यानि कि real рок जो है आई इं अम दबॉस कौन हो गया तो ब्रेधान मंत्री ओरकर मंत्री परस्थ उसके बाँस्तिविक कौन हो करता धरता हो गए तो मतलब कारपालका का प्रमुख क्योंसे माना जाता है तो राश्ठपति को माना जाता है संभिधान में लिखा हुआ है ठिक समझ गा ना चलिए एक दिखते हैं चलिए बात करते हैं principle of separation of power in India division of power in India या करे भारत में सक्ति का प्रथक करण ठीक है हमारा संभिधान जो है हमारा संभिधान इस बात का तो कहीं पर भी यह नहीं लिखा है कि इनकी जो सक्तिया है उनका बटबारा कर दिया गया और वो एक दूसरे से मिल नहीं करेंगी ऐसा नही है तो भारती संभिधान आपको तीन भागों में बाड़ता है जैसे कि विधाय का कारपालिका और न्यायपालिका न्यायपालिका का प्रमकाप का CJI Chief Justice of India या करे उच्च न्याय उच्चितम न्यायले निस सुप्रीम कोर्ट इसका सबसे उच इस तर पर होता है यहां पर रा Division of Power India यह हम कह सकते हैं भारत में सक्ति का प्रधकरण हलका सा base बना लेंगे इसमें ज्यादा को जानना नहीं है ठीक है तो मैंने आपको बताया था कि तीन तरह से यहां पर देख सकते हैं Judiciary, Executive और Legislature तो भारत में संभिधानिक सर्वोच्च का सक्ति के प्रधकरण को क्या करत चाहिए पिर प्रधान मंत्रियों कोई भी हो संभिधान से ऊपर कोई भी नहीं है कोई भी कहता है कि आई एम दा बॉस तो वो नकली वाला बॉस है बास्तिविक बॉस कौन है भारतिय संभिधान या Indian Constitution क्या है बॉस है तो भारत के संभिधान में प्रताच रूप से सक्ति के प्रताच कड की बात नहीं है लेकिन संभिधान के ऐसे बिविन अनुच्छे तता नयायले की ब्याक्या उधारा सक्ति का क्या मिलता है प्रताच कड हमें भारत में देखने को मिल जाता है यानि कि भारत के संभिधान में प्रताच रूप से सक्ति का प्रताच कड यानि की सक सम्झान में इस पर रूप से लिखा देखने को मिल जाता है कि संसद में सभी विशयों पर क्या की जा सकती है संसद में किस पर सभी विश्यों पर देश के किसी विश्य पर जाके चर्चा की जा सकती है लेकिन भारत में जो निया अधीस के कर्तब और निर्वान है उनके बारे में या कहें जो उनमें निर्वान में किये गए आचड की चर्चा संसद तथा बिधायका में नहीं की जा सकत या कहें संसद या फिर बिधायका में नहीं कि जा सकती फिर से बता दूं क्या मैंने बताय इसों पर लेकिन नयाय पालिका कrypti He 他 Lekt उसमें किया गए कार और निरुवान में जो किया गए कार उन पर चर्चा नहीं की जा सकती जैसे माल लीजिए कि आपका अनुच्छद माल लीजिए कोई अबारत देश में आपका संसथ क्या करती है कोई कानून जो है बनाती है उसे सुप्रीम कोट यानि की सरवोच नियाले उसको अटा जेती है लेकिन उसपर क्या नहीं कर सकती वो चाल चाल भी सब्सें के कर दिया तो कर दिया सुप्रीम कोड को लगा कि यह कानून जो है क्या है कानून क्या है कि असामिधानिक हैं और किसी भी अनुष्ण को क्या करता है उसकी उसका उलंगन करता है मान लीजिए आपका अनुछे चोधे का उलंगन करता है उसके मूल अधिकार है उनका उलंगन कर रहा है तो आपका क्या होगा ये उन्होंने कर दिया ऐसी मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट में कोई वो दिया गया फैसला सुनाया गया तो उस इस बात का भी अधिकार दिया गया, कि अब मानना का अधिकार दिया गया, अब मानना पर डंड देने का भी अधिकार दिया गया, तो यहां से क्या दिखता है, कि सक्ति का प्रथकड़ हमें देखने को मिले जाता है, ठीक है, इतनी जानकारी का भी है, क्योंकि हमने सोचा सक्त में कितने अंग होते हैं तीन अंग होते हैं राजसभा लोकसभा और राष्टफती ठीक है अधिक्तम संधस्यों की संक्या की बात करें तो 250 के बारे में प्राब्धन किया गया है जिसमें बारे मनुनित होंगे कलास संस्कृति या फिर किसी अपने विशेज छेत्र में जो है योगदान रखने वाला होगा निर्वाचित की अगर बात करें निर्वाचित वो होते हैं जिस पे बोटिंग होती है बोटिंग होती है यानि जिसमें चुनाब लड़के अंदर आते हैं मनुनित वो होते हैं जिसमें राजिपा लिया फिर राष्ट फती क्या करते हैं उनक 45 जिसमें मनुनित जो हैं 12 हैं निर्वाचित की बात की जाए तो राज्यों से 229 और किन सासे प्रदियों से अगर बात की जाए तार जिसमें दिल्ली के लिए 3 है और पुदुचेरी से आपके एक है लोगसभा की अगर बात की जाए तो सदस संख्या अधिकतं जो है 552 के बार में चक्चा की गई है बरतमान में अगर बात की जाए तो बरतमान में जो सदस से निर्वाचित जो है वो है आपके राज्यों से 530 है का सासे साथ और और अन साथ प्रदेशों से कितना है छे मनोनित की अगर बात की जाए तो एंगलो इंडियन जो है तीन वो दो चुने गए है ठीकर राजपती की दौरा मनोनित की जाते हैं चलिए नेक्स समझते हैं इसमें यूनियन गवर्मेंट देख रहते हैं यानि कि जो केंदरी है सरकार है उसके बारे में बात करते हैं कि किस तरह से कार करती है एक्सिक्यूटिव आ जाता है इसमें एक्सिक्यूटिव जिसको हम कहते हैं कार पालिका कारपालिका का मैंने काम बताई जया था कि जो लेजिस लेचर होती है वो कारपालिका के जो जो लेजिस लेचर के द्वारा बनाए गए कानूनों का क्रिया महिन करने का कार क्या होता है आपका एक्जीक्यूटिव का होता है ठीक है किसका लेजिस लेचर का क्लियर हुआ किसका यहां पर यह एक्सीक्यूटिब का तो यहां पर एक्सीक्यूटिब में अगर बात की जाए कौन-कौन सामिल होते हैं कारपालका में प्रदान राश्टफती, उपराश्टफती, प्रदान मंत्री, कांसिल और मिनिस्टर यानि की मंत्री परसद, अटर्बनी जर्लोन उफ तो संसद में हम सदनों के बारें पड़ेंगे दो सदन हैं, राजसवा और लोकसवा, लेजिसलेटिव प्रोसीजर के बारें पड़ेंगे, जिसमें आपके बिल्स हो गए जो विध्यक होते हैं, टीजहन सेषन और मोशन, दियान रखें, सबसे जरूरिवा, segments इसमें नहीं स तो इसमें fund and grants, grants मतलब fund होता है पैसा, fund मतलब पैसा और grants होता है अनुदान, दान और अनुदान, ठीक, पारलिया मेंट्री, कमेटीज के बारे में भी यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें ad hoc हो जाती है, तदर्त जिनको समितियां कहते हैं, जो कि कुछ समय के लिए बनाई जाती है, और standing जो कि हमेशा से इस्था ही समितियां होती है, इनके बारे में हम चेप्चा करेंगे, तो आईए चरी दुस्तरों बात करते हैं, संघी कारिपालिका के बारे में, या union executive के बारे में, मैंने बता दिया है, कि कारिपालिका का कार क्या होता है, संसद द्वारा बनाए गए, संसद मतलब बिधाय का याक्ता है, legislature की द्वारा बनाए गए, कानून और नीतियों का क्रियाम बैन क कारिका कारिका का होता है , कारिका का प्युवक्त जो होता है , मतलब और लेकिन सारे होती है , श助करिक कारिक कर्षे दहाब बालाका का कर होता है। परने बालम हुं ser का इनकि राश्ट पती है exceeded dolce president यानि-ượng उपराष्ट्रती ऍप्राइम मिनिस्टर रहा राने की कांशल अफ स्मझ में आरहा होगा तो यहांपर भारत की संघी-कारपालका में आपका राष्ट्फती कारपालका कामुंक राष्ट्फती होता है उप्राश्पती महान्यावादी प्रधान मंत्री और मंत्री परशन ठीक है आए एक एक पॉइंट करके क्लियर करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं संगी कारपालका के बारे में हलकी सी चान करें तो संगी संगी कारपालका यानि की the union executive की बात करें तो संबिधान के भाग पाँच के अद्याए एक में अनुछित बावन से लेकर 78, 59, 52, 78 तक क्या है कि अंतरगत संगी कारपालिका का उलेख मिलता है बारत की संगी कारपालिका मैं राष्टरपती, उपराष्टपती प्रधान मंत्री और मंत्री परसर से मिलकर बनती है और मैं इसलिए बारवार रिपीड कर देता हूँ कि आपके दिमाग में यहीं कॉपीट हो जाए और सारा का सारा मैं जो है एकदम पेस्ट कर दूँ ताकि जो है आप जब उठें इस वीडियो को देखके तो आपके अंदर एक नया जोस, एक नई उर्जा, ओ, डिएने तक में महसूस हो रही हो, कब कबी आपके अंदर आत्मा तक में प्रिविस करा दिना समझ पा रहा है तो उम्मीद है, क्या समझ में आया संगिय कारिपालिका का किसमे उल्लेक मिलता है संबिधान के भाग पांच के अध्याएक में अनुच्छेद बावन से लेके 78 तक के 78 तक के अनुच्छेदों में क्या है संगिय कारिपालिका के बारे में जानकारी मिलती है तो भारत की संगिय कारिपालिका में यानि कि PPE में राष्टपती उपराष्टपती पड़धे प्रदान मंत्री वा मंत्री पज़द में इसमें सामिल किया जाता हुआ महान न्याए बादी भी ठीक है आए बात करते हैं भारत के राष्टती के बारे में सबसे पहले देखते हैं प्राइम में प्रेसिडेंट ओफ इंडिया के बारे में देखते हैं यह किलिए करते हैं एक पॉइंट यहां समझते हैं उससे पहले हमें एक नजर डाल लेते हैं अन का एक राज़्पती होगा अनुचे दवावन में कहा गया है जो की मंद्री परसति की सलाफार कारीग करेगा अनुचे का निर्वाचन मंदल, 55 राजवती के निर्वाचन की रीती, 56 राजवती की पदावदी, 57 पुनर विचार के लिए पात्रता, 58 राजवती निर्वाचित होने के लिए अधरता, 69 राजवती के पद के लिए सर्ते, 56 राजवती दौरत सपत का प्रतियान, 61 राजवती पर महाव में करिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित ब्यक्ति के पदावधी, 72 में चमादान, आदिकी और कुछ प्रमुक मामले में डंडा देश के निलंबन पर्यार या फिर लगू करण की राश्ट्पती की सक्तियां, 73 संग की कारपालिका सक्ति का बिस्तार्ट, यह कुछ अनुच ससक्त्र सेनाओं की यह पिर्मुक सेनापती भी माने जाते हैं, यानि की चल, थल और वायूज जो सेना हैं, उन तीनों के ससक्त्र सेनाओं के पिर्मुक कौन माने जाते हैं, आपके राश्ट्पती होते हैं, पारत के पिर्थम नागरे को होते हैं, और राश्ट के पिर्मु अब के रास्टपतिजी यह होते है ठीक है राश्ट ह माना जाता है और रास्ट पतीकार پालिका का क्या हो था है और चार एक प्रमों कह ता है जबकि वास्थीयुक्ष सक्तियां जो होती है मंत्रीपर्शद में नियोत होती है कोकि मैंने आपको बताया था कि अनुच्छिद भ पारी सक्ति किसके पास हो गई प्रदान मंत्री के पास सर्मज में आ गए ना तो आपचारिक प्रमुक होते हैं लेकिन भास्तिविक सक्तियां किसके पास होती हैं आपके प्रदान मंत्री और उसके मंत्री परसद में होती हैं भारती सम्मिदान के अनुच्छित बावन के अनस कार, अनसार संग की कारपालिका सकती, राष्य पतीर सोदी में क्या होगी नेत होगी, और कारपालिका का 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 है, की उपर से लेके नीचे तक का एक एक व्यक्ति जो की प्रसासन से जड़ा हुआ है वो इस कारपालका में आता है ठीक है आईए पद की योगिता के बारे में बात करते हैं पद की योगिता यानि कि किसी व्यक्ति को राष्टफती बनेने के लिए क्यों कौन सी सर्थों को पू बताएगा भी नहीं और इस YouTube पर भी कोई नहीं बताएगा तो सबसे पहली जो सर्थ है वो आप लिख लीजिए सबसे important वो है भारत का नागरिक हो यानि कि राष्टपती बनने के लिए क्या होना चाहिए उसे भारत का नागरिक होना चाहिए ये आपको साइद पता नहों इसलिए मैंने बता दिया 25 वर्स की आईउ करचुका हो और वहे क्या बनने की योग हो जाएगा भारत का राश्टपती बनने की योग हो जाएगा लोगसबा का सदस्य या फिर किसी राज सरकार के अधिन अत्वा इन दोनों सरकारों में से किसी के नियंतर में किसी इस्थानी या फिर अनिप्राधी कड़ के अधिन लाब का पद धाड़ न किया गया हो तो भाया ये लाब का पद क्या होता है तो आईए समझते हैं तो लाब का पद जो है बगते या बाकी फाइदे मिलते हों तो इसके इस्टष्टी करड़ के अंसार कोई भी व्यक्ति केवल इस काड़ भारस सरकार या फिर किसी राज्य सरकार के अधीन लाग कपत धार करने वाला नहीं समझा जाएगा कि बैस संग या फिर किसी राज्य का मंत्री है उस इसमें उ राज्य सरकार के या जैसे कि आप जैसे कि आप कोई जॉब करना है गवर्मेंट तो आप वहां से क्या मिल रहा है आपको पैसा मिला सीधा समझ लाब का पद ऐसा है जिससे आपको पैसा मिलता हो लेकिन लाब का पद क्या नहीं समझा जाएगा आप किसी राज्य के मंत्री ह समझ पारा ना किसी राजी के मंतरी हैं या फिर कोई सदस हैं तो आप वो लाब का पद नहीं माने जाएगा संसद या राजी सरकार के दोरा मंतरी पदगा आपको दर्जा दिया गया तो वो लाब का पद नहीं माने जाएगा आप फिर भी क्या है राष्टपती बनने की योग योग इत्ताब होगा जब वह भारत का नागरिक हो 35 वर्स की आयू पूरी कर चुका हो लोग सभा का सदस निर्वाचत किये जाने की योग हो ठीक है जड़िए आई देखते हैं निर्वाचक मंडल के बारे में बात कर लें तो राष्टवती का निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाएगा जिसमें संसद यानि कि लोग सभा तता राचि सभा तता विधान सभाओं के निर्वाचक सदस से सामिल होंगे ठीक है यानि कि इसमें क्या किया जा जाते हैं आपको पता होगा पहले मैं यहां पे आपको लेके चालता हूं मैं आपको यहां पर देखा दुए मैंने पहले तो आप बता दूँ कि आपको यह संसद हो गई संसद में आपके राजिसवा हो गई लोकसवा हो गई लोकसवा में आपके मैंने बताया था कि कितने सद का निर्वाचन एक बिसेस निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा जिसमें संसत के दोनों सदनों के निर्वाची सदत से और बिदान सवाओं के निर्वाची सदत से इसमें सामिल होंगे तो इसमें सामिल कौन नहीं होगा तो उसको मैं बता दूँ जो ग्रीन कलर का दिख रहा ह जो मनूनी सदस्ट जो आपको दिख रहे हैं गिरीन कलर के मनूनी सदस्ट जो जो जितना गिरीन का दिख रहा है निकि बिधान परसद के सदस्ट सामिल नहीं होगे चाहे वो मनूनी तो चाहे वो निरवाचित बिधान सवा के मनूनी सदस्ट सामिल नहीं होगे चाहे फिर वो संसद के दोनों सदनों के निर्वाजिस सदस्य और बिधान सवा के निर्वाजिस सदस्यों के दौारा किया जाएगा यानि कि राज सवा के निर्वाजिस सदस्य जो होंगे जिसमें आपके कितने दो सो उन्तिस और चार लोग सवा के निर्वाची सदस से आने की पांसो तीस पिलस दे रहे तो ये होंगे वहीं पर बिदान सवा के निर्वाची सदस इसमें क्या डालेंगे आपका बोट डालेंगे आपके तिक रहा होगा राज की बिवस्तापिका आपको बिवस्तापिका जो होती है विदान मंदल जो होता है जिसमें दो सदनों के रूपे देखा जा सकता है विदान सवा विदान परसत विदान परसत के सदस्यों के दोरा बोट नहीं डाला जाएगा राष्ट पती के चुनाम में विदान सवा के विदान परसत के विदान सवा के निरवाची सदस डालेंगे मनोनी सदस्य ने डालेंगे लोग सभा की बात करेंगे तो लोग सभा के बर्तमान में 555 इस जिसमें निरबाची सदस्य इसमें बोर्टिंग heut 색 13 इसके बाब राजु सभा की अगर बात करतें तो राज़ वा की निरबाची सदस्य 2529 इसमें किया जाएगा तो राष्ट पती के निर्वाचक मंडल में संसद के मनूनी सदस्य राज बिदान सवाओं के मनूनी सदस्य तथा राज बिदान परसदों के सदस्य निर्वाचित तथा मनूनी दोनों सामिल नहीं किये जाएगे ठीक है फिर से बता दू राष्ट पती क निर्वाचक मंदल में दिल्ली एमम पुदुचेरी या पुदुचेरी बिदान सवाओं के सत्तर में को सत्तर में सम्विदान 1902 के अधिनियम के द्वारा सामिल कर लिया गया यानि कि पहले दिल्ली और पुदुचेरी के जो बिदान सवा के सदस हुआ करते थे वो नहीं डाल तो मनुनी सदत से चाहे पिर वो राजी सभा के हों, चाहे पिर लोग सभा के हों, चाहे पिर बुईदान सभा के हों, और बिदान परसद के दोनों सदनों के चाहे पिर वो मनुनी तो चाहे निर्बाचत ये लोग बोर्टिंग नहीं करेंगे, किलियर हुआ, तो जो गिरीन है यानि कि indirectly होता है तो राष्टपती पद के निर्वाचन में अवर्थी होने के लिए आवस्यक है कि कोई ब्यक्ति निर्वाचन के लिए अपना नामंकन करते समय 15,000 रुपे की धरोर है यानि कि जमानत धर्णाती निर्वाचन अधिकारी के समझ जमा करे और उसे नामंकन पर कम से कम पचास मतदाताओं के द्वारा किया जाना चाहिए तो कम से कम पचास मतदाताओं द्वारा उसके नामंकन पत्र का क्या किया गया हो समर्थन किया गया हो सीधा तो मतलब यह कि राष्टपती पद के लिए निर्वाचन करने के लिए बहुत जरूरी है कि निर्वाच पत्र होगा उसमें 50 लोगों का समर्थन भी चाहिए जो सदस हैं जो सदस्य होंगे संसत के 50 सदस्यों का उस पे क्या होना चाहिए समर्थन भी होना चाहिए तो क्या ज़रूर ये 50 मत्दाताओं का 50 मत्दाताओं का क्या है समर्थन होना चाहिए नामंकन पत्र का समर्थन भी हो यानि कि एकल संक्रमुड़ती सिध्धानत के अधर पर बोटिंग होती है तो आए देखते है राष्टति निर्वाचन के पद्धिदी अनुच्छ पच्पन के अमसार राष्टति का निर्वाचन अपरते चुरूते अनुपातिक प्रतनिजित्व पद्धिती के अनसार यानि के अनुच्छेज 71 में उपवन्द है कि राश्पति के निर्वाचन से संबंदित बिवादों का निप्टारा उच्चितम नियायले के द्वारा किया जाएगा और उसका निड़य जो होगा अंतिम होगा तो फिर से बता दूं मैंने बता है कि राश्पति का निर्वाचन क्या इसका मतलब यह है कि मतदान जो है मतदाता जो है मतदान पत्र में क्या करेगा उम्मीदवार के नाम का और चुनाव चिन्द के सामने अपना बरीता किरम भी लिखेगा सीधा सा मतलब यह है कि मान लीजिए मैं एकल संक्रमणी पत्द्यती जो होती है सीधा सा मतलब यह है कि माल लिजे ये राष्ट पती जो है रामनाद कोविंद जी के लिए हम बोटिंग करना चाहते हैं और जो मत्यदाता जो है वो राष्ट पती रामनाद कोविंद भी खड़े हैं और यहां पर जो है पप्पू मतलब यहां पर राहुल गांदी भी है यानि कि राहुल रार और र यहाँ पर मैं नहीं डाले जाओं, मतलब आप बोटिंग करने गए, तो आपको मैं माल लेता हूँ, तो बोटिंग करने जैसे जाते हैं, तो बहाँ पर क्या करना होगा, कि आप जो चुनना चाहरे हैं, कि इसको चुनना चाहरे हैं, कि अनुरा को यानि कि मुझे चुनना चाह कहेंगे कि अगर ये नहीं बनते हैं तो आपको हम रामनात कोविंद जी को चुनते हैं अगर ये भी नहीं बनते हैं तो हम इनको इस तरह से क्या करना होता बरियता किरम भी लिखना होता कि हम प्रात्मित्ता किसको देना है इनके बाद ठीक है इनके बाद किसे अगर माली जी यह नहीं बनते हैं तो कौन तो इस तरह से तो इस तरह बोट क्या होता है जो मत होता है वो क्या होता है वो खराब नहीं होता ठीक है किलिए रहा आगे बात करते हैं राष्टपती का कारिकाल और कारिविधी की बारे मात करते हैं अनुच्छे 56 के अमसार राष्टपती अपने पद पर ग्रेड करने की तित्में पांच वर्स की अबदी तक अपने पद पर बना रहता है लेकिन इन पांच वर्सों की अबदी को पूर या कर पांच वर्सों की अबदी से पहले विए उपर राष्टवती को अपना त्याग पत्र दे सकता है या पर उसे पांच वर्स की अबदी से पूर संविदान के उलंगे के लिए संसत द्वारा लगाए गए महावियोग प्रिक्रियानी के अनुछे रिक्सत में उपमंदित है जो के द्वारा हटाय जा सकता सीधा समतलों जो है राष्टवती जो है माल लिए आज जो है कुर्सी पर बैठते कुर्सी पर निमत्राओ आज उनका जो है चुराब हो जाता है आज जो है वो सपत गिरहड करते हैं सपत गिरहड करने के लग पूरे पांच वर्सों तक वो क्या करेंगे स्वेधान का उलंगन क्या होता है तो संभिधान का उलंगन का मतलब यह है कि संबिधान का अनुचित बावन ये कहता है कि भारत का एक राष्टती होगा और वह संबिधान भारत का एक राष्टती होगा और मैं मंतरी परसद की सलापर कार करेगा है उसके लिए मंतरी परसद होगी और उसकी सलापर वह कार करेगा तो तो यहां पर सीधा सा मतलब है मंत्री परचत का जो प्रधान होता है वो कौन होता है आपका प्रधान मंत्री होता है तो सीधा सा मतलब है कि प्रधान मंत्री की अगर किसी जैसे माल लिजे नरंद मोदी जी है और हमारे रामनात कोविंद जी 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 है पूर्ण बहुमत में सर पर काम करने के लिए अगर वो चाहें तो महावयोग की प्रिक्रिया से हटवा सकते हैं कौन आपके प्रदान मंत्री जी द्वारा ठीक है चलिए अनुच्छे 57 के अंसार भारत के राश्ट्रपती पद पर पतस्त व्यक्ति दूसरे कारिकाली के लिए भी चुनाम में उम्मीद होंगा राश्ट्रपती द्वारा उपर राश्ट्रपती को सम्मोदित त्याग पत्र की सूचना उपर राश्ट्रपती द्वारा लोग सवा के अध्यच को अभिलंब सौंपी जाती है अभिलंब यानि कि बिना देरी की ये सौंप दी जाएगी या पताई जाएगी सीधा स तो इनको तुरंद बिना किसी देरी के एकदम सीग रहते हैं तो तुरंद दे के आना पड़ेगा ठीक है राष्टपती अपने पांच वर्स के कारिकाल को पूरा होने के बाद भी तब तक राष्टपती की पदपर बना रह सकता है जब तब उसका उत्रा दिकादी पर आपका टाइम पूरा हो गया आपका कारिकाल पूरा हो गया है बाकाईदा सम्मान के साथ आप क्या कर सकते हैं आप सम्मान के साथ वहां पर बने रहेंगे और तब तक बने रहेंगे जब की जब तक दूसरा उत्तरा दिकारी यानि कि आप यही चुनाम में खड़े हो सकते ह अगर आप जीत जाते हैं तो आप बने रहे हैं कोई दूसरा व्यक्ति जीत कराता है तो बाकादा सम्मान के साथ एक दम आएंगे कि आप जो है आपका समय जो है पूरा हो चुका है अब आप जो है ये कुर्सी जो है वो छोड़ सकते हैं फिर से बता दूं राश्टपती अप उपर राश्टपती तदा राश्टपती दोनों अगर पद पर कस्मे क्रिक्ति के अगर दोरान या दोनों की उपर अनुपस्तिती में भारत का मुक्ष ने आए दिस राश्टपती के पद का निर्वहन करेगा सीधा तो मतलब है कि राश्टपती अगर क्या है अनुपस्ति के कार्यों का निर्भन करेंगे अगर माली जी राष्ट्वती और उपराष्ट्वती दोनों नहीं है तो सुप्रीम कोट याकर सर्वोच नहाए लेकि जो मुख्य नहाए लेकि मैं जो जो सबसे बरिष्ट होगा वो राष्ट्वती पद के क्या करेंगे निर्भन करेंगे में राश्टपती की जो परलब्दिया थी बीस जार से बढ़ा कर पचास जार कर दी जाती है फिर पचास जार से बढ़ा कर आपकी डेड़ला कर दी जाती है और बर्तमान में इसकी जो परलब्दिया है यानि की राश्टपती जी की जो परलब्दिया है उन्हें जो पैसा मिल था और एक फरवरी दो जार एक फरवरी दो जार अठारे को प्रिस्तोत बजट में आपका इनका पांच लाख रुपए कर दिया गया था ठीक है यानि कि बरतमाने में हमारे राश्ट्वती जो है उन्हें परलब्दिया कितनी दी जाती है उनको टेड़ पांच लाख सेलरी नहीं दी जाती है बलकि क्या किया जाता है हमारे उपर वो क्या करते हैं पैसे लेकर एहसान करते हैं इसलिए उनकी सेलरी नहीं होती है बर कि क्या होती है परलब्दियां होती है तो उनको कितना दे जाते हैं यानि कि हम क्या करते है राश्ट्वती जी के सामने जाते ह कि हे महा महीम आप हमारी ये छोटी सी भैट जो है सीकार करिए यानि कि पांच लाग रुपया जो है हम आपको हर महीने जो है आपको परलब्दी के रूप में दे रहे हैं यानि कि आप उसको सीकार करिए तो सीधा सा मतलब है कि उन्हें सेरली नहीं मिलती क्यों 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 कि सम्मान के उनका सम्मान करते हुए उनको कुछ पैसा हम उनको दीते हैं राश्वती के शुनाप से सम्मंदित कुछ एतियासिक तत्थ देखते हैं तो भारत में अब तक 14 राश्वती जो है पद गिरड कर चुके हैं जिन में से प्रिथम जो राश्वती थे डॉक्टर राजन स थे धाड़ करे रहे थे ठीक है फिर से बता दू कि परतमान में 14 राश्वती जो है इस पद गिरण कर चुएंगे जिन में से सबसे पहले जो राश्वती थे डॉक्टर राजन परसास थे उसके बाद डॉक्टर राजन पर पहले ऐसे राश्वती हैं जो जो जिन्होंने दो ब बावन में राश्वती के प्रतम चुनाव में राश्वती के पूरी 24 जनवरी 1950 को संबिदान सवाद वारा राश्वती के रूप में डॉक्टर राजन परसास का चुनाव कर लिया गया था और संबिदान के प्रदवतन की तिति यानि की 26 जनवरी 1950 से लेकर 12 मई 1902 तक डॉक संजीव रेड़ी निर्व रोध राश्ठपती चुने गए थे तो नीलम संजीव रेड़ी जो थे निर्व रोध चुने गए थे इसका मतलब यह था कि इनके बिरोध में कोई दूसरा उम्मीदवार नहीं खड़ा था ठीकर चेले राश्ठपती के अब तक केवल राजन परसाद, फरकुद्दीन अली एहमद, नीलम संजीव रेड़ी, ग्यानी जेल सिंग, डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम, पृतिवा पाटेल, प्रिड़ा मुकरजी तिसा रामनात कोविंद को छोड़कर अन्य सभी राश्ठपती प यानी जेल सिंग जो थे कभी राश्ठपती नहीं रहे हैं, उपराश्ठपती, डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम जो है कभी भी उपराश्ठपती नहीं रहे, प्रिड़ा मुकरजी कभी भी उपराश्ठपती नहीं रहे, रामनात कोविंद जी जो थे कभी भी राष्टपती तता एक वार क्या रहे हैं आपके राष्टपती के पदपर आसीन रहे हैं निर्दली ये उम्मीदवार के रूप में बीबी गिरी ऐसे राष्टपती निर्वाचित हुए जिन्होंने कॉंग्रेस का इस पर्ष्ट पहुमत होते हुए भी कॉंग्रेस के उम्मी उम्मीदवार के रूप में पहले व्यक्तित है जिनका नाम था बीवी गिरी ये राश्टपती के निर्वाचन के लिए खड़े होते हैं और इनका यहां पर इस समय चुनाव था प्रचंड बहुमत आपको मिला था कॉंग्रेस को कॉंग्रेस का प्रचंड बहुमत होने के बा राश्टपती के चुनाप के लिए खड़े होते हैं पहली बार उसमें हार जाते हैं फिर दुबारा से जब वो खड़े होते हैं तो दूसरी बार वो निर्विरोध चुने जाते हैं यानि कि जीत जाते हैं चलिए महावयोग एक प्रेम कथा सरी महावयोग एक प्रिक्रिया है संसत का कोई भी सदन राष्ट पती पर संविधान के उलनंगन का आरोप लगाएगा और दूसरा सदन उन आरोपों की ज्याच करेगा या फिर कराएगा किन्तु ऐसा आरोप तब तक नहीं लगाया जा सकता जब तक की चौदे दुनों की लिखी सूचना देकर सदन की कुल स संक्या के कम से कम एक चौत्याई सदस्यों ने हस्ताक्षर करके प्रस्थापना अंतर विष्ट करने वाला संकल्प प्रस्ताब इतना किया गया हो सीदा समतलब है महावियोग एक प्रिक्रिया जो है यह महावियोग एक न्यायक प्रिक्रिया है और संसत का कोई भी सदन चाह महावयोग की प्रिक्रिया जो है कर सकती है दूसरा सदन इस आरूपों की जांच करेगा यानि कि माल लिजिए राष्टपती पर राज्य सबा क्या करता है आपका उनलंगन का आरूप लगाता है तो लोग सबा इसको क्या करेगा जांच करेगा या फिर जांच करवाएगा राष्टपती के पदपर रहते हैं तब तक उनके द्वारा किये गए कार्यों को किसी भी न्यायले में बाद योगी नहीं बनाया है यानि कि राष्टपती किसी की हत्या भी कराने यानि कि मिरस्त्यू डंड भी दे देते हैं या फिर किसी को छमादान देते हैं तो उनके द पताया है कि राष्ट पती अनुच्छेद बावन के अंसार संभिधान के अनुच्छेद बावन के अंसार भारत का एक राष्ट पती होगा और भारत के राष्ट पती जो है उनकी सला के लिए एक मंत्री परसद होगी और मंत्री परसद की सला पर यानि कि प्रधान मंत्री उस मंदल याक है प्रदान मंत्री याक है सत्ता में पूर्वहमत का यदि लोग सवा में यदि पूर्वहमत की अगर सरकार है तो वो क्या है सलापर कार करनेंगे और कार करने के साथ यदि वो राच्ट फती जो है उनके कहने पर नहीं चलेंगे उनकी उनका कहना नहीं मानेंगे य फिर उनकी साफ से काम नहीं करते हैं तो महावियोग की प्रकिरिया लाई जा सकते कोई और ऐसा उपवंद नहीं है जिसके तहत इसमें कहीं यह लिखा हो बस संभिधान का elétलन नंगन है तो वो संभिधान का elétलन क्या करेंगे किशी के हत्या करांगी कि वो भी नहीं माने है किसी को छमा करेंगे अत्या कि तो भी तो कहां पर बात पस्ती है तो यहीं बात पस्ती है कि राश्टपती के लिए लिखा गया है कि संविधान में लिखा गया है कि वो राश्टपती जो है आपके प्रधान मंत्री और उनकी मंत्री परसकी सलापर कार क करेगा राज सवाल आता है तो लोग सवाज राज करेगा समझेगा न है अब एक चीज और बताई मैंने की आरोप इन पर तब तक नहीं लगाया जा सकता कि पर राष्ट पती पर चौदे दिन पहले यानि कि आज जो है मतलब माली जी हम राष्ट पती पर महावियोग लगाना चाहते हैं तो राष्ट पती को चौदे दिन पहले उनको लिखित सूचना देनी अनिवार होगी सदन की कुल सदस संक्या से कम से कम एक चौथ्याई सदस्यों के अस्ताचर भी उ यानि कि माल लीजिए कि आपका लोग सवायत लोग सवाय में पानसो पैंतालिस वर्तवान में हैं तो पानसो पैंतालिस का कितना एक बटे चार वाद की सदस्यों के हस्ताक्चर करने के हमें इन्हें देना पड़ेगा ठीक है चलिए तो राश्वती को ऐसे अन्वेसर या जांच में उपस्तित होने और अपनी पृतिनिद्ट करने का अधिकार होगा यानि कि उन पर महावियोग लगाया गया है तो उस जांच में सामिल होने या उपस्तित होने और उसको अपना पृतिनिद्ट करने का भी अधिकार उनको द कम से कम एक तिहाई बहुमत द्वारा संकल पर पारिद करना होगा सीधा सा मतलब है कि राश्टपती जी पर मैंने बता है कि लोग सवा जो है क्या कर रही है लोग सवा आपके राश्टपती जी पर क्या कर रही है महावयोग की पिरक्रिया जो है ला रही है तो आपकी ने दे तो कराने का अधिकार है मान लिजिए इन पर जो है दोस्ट की सिद्धी हो जाती है तो आपका दोस्ट सिद्धी होने के बाद जांच कर रहा है मान लिजिए लोकसवा जांच कर रहा है तो दोस्ट सिद्धी होने के बाद कुल सदस सदन के कुल सदस संक्या के एक त्या हाई बहुमत के साथ यहां हटाने के बाद आपके उसी दिछ से आपके राष्ट पती यह कापद जो है खाली मान लिया जाएगा राष्ट पती को अनुच्छित छप्पन और 61 के उपवंदों के अन्सा महाव्यों के अलावा किसी और डंग से नहीं हटाया जा सकता ठीक है चल की बारी सकति नहीं पावर्स की बारे बात हो रही है ठीक है तो एम पावर और इमर्जनसी पावर ठीक है तो भारती संबिधान के constitution के दौरा हमारे राजपती जी बहुत सारी सक्तियां दी हैं जिनको हम दो भागों में पार्ट कर पढ़ सकते हैं सबसे पहली जी सक्ति की बात करें तो वो हो जाती है आपकी यानिकी पावर्स की बात करें तो वो हो जाती है आपकी सम्धान की सामन राच्ट कती की सामने सक्तियों में तो कूटी नितिक सक्त कि भारत का एक राश्वती होगा और उसकी सक्तियां यानि कि संग की कारपाली का सक्ति जो है राश्ट फती में नहित होगी और वह अपनी इन सक्तियों का प्रयोग अपने अधीनस्त प्राधिकारियों के माध्यम से कर सकेगा और यहाँ पर अधीनस्त का मतलब है प्राधिका तो ये हो गया इनका एक सक्ति, दूसरी सक्ति देखते हैं तो अनुचेद 74 के अंसा, अनुचेद 74 के अंसा, राष्टपती संगी की कारिपाल का सक्ति के संचालन में सहा देने के लिए मंतरी परसत का गठन कर सकेगा, जिसका अध्यच जो है प्रधान मंतरी होगा, फिर से बत ब्यक्तियों को प्रधान मंतरी के पद पर नियुक्त करता है, जो लोक सवा में बहुमत प्राप्त दलका नेता हो और इस पिरकार नियुक्त किये गए प्रधान मंतरी की सलापर मंतरी मंदर के किसी सद्य को सदस्य को बर्खास्त कर सकता है, मैंने क्या बताया कि अनुचेद पती को सलहा और राष्ट्वती को कार के संचालन मदद करने के लिए राष्ट्वती क्या करेगा पिर्धान मंतरी की नियुकती करेगा और पिर्धान मंतरी पिर्धान मंतरी क्या करेगा आपकी राष्ट्वतीरी की सलहा पर आपके अन्य सदस्यों की क्या करेंगे अन्य राष भी सकता है तो यहाँ पर सीधा था मतलब क्या आ रहा है कि यहाँ पर क्या मतलब है कि प्रधान मंतरी किसी को नियुक्त तो कर नहीं सकता यहाँ पर मतलब है कि लोग सवा में बहुमत प्राप्त दल के नेता को वह राष्ट पती क्या करेंगे आपको वो प्रधान मंतरी चुन अन्य मंतरीयों की क्या करेंगे, ये अन्य सदक्स्यों की न्युक्ति करेंगे, किस अनुचेद अनुचेद 74 की ताहट, ठीकर, चलिए। तो किलियर हुआ न, अनुचिद अठानमंतरी होगा ठीक है चलिए अनुचिद 78 खा के तैज राष्टपती को अधिकार है कि वह संग सरकार के समझत कार कलापों की जानकारी प्राफ्त करें और इस संबंध में प्रधानमंतरी का यह करतब होगा कि वह राष्टपती को सभी आ के प्रिदान मंत्री की संगी परसद के अन्य मंत्रियों की ठीक है बारत का महन नयाएवादी की भारत का नेंत्र के महले का फरिच्छर की उच्च एवं उच्च तम नयायले के नयाया अधीसों की राज्यों के राजियों के राजिपालों की केंसाधि प्रदेसों की प्रसासक की भारत के विदेशों में नियुक्त राज़ूतों की और उच्चायुक्तों की प्रमुक देने के लिए ये क्या होगी मंत्री भरसद होगी अनुच्छ चोहतर क्या क्या जाता है? कि राष्ट पती के कार संचालन की सला के लिए राष्ट पती बहमत प्राप्त दल के नेता को प्रधान मंत्री चुन सकता है और प्रधान मंत्री चुनने के बाद अन्य मंत्रियों की मतलब अन्य सदस्यों की न्यूपती प्रधान मंत्री की सला पर कर सकता है और सला के साथ उन क्या कर सके प्रधान मंतिरी से अपने पास मंगा सके यानि कि प्राप्त कर सके यानि कि जितने भी कार हो रहे हैं जो भी कार हैं जो भी गवर्मेंट के जो भी काम काज बगे रहे हैं उनकी इन्हें जानकारी प्राप्त करने का अधिकार दिया गया है यानि कि और इस संबंद म प्रदान मंत्री का ये करता दोगा कि राष्ट्रिपती को सारी आवस्यक जानकारी उपलब्द भी कराए इसके बाद राष्ट्पती उच पदादियागारियों कि न्यूक्ती भी कर सकता है जैसे कि और पदच्यूत भी कर सकता है पदच्यूत का मतलब होता है मतलब थोड़ा के भारत के प्रन मंतरी हो गए बारत का महाई बारत परिच्चक है कि इनको बोलते हैं ठीक है तो की हो गई के जिसको बोल सकते हैं उच्छी तम तथा उच्छी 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 बारियों तथा राज्यो के प्रस्थाश्ण और विकास के संबंध में राश्च पत्य को विभनायोगों से पर्मार्ष भी करना पड़ता है ठीक है चलिते सहन शक्तियों के बारे में बात कर लेते हैं ठीक है शंग के रच्छाबलों का समादेस राष्थ पती में नहिट होता सीधा ता मतलब है तीनो सेना का यानि कि पिरमुक कौन माना जाता है आपके राष्टपती माने जाते हैं यानि कि थल सेना जल सेना और बायू सेना इनकि इंडियन आर्मी बायू भारती सेना बायू सेना यानि कि इंडियन नेवी इंडियन एयर फोर्स यानि कि भारती बायू सेना का तीनों की ये क्या होते हैं पिरमुक होते हैं इसके बाद अन्य जो होते हैं जैसे कि थल सेना के जर्नल हो गए थल सेना के जर्नल हो गए बायू सेना के एयर एयर चीफ मार्सल हो गए थल जल सेना के एड्मिनल हो गए तो इनकी भी नियुक्ति जो है आपके कौन करते है आपके राष्ट फतीजी करते हैं इसके साथ इन्हें कौन से कारी करने होंगे यानि कि ये सक्तियों का किस तरह से प्रियोग कर सके हैं इन तीनों सेनाओं का किस तरह से प्रियोग कर सकेंगे तो जो है संसद जो है कानून बना कर उनके लिए क्या कर सकती है कुछ नियमों को कि किस तरह से इनका प्रियोग करना है तो संसद के कानून के अनसार करेंगे यह नहीं यह तीनों के प्रमक है तो पड़ोसी देशते हमला कर देंगे ऐसा नहीं मतलब संसद के बिदी के अनसार संसद के जो नियम काईदे बना रही संसद के आपको क्या करना है क्या नहीं करना है तो अन्ने देशों के साथ भारत का संव्यभार राष्टफती के नाम से किया जाता है. यानि कि अंतराश्टी मामलों में राश्ट्पती भारत का क्या करता है उसकी बात करें मान लिजिए अमेरिका के साथ तो राष्टपती के नाम पर होगा प्रेम केनेडा की बात करें तो राष्टपती के नाम से सारे संबंदों विवार होंगे सारी वो होंगी क्या बोलते हैं मतलब जो भी समझोते बगवारा होंगे तो राष्टपती के नाम से हो साथ ही अनिदेश्टों से भारत में न्युक्ति पर आने वाले राजडूतों वा उच्चा उउक्तों की संसुती यानि की स्वतारइशुपी राष्थवती की दोरह की जाते हैं एमबेस्टर बोलते हैं उसको एमबेस्टर नहीं की राज़दूत अंग्रेजियों की वासा में एमबेस्टर बोलते हैं तो उनकी नियुकती भी कौन करते हैं आपके राश्टपती जी ही करते हैं पाकिस्तान का भारत देश में अगर राज़दूत आ रहा हैं तो उसकी सिफ लेकिन राठवती अपनी राज नेक सक्ति का प्रियोग मंत्री मंडल की सलापर या मंत्री पर्सत की सलापर करेगा यानि कि मान लीजी अमेरिका के साथ कोई संधी हो रही है तो संधी गंदी अगर संधी नहीं है या फिर मान लीजी कोई सी भी गंदी हो गंदी अच्छी जो भी हो संधी हो रही है तो राश्टवती के नाम से तो होगी संधी करके आतो जाएंगे लेकिन उसको बास्तविक बारत के राश्वती जाते हैं और कोई जमीन का टुकड़ा जो है बहाँ पर देने की बात कराते हैं वहाँ पर इन्हों ने देने की बात तो करते हैं फलाना फलाना सींग और फलाना फलाना सींग को हम ये बारत का इतना इस्ता जो है हम दे रहे हैं आपको इस दिन के लिए व महर लगवानी आविश्चक है आप वहाँ पर दे तो आएंगे लेकिन जब तक संसद की महर नहीं लग जाएगी यानि जब तक संसद उस पर कानून नहीं बना देगी तब तक वह पूरी तरह से मानने नहीं होगा ठीक है चेलिए बिदाई सक्तियों एब आप कार देखते हैं राष्टपती संसद का अविन अंग है संबिधान के अनुछे 89 के अमसार संसद का गठन राष्टपती लोकसबा और राजिसबा से मिलकर बनता है यानि कि मैंने क्या बताया था कि कार पालिकाय का जो पिर्मुक जो होता है वो कौन होता है आपका राष्टपती होता है वही स्वयम राष्टिपती लोगसभा राजिसभा और स्वयम राष्टिपती क्या होते हैं इस तीनों से मिलकर संसद बनती हैं यानि कि अगर पूचा जाए संसद के कितने सदन हैं तो दो सदन हैं कौन से लोगसभा राजिसभा संसद के कितने अंग हैं तो तीन अंग हैं प्रतमान में बरतमान में कितनी सीटों पर चुनाब होता है जिन मेंसे मैंने आपको बताया था कि दो लोगसबा में सीटें जो हैं राचपती मनोनीत कर सकते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि आंगल भारती समुधाय का पित निद्र तुब नहीं कर पा रहा है कोई या फिर कम है तो क्या कर सकते हैं यह आपके दो आंगल भारतीयों को आपके लोगसबा में मनोनीत कर सकते हैं और मनोनीत से याद आया कि लोग frontier सदस होते हैं वो राश्ट खेल से जुड़ा हुआ कोई मजबूत प्यक्ति है उसमें धुरंदर है या पर विद्ध्वान है कोई तो क्या करते है राष्टपती उसमें क्या करते हैं बारे लोगों को मनुनित करते हैं जैसी कि हमारे किर्केट के भगवान कही जाते हैं सचिन तैंदुगुलकर तो उनको एक सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रतम बैठक के बीच में नियत तारीक के बीच छे महिने के अधिका समय नहीं होना चाहिए माली जी आज कोई बैठक होई है आज से और अगली बैठक के बीच में कितना छे महिने से अधिका समय नहीं होना चाहिए यानि कि य सकते हैं लेकिन शंसत के सत्र की अंतिम बैतक और आगामी सत्र की प्रथम बैतक के बीच में छे मईने से अधिक का समय नहीं होना चाहिए मांसूं के तीन सत्र और दिखा देता हूँ आपको संससी सत्र की बात करें तो से सेशन of parliament एक बर्स में सामाने तें सत्र होते हैं पिर्थम सत्र budget season जिसको हम बोलते हैं फरवरी से माई मासुम सत्र जिसको जुलाई से सतमबर तक सीट कालिन बिंटर season जो होता है नवंबर से जिसमबर तक आईए next देखते हैं बिदाई सक्तियों में आगे ही देखते हैं यह सद्नों या पिर किसी यह सद्नों यानि कि लोगसभा राजी सभा या पिर किसी एक सद्न का सत्रा अवसान कर सकता है तथा लोगसभा का बेगिटा निभी कर सकता है सत्रा अवसान का मतलब होता है मान लीजिए बजट सत्र चल रहा है सत्र का मतलब है कि तीन सत्र होते हैं तो बजट सत्र चल रहा है तो उसका क्या करते हैं सत्र का अवसान कर सकते हैं यानि कि उसको खतम कर सकते हैं कि यह सत्र चला है इसको बंद करिए आप अपना अपना काम करिए तो संत्र का क्या कर सकते हैं? संत्रा बसान कर सकते हैं. के लिए अरुआ यह संसद के किसी एक सदन में या पिर संसद के सैंक तो अधिवेशन में अभी भासड भी कर सकते हैं. यानि कि लोगसवा के सामने ये अभी भासड मतलब भासड दे सकते हैं. राजी सवा के सामने ये भ बानो कि साहिए क्या कर सकते हैं ये भासषड दे सकते हैं संसद में otypes किसी बिध्यक के संसद में संसदके दौन सदन को संदेश भेज़ा जा सकता है और उसके संदेश पर यता सीग्र विचाड भे लाकि मालीजे कोई बिद्यक जो है काफी समय से लटका हुआ है तो हमारे महा महीं राश्पती जी को ऐसा रता है कि ये बहुत दिनों हो गए और जो है टाइम पास हो रिलाए इसमें बहुत दिनों से काहे नहीं इसमें कुछ किया जाए तो हम क्या करेंगे राश्पती जी जो है उसमें क्या करें है यह लोग सभा के प्रतियक साधार नुवाचन के पश्चात प्रतम सत्र के आरंब में और प्रतियक बर्स के प्रतियक सत्र के आरंब में संसत के संयुकता दिवेशन में अभी भासड कर सकता है यानि कि यह लोग सभा के प्रतियक साधार नुवाचन के पश्चात यानि कि ज लोग सभा के चुनाव में जब होता है उसके बाद जब पिर्थम सत्र शुरू होता है या फिर लोग सभा के पिर्थम सत्र के शुरूवात में आपके जो राजपती जी जो होते हैं क्या कर सकते हैं राजपती जी क्या कर सकते हैं राजपती जी भासर दे सकते हैं आप भासर दे सकते हैं और हर साल के हर साल के यानि कि माली ये बजट सत्र रूर होता है तो हर साल के आपने सुना होगा जब बजट सत्र रूर होता है तो वहाँ पर राष्टपती की क्या करते हैं बाहसड देते हैं तो प्रतियक बर्स के प्रतियक सत्र के सुरूबात में अधिकी बजट सत्र सुरब पुनर विचार करने के लिए संसत को बापज बेजा जाता है तो राष्टपती उस पर अपनी अनुमती देने के लिए बाद दे होगा मान लिजिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि मान लिजिए संसत में कोई विदेयक पास करने के बाद राष्टपती जी को बेजा जाता है तो तो संसद में जो विदयक बेजा गया है उस पर क्या है वो या तो अनुमती दे देंगे या फिर पुनर विचार के लिए लोटा देंगे तो मान लिए पुनर विचार के लिए लोटा दिया तो आप कहा के जाईए पुनर विचार के लिए लोटा दिया तो पुनर विचार करन उसके बाद या अगर आपने बापस बेजा वापस आने के बाद करेंगे आगए उस पर अनुमती देने के लिए बाद होंगे चलिए सत्रा वसान थोड़ा से देख लेते हैं जब लोगसवाद्यच या फिर सवापती द्वारा सतन के पूर होने पर अनिशित काल के लिए इस्तकित कर दिया जाता है किन्तु राष्टपती सत्र के दौरान भी संसद का सत्रा असान कर सकते हैं सीदा असमतलब यह है कि जब लोगसवाद्यच और शवापती जो होते हैं लोग सवा में मनली जी क्या चल रहा है अनिशित काल के लिए इस्तकित कर देते हैं यानि कि जब आप जरूद पढ़ेगी तब हम बलाएं लेकिन राष्पती जी क्या कर सकते हैं स सदन का क्या कर सकते सत्र अबसान कर सकते अबसान सत्र अबसान यानि कि सत्र का अबसान कर सकते अबसान का मतलब अंत कर सकते सत्र अबसान का मतलब है कि कर दिया है यह बिलकुल सभा मतलब बिलकुल खतम नहीं है मतलब अब जो है अगला सत्र शुरू होगा तब बैठा होगी या फिर अनिश्यत काल के लिए करती है बेगटन देखते हैं राज सवा जो है राज सवा के इस्थाई सदन होने काड़ इसका बेगटन नहीं हो सकता जबकि लोग सवा आइस्थाई सदन होने काड़ बेगटन हो सकती है और लोग सवा को दो तरीके से बेगटन किया जा सकता ह है एक तो स्वयम विक्टत होता है और दूसरा होता है सवयम सावदन में बहुमत नहीं का मैं बता दू लोकसभा जो है वो क्या होता है हर पांस साल में उसका चुनार होता है लेकिन राजसवा में क्या होता है वो कभी भी भंग नहीं होती है बस उसके सदस्यों का क्या होता है दो साल में एक त्याई यो सर्स होते हैं वो रिटायर हो जाते हैं और उसके वजले में नई आ जाते हैं लेकिन यह क्या होता है कभी भी विक्टित नहीं होता कौन सा राजी सवा लेकर रोज लोग सवा क्या होता है हर पांस साल में विक्टित हो जाती है पांस साल से पहले वि सदन में बहुमतन होने के खाड़ा, बहुमतन होने कि इसosta में राष्वती लोक-सभाब बिक्तन का नेड़े भी ले सकता है तीधा सा मतलब है राजफती जी को ऐसा लगता है कि लोग सवा में इस सरकार का क्या है बहुमत नहीं है तो जो आपके क्या करेंगे आपके ये बहुमत सिद्ध करने के लिए बोल सकते हैं ऐसे कर सकते हैं परिणान मंतिल को बोला सकते हैं बोलाने के बाद कह सकते ह कि बायर बाथ सबसे कहेंगे के हमारे कितने सदसे हैं बहुम्त हो रहा है कि नहीं हो रहा है जैसे कर Hij लीजिए बाराई साथ सीमाझन समाज पार्टी के आगर सकते हैं आगर क्या है कि यह बाहुमत बार बावाँमत लिए सकते हैं कि यो उपना बहुमत बापस लिए हैं तो ऐसी स्थिति में लगता है कि यह जो है बेगटित की जा सकती है बेगटन किया जा सकता है तो यहां पर क्या करते हैं राश्ट्पति बहुमत सिद्ध करने के लिए बोल सकते हैं अगर नहीं होगा तो बेगटित हो जाएगी और अगर होगा तो कोई दिक्कत ही नहीं है सम्भिदान के अनुचित 123 के तरह राष्टफती को अध्यादेश जारी करने की सकती प्रधान है राष्टफती द्वारा जारी अध्यादेश का वही प्रवाब होगा जो संसत द्वारा पारे तथा राष्टफती के द्वारा अनमोदित अधिनियम का होता है लेकिन अंतर वस इतना होगा कि अधिनियम का प्रवाब तब तक हिस्ताई होता है जब तक की संसते द्वारा राष्ठति की अध्यादेस द्वारा निरस्त न कर दिया जाए इसके विप्रीत अध्यादेश जो है 6 महीने तक ही प्रवर्तन में रता सीधा समतलब राष्टपती अनुचे 123 के तहत किसी भी मामले में एक अध्यादेश क्या कर सकते हैं जारी कर सकते हैं उसकी अबदी कितनी हो क्यों कि मान ले जीए समय ऐसा आया ता की मतलब किसी को किसी विस्टेश बढ़ को आरचड दे एन तो एसा लग रहा है कि इनको जो है आरचड वाला चूरन देना पड़ेगा और जो हाई एकबार वह मांगे बार बार ऐसी कविता कही जाती है कि आरचड जो मान लीजिये 10 साल के लिए Congress उदारा लाया गया था और उस आरचड की ऐसी गंदी लत लगी है था मूपे चड़ा कुछ कीड़ों के कि वो उसके बिना रही नहीं पाते हैं मतलब तो समझ यह तो ऐसी क्या कि मान लीजिये इन्हें लग रहा है कि कुछ जो बर्ग है वो दंगा की करने की स्थिती में आये हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि यह अध्यादेश के तहद क्या करेंगे कि क्यों विश्यस वर्गों को आरचड दे दे देंगे तो अध्यादेश के तहद उस विश्यस वर्ग को क्या दे दिया आरचड दे दिया अब क्या है कि वो छे महीने बा होती है अध्यादेश का वही प्रिवाब होता है जो संसद द्वारा पारित तथा राश्पती की द्वारा अन्मोजित अधिनियम का होता है लेकिन अंतर क्या होता है कि अधिनियम जो होता है खतम करना है तो तब खतम होगा जब उससे संसद के द्वारा खतम किया जाया निए लेकिन अध्यादेश जो है छेट में महीने में दरब छे महीने बाद ऑटमेटिक खतम हो जायगा बित्ती सक्तियों के बारे में बात करते हैं धन बिदेयक तता बित्य बिदेयक को तभी लोगसवा में पेस किया जाता है जब राश्ट पती उसकी सिपारिस करें सीधा तवा मतलव धन बिदेयक और जो बित्य बिदेयक होता है पेस करने से फैले ही राश्ट पती के उस पर क् सिगनेचर या सायन हो जाते हैं तो फिर से मैं कता दू क्या बता है तहने विद्यक तदा बित्य विद्यक को तभी लोग सवाम पेश किया जाता है जब राष्टपति उस पर सिफारिस करें जिस विद्यक को प्रवर्थित किये जाने पर भारत की संचित नीदी में बैय करना पड़े उस विदेयक को क्या कहते है संसत द्वारा तब ही पारित किया जाएगा जब राष्टपती उस विदेयक पर विचार्थ विमस करने की सिपारिस संसत से करें राजित कारादयम से संबंदित विदेयक को राष्टपती की अनुमती से ही लोकसवा में पेस किया जा सकता है राज़ती बित आयोग द्वारा की गई प्रतियक सिपारिस को उस पर किये गए इस पस्टीकड ग्यापन सही संसद के प्रतियक सतन के समच्यान की सामने रखवाता सीधा तना मतलब धन बेदे किया पर सीधा तना मतलब यह कि अगर भारत की संचित नहीं दीदे एक रुपया भी लेना है तो आपका क्या करना होता है इनके सिपारिस सही संसद में पेस किया जाता है ठीक है किलियर हुआ और यहां पर इन्होंने क्या बताया भर पांच बरस बाद बित आयोग का गठन करता है और बित आयोग का गठन करने के बाद वो जो भी सिपारिस में बग 249 सो चौबिस के अनुसार राष्ठ पती की नवखत करेंगा सम्भिधान में अनुस पर स्ट्रूप से प्राबदान नहीं किया गया है कि राष्ठ पती राज्पती मुख्य नेज अनुसार более 1993 के पतरम सितने नहीं बैयए कर दिया गया और उच्छितम नयायले के बरिश्ठम नयायदिस का श्रम मतली नहोंने यह कहता कि निच्छी किय निच्छे 174 कि यह कहता है कि उच्छितम यायले के तह अनुच्छे 270 यह कहता है कि उच्छी नयायले के नयाय जीसों की नियुक्ति कौन करेंगे आपके राठ्पती जी करेंगे मुख नयाय जीस के अलावा यानि कि जो सर्बोच नयायले या उच्छितम नयायले है उसके जो मुख नयाय जीस होते हैं उसकी नियुक्ति कौन नहीं करेंगे उसकी नियुक्ति आपके यह नहीं करेंगे उसमें क्या होता है वो ओटोमेटिक जो सबसे बरिष्ट होते है वही जो है मुख्य नयायदीस चुन लिए जाते हैं अगर मुख्य नयायदीस के अलावा कोई नयायदीस है उसकी नियुक्ति के पहले मुख नयायदी से क्या करेंगे आपके राष्टपती जी जो क्या करेंगे परामर्स करेंगे यानि कि और परामर्स करेंगे और परामर्स करने के बाद राष्टपती जी इन से परामर्स करेंगे अगर राष्टपती जी को मुख नयायदी से ये सिपारिस करते हैं या है क्योंकि आपको पता है बरिष्टम नयायदीस कोई देश का मुख्य नयायदीस नियुक्त किया जाना चाहिए आपको पता है उच्छितम नयायले के अन्य नयायदीस की राय मानने के लिए भी बाद है ठीक है चलिए राश्पति द्वारा चमादान के बारे में बात करते है सम्मिधान के अनुच्य बाततर के तरह राश्टपति को चमादान तता कुछ मामलों में डंडा देश के निलम्मन परयार या फिर लगुकरण की सक्ति दी गई है राश्ट पत्य को निम लिखित मामलों में चमा तता दो सिख्धी के निलम्मन पर्यार या लगुकड़ की सक्ति प्राप्त है यानि कि सेना न्यायलों के द्वारा दिये गए डंड के मामले में मिरत्यु डंडा देश के सभी मामलों में जिसमें फांसी या फिर किसी वितरे की मिरत्यु डंड दिया गया है उन मामले में उन सभी मामलों में जिन हैं डंड या फिर डंडा देश ऐसे विस्यों या सम्मंदी किसी विदके विरुद्ध अपराद के लिए दिया गया है जिस तक संग की कारपाल का सक्ति का बिस्तार हो यानि कि ऐसे मामले में जिसमें संग की कारपाल का क्या हो उसका बिस्तार हो यानि कि वो संग छेत्र का बिस्तार अगर यदि है तो उसमें आपका क्या है राष्टफती जी जो है छमादान का उसमें क्या है इनका हख बनता है यानि क इसमें बात चलाई जा सकती है कि यहने छमा दान दिया जाए या ने दिया जाए, ठीक है? तो यहाँ पर छमा का मतलब क्या होता है? छमा का मतलब डंड से पूरी तरह से मुक्ती से होता है, डंड के, अगर हमने आपको छमा करते हैं, तो जाओ, जी ले अपनी जिंदगी, जा जा, सिमरन जी ले, यानि की चमा कर दिया जा, तो यहाँ पर क्या है जिमरन जो अपनी जिंदगी जी सकती है, ठीक है, चलिए, तो सिमरन को जिंदगी किस तरह से जीना पड़ेगा, ओ भी देखते हैं, आइए, समझते हैं, राश्पती के चमा दान, पांच पिरकार के होते है हैं खासकर सबसे पहरा जो है लोस्फटी लंबन मिरत्यू को अस्थाई रूप से निलंबित किया जाता है न्हीं कि सिमरन तो मरेगी अभी उसका कुछ दिन के लिए का कर दिया यह रोक दिया यह निकि जते आज कल उसकी फाशी क्योंनी है तो उसका क्या सी जो है कुछ दिन के लिए निलम्मित कर दिया गया इसत लिख2,ऺशज़,व उसको फांसी दिया गी यानि कि मरे गी मरेगी थिए चलिए परिहार देख लेते हैं परिहार में क्या होता है डंड की प्रिकृति में परवर्तन किए बेना डंड की मात्रा को कम कर दिया जाना यानि कि मान लीजी आपको 20 साल की सुझा दी गई है तो आपको 10 साल की सजा कर दिया जाना बिराम की अगर बात करना तो किसी बिजेस कार से डंड की कठोरा डंड को मात्रा को कम कर दिया जाना लगू करण की बात की जाना तो डंड की केंदरी विधायका के बारे में अगर बात करें और राज्जी विधायका के बारे में सामन विधायकों के संबंद में अगर देखा जा तो सुकृति दे सकता है अस्विकार भी कर सकता है और बापस कर सकता है स्विक्रती दे सकता है अस्विकार कर सकता है और बापस भी कर सकता है सामन विद्यक किता है स्विक्रती दे सकता है स्विक्रती दे भी सकता है अस्विकार कर सकता है अस्विकार भी कर सकता है लेकिन बापस नहीं कर सकता धन विद्यक को ठीक है ठीक है संभिदान संसोदन विधायका में प्रत्वत नहीं किया जाता हूँ कुई कि राजभिधयका कर देश जो है को राजपती के लिए क कर सकता है आरचित कर सकता जाना तो राचपती के लिए वह बेज chain को राजबाल तोस्ट में सीकर्ती दे सकता है असीकार भी कर सकता है इस तरह से होता है चलिए नेक्स देखते हैं आपात कालीन सक्तियों की बात करते हैं राश्टी आपात गोस्ट करने की उद्गोस्टना अनुच्छे 352 के अंतरकत है राज्यों में संभिधानिक तंत्र की बिफलता पर वहां आपात का गोस्ट करने की उद्गोस्टना अनुच्छे 356 के तहित है बित्ती आपात गोस्टना की बात की जाए तो अनुच्छे 356 के तहित दिया गया है ठीक है अब भारत में बित्ती आपात अभी तक एक भी बार नहीं लगा है जो आपात का लगाया था हमारे इस में जो हमारी जो इंद्रा गांदी जी थी इनके त्वारा कौन-कौन से है राष्टी आपात घोसित करने की उद्गोसना अनुच्छे त्वावन में राज्यों में संविधानिक तंतरी वेफलता हूँ वहाँ पर क्या है आपात काल की गोसरा जब करते हैं तो वो क्या है अनुच्छे 356 के तायट ठीक है इंद्रा गांदी की द्वारा जो आपात का लगाया गया था वो जो था आपका अनुच्छे 302 के तायट लगाया गया था चलिए राष्टफती की बीटो सक्ति पूर बीटो जब राष्टफती किसी बिदय को अनुच्छी नहीं देता है तो यह कहा जाता कि राष्टफती ने पूर बीटो की सक्ति का प्रियों किया है राष्टफती बीटो की सक्ति का प्रियों गैर सरकारी का मतलब यह है कि वो बिदेयक जो संसत के किसी सदस्त के द्वारा नहीं पेस किये गए है ठीक है निलम्मर्न कारी बीटो कि अगर बाद की जाए तो जब राश्टफसी किसी बिदेयक के प्रभाव को निलम्मित रखने के लिए अनमती देने के लिए अपने पास प्रेशित विद्यक को संसत के लिए पुनर विचार के लिए बेजता है तो यह कहा जाता है कि उन्होंने निलंबर कारी वीटू का प्रियो किया जाता है किया है यानि कि माली जब किसी विजिएक के प्रभाव को निलम्मित करने के लिए तो क्या है उसको क्या कहते हैं अपनी अनुमती देने के लिए अपने प्रेस शुर से विजियक को क्या करते प्रियोग किया है ठीक है यानि कि पूर बीटो में क्या होता है इसमें मना कर देता है निलंबनकारी बीटो में पुनर विचार के लिए बेज देता है और जेवी बीटो का मतलब होता है जेव में रख लिया ना तो वो मना कर रहा है और नहीं क्या कर रहा है वो पुनर विचा लिए चलिए चलिए साथी व बगत करते हैं बारस के राष्ट्वति तथा उनका कारिकाल देख लेते हैं हमारे कुछ राष्ट्वती यो है उनका समयकाल औ संत्रों करने सब्सदेख कर सेर्व से पहले राश्टरती देखते हैं हमारे डॉक्टर राजिन परसाथ, कारकाल की बात किलिए तो 1950 सी लेके 1962 तक, सर पले रादा किस्ननद आपके 1962 सी लेके संकर्दयाल सर्मा 92 सिले के सत्तानवे तक क्यार नाराएन 97 सिले के 2002 तक डॉक्टर ए पी जे अब्दुर कलाम 2002 सिले के साथ तक प्रित्वा पाटेल सास से लेकर भारे तक पिड़ा मुखर जी बारे सिले के सत्र तक रामनाथ कोविन 2017 से लेके अभी परतमान में हैं कारवाग राश्वति की बात करें तो बीबी गिरी तीन महीं से लेकर 20 जुलाई 2019 तक रहते हैं नियाय मूर्थी मुहम्मद इदायत अल्ला 20 जुलाई से लेकर 24 जुलाई 2019 तक रहते हैं बीडी जत्ती sotanta जैसे हैं प्रमा away राज्षपती के रूप में कार करते हैं ठीक है यहोगया आपका राज्षपति और उनके कार कारी इतना ही करते हैं आके हम बास करते हैं साथियो चलो इस्थानी सुसासन के बारे में हम लोग शुरुआत कर लेते हैं इस्थानी सुसासन को हम थोड़ा समझ लेते हैं इस्थानी सुसासन के बारे में जो प्रमुक जानकारी उसको खमेशने हैं थोड़ा बड़ा हो रहा है इसलिए मैं थोड़ा जल्दी और थोड़ा सौट में पढ़ानी कोई से करूँगा तो आधिनिक पंचाईती राजवियस्ता का प्रारम कहां से होता है तो सुतंता जैसे यह में प्राप्त हो जाती है उसके बाद सामाने जनता को विकास प्रणाली के साथ नागिरिकों को विकास की प्रक्रिया से जोडने का प्रयास किया लेकिन नागिरिकों को अधिकार नहीं दिये गए ते जिसकाड़े है सरकार अधिकारियों तक सीमिस रहे गया और असफल हो जाता है यानि क्या असफल हो जाता है दो अक्टूबर उन्निस सो बावन क चलिए आके देखते हैं तो एक नजर डाल लेते हैं भारत की जो संद्चना है उसको थोड़ा डालेते हैं भारत जो बटा हुआ है वो आपके इस तरह से काम करते हैं यानि कि नगर निगम या महानगर पालिका नगर पालिका और नगर पंचायत के बारे में ठीक है जो नगर पालिका नगर पंचायत और नगर निगम काई में बटा हुआ है वाट्स में बटा हुआ है ठीक है इसके बाद दूसरी तरफ आ जाते हैं बिलोग या तहसी लिए ता का गाउं में यानि की विलेजेश उसमें आ जाता है आपका गिराम पंचायत और गिराम सभा ठीक है तो इस तरह से हम इसको पढ़ने वाले हैं तो आईए समझते हैं आगे चलिए आदुनिक पंचायती राज विवस्ता का प्रारम के बारे में हम बात कर रहे हैं तो भारत में बेटे सास को ने स्थानी स्वायत संस्ताओं के इस्ति जांचने वह उसके संबंद में सिपारिस करने के लिए 1882 तथा 1907 में साही आयोग का गठन किया गया था किया था ठीक है तो आई ये कुछ समितियों के बारे में बात कर लेते हैं जो इस्थानी स्वासास से संबंदे थी तो सबसे पहले बात करते हैं बलवन्तराय मेहता समिति यह आपके बलवन्तराय मेहता तो समदायक विकास कारिकरम और राश्टी पिरसार सेवा के असफल हो जाने का पंचायती राज विवस्ता को मजबूत बनाने के लिए सिपारिस करने के लिए 1957 में बलवन्तराय मेहत गठित करने का सुजाव दिया था ठीक है चलिए आके बात करते हैं मेता समीजी की सिपारिसों को एक अपरेल उनीस सो अठावन को लागू किया गया था इसके सिपारिस के आधार पर राजिस्थान नामक राजिय में आपके बिधान राजिय की बिधान सवा में दो अधियम पारित किया था इस अधियम के प्राजब्धानों के आधार रपास दो अक्टूबर उनीस सो अठाव को राजिस्थान के नागोर जिले के बगदरी नामक गाउं में पंचायती राज विवस्ता का क्या किया था उद घाटन हुआ था इसके बाद उनीस सो अठाव म शुरुमाद हो जाती है जैहारी असो क मैता समिति की बारे मात कर ले थे 1977 में अस्वक मेता समिति का गठन किया था इस अमीति में 1378 में अपनी रिपोर्ट के इन सरकार को सौपती थी जिसमें कोल एक सो बतीष सिफार से की कही थी इसके बाद बात करते हैं डॉक्टर पीवी के राव समिती 1985 में डॉक्टर राव की अदिश्था में एक समिती का गठन किया गया था और यह कार सुपा गया कि ग्रामीड बिकास था गरीबी को दूर करने के लिए पिरसासिनिक बवस्ता पर सिफारिष करें इस समिती ने राज इस्तर पर बिकास परसद जिला इस्तर पर और मंडल इस्तर पर मंडल पंचायत था गाउं या ग्राम सवा के गठन की सिफारिष की थी किसने डॉक्टर पीवी के राव समिती के द्वारा चेलिए इसका डॉक्टर एल एम सिंद्वी समिती के बारें बात करें लच्मी मल सिंद्वी या एल एम सिंद्वी के बारें बा इसकी तता साथ में एसो जाब दिया था कि गाउं या कर ग्राम पंचायतों को अधेक बित्य संतादन उपलब्द करा जाएं कि इसके दोरा लच्छी मल सिंध भी चलिए आगी बात करते हैं पंचायतों की फिर इस्तापना की जाती है आपके पंचायतों का एक उसमें हम देख भावे लागू हो जाता इसके लिए संविधान में एक नया भाग भाग नो जोड़ा गया तता अनुच्छी 243 का से अना तक जोड़ा गया तता अनुच्छी 11 का प्रापधान किया गया था इस संविधान संसोदन के उतारा महलाओं के लिए महलाओं महलाओं के लिए आपक सबसे जादा सबसे पहले आपका जिला परसद इसके बाद इसके बाद ग्राम ठीक है तो डिस्टिक लेवल पर आपकी जो की जिला परसद या जिला पंचायत ब्लॉक लेवल या खंड के लेवल पर होगी आपकी मंडल परसद या ब्लॉक समिति या पंचाय समिति और गाउं या कैं बेजि लेबल की यह बात की जाए तो ग्राम पंचायत या ग्राम सभा इस तरह से आपका कार भुगा ठीक है तो तो 33 में सम्ई जंसोतनों पंचायत का जो कारेकाल रखा वह ये पांच वर्स निश्चत किया गया था थिक है, पंचायतों के इस्तगन तदा निरस्त होने की स्थिति में छे महा के अंदर, यर छे इसलिएं बीटर चुनापकराना अनिवार कर दिया गया था, धायसमें समयधान。 सबसे निचले यानि की गराम सबा या गराम पंचायत के गठन का प्राब्दान किया गया इसके बाद मद्दिवर्ति या खंड इस तर पर चिला पर प्याध़ाई के गठन का पराबदान गया था यहाँ पर आप लोग देख सकते यहांως पर प्रिस्ताथ ब्लॉक एंड ब्लॉक और पंचयद खे संकल्रों गठन की ठीक है यहांँ कि पहले उपर जिला उसके बाद फिर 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 ग्राम है चलिए आगे बात करते हैं चलिए पंचायतों की संद्चनाई की बारें बात चलिए जिन राज्यों की जंसंक्या बीस लाग से अधिक नहीं है बहां मद्वर्ति इस्तर पर छेत्र पंचायत का गठन नहीं किया जाएगा यानि कि ब्लॉक लेवल पर यानि कि यह जो बीच वा ठीक है मद्वर्ति इस्तर का अध्याच जिला पंचायत का सदस्यों को पंचायतों की बैठक में मत देने का अधिकार होता है ठीक है सुम्या गया चलिए आगे बात करते हैं महला आरच्छट के बारें बात कर लिए तो पंचायत में अनुच्छे 243 डी के तैद महलाओं को 33 परसेंट आरच्छट पिरदान किया गया था अगस्त 2009 में आपके पंचायती राज में महलाओं के लिए 50 परसेंट आरच्छट को कैविनेट ने मंजूरी पिरदान कर दी ती जिससे बिहार हिमाचल पिरदेश मद्ध पिरदेश और उत्तरा खंड मद्ध पिरदेश और यह पंचायती राज से समंद्धित कुछ अनच्छेतों के बारें बात कर लेते हैं तो पंचायती राज समंद्धित उपवंध भाग नौ में दिये गए अनुच्य ठिक है तो देख लेते हैं अनुच्छे 243 में सभी लोग जानते हैं परवासाने दी गई हैं 243 का ग्राम आपकी पंचायतों की रचना यह काखा गा है ना या यह कर सकते हैं ठीक है यह संम इसी तरह से कार करेगा इसकी बाद अनुच्छे 243 घा, स्थानों का रच्छड, अनुच्छे 243 अड़ा पंचायतों की अभी अनुच्छे 243 चा सदस्टों के लिए आयूग गिताएं続 236 पंचायतों की सकतिया प्राधिकार अर अक्तरदायित और तरदात है अनुछ 243 जा पंचायतों द्वारा कर अधिररूपित करने की सकतिया और उनकी लिए अनॉच्छ 243 जा भिठती ए brauchen के लिए बे नहीं कुन ऐसे चेत्र जिन पर इसका लागू नहुना अनुशे 243 रड़ा विद्वान विदियों और पंचायतों पर बना रहना और 243 अना निर्वाचन संबंदी मामलों में नियायले के स्थितेप का बर्डन के बारे में यह पिराब्धान किया गया है ठीक है चलिए आगे के बात करते हैं पंचायती राज संबंदित महतपूर समितियों के बारे में बात कर लेते हैं बलवंतरा महता के बारे में बात की था तो इसके बलवंतरा महता के अध्यस्ता में महता समिती का इस्थापना की गई थी उन्नीस सथापना की गई थी उन्नीस सथापना की गई संथाँनमं समिती निशाट्टी उन्युवाचन की रूप रेप का संबने अध्यาน करन adhyan के बारे सौक महता समिती मूज्इ सतत्तर यानि की पंचाइटी राज के मूल है प्रसासनिक राहांचे समभन तत्व के बारे में इस्सेपारिस की दे दान्ते बाला समिती उन्हीस एथस्तरीय योजना का स्वरूप हनुमंत राय समीती 1984 जिला इस्तरीय यूजना का स्वरूप जीवी के राव 1985 में इसका गठन किया गया था गिरामीर विकास के लिए प्रसासिनिक समाय यूजन गरीवी निवार कारकिरम ठीक है एम एल एम सिंद्वी समिती 1986 लोक तंत्र एवन विकास के लिए पंचायती राज संसाओं का पुनर ससकती करण के बारे में प्राबधान किया गया था पी के थुंगम समिती विस्थानी निकायों की संविदानिक मानता की अनुसंसा की थी या इन्होंने सिफारिस की थी वन्त राव महता ने सिफारिस की थी भारत के संविदान का अनुस्थे 40 राजी सरकार की गिराम पंचायतों का विवस्तित करने का निर्देश देथा है जो की आपका एक नीच निर्देशक तत्व हैं पंचायती राज का आधार लोक तांत्रिक बिकेंद्री करण हैं संवि दिवर्ति यानि की ब्लोक लेवल बाला था उसके उसका उसका प्राबधा निकिया जाएं यानि की जिला और गाउं से संब्दित किया जाए ठीक है अनाचर प्रदेश में पंचायती राज परणाली लागू नहीं है भारत में पहला नगर निगम चिन नहीं में स्थापित किया गया था पंचायती राज संसा अपनी निदी हेत्व सरकारी अनुदान पर निर्वर होती है ठीक है पंचायत भारत में पंचायती राज अधिनियम 24 अपरेल 1993 को पूरे देश में लागू हो गया तेहतर में संब्दान संसोदन में भाग नो तथा ग्यार्मी अंसूची जोड़ी गई थी पंचायती राज प्रणाली में ग्राम पंचायतों का गठन ग्राम इस्तर पर होता है तेहतर में संब्दान संसोदन द्वारा पंचायती राज संसाओं के लिए प्रत्याच्छेवं गुप्त मतदान का प्राबदान किया है पंचायत के चुनाव हेतू न रवाचन नामावली में जो नामदर्ज होते हैं उन व्यक्तियों को सामुईक रूप से क्या कहा जाता है ग्राम सवा कहा जाता है ग्राम सवा में 200 या उससे अधिकी जनसंग क्या होना आवस्यक होता है ग्राम सवा की बैठक बर्स में दो बार होनी आवस्यक है इस बारे में स तो बो बुला सकता है कौन गिराम परदान ठीक है चलिए आगे बात करते हैं जिला पंचायत राज जिला पंचायत राज अधिकारी या छेतर पंचायत द्वारा लिखेत रूप से मांग करने पर अतवा गिराम सभा के सदसों की मांग पर पिरदान 20 दिनों के भीतर बैठक ब पांचे वाकी उपस्तिती अनिवार होती है ठीक है मैं बता चुका हूँ ये कोरम बोला जाता है या गड़पूर्टी जिसे कहते हैं यदि एक वट्टे पांच वाक अगर नहीं है तो आपकी बैठक नहीं होगी दरवार बैठक के लिए पांचे वाकी भी आविस्चकता न आता है तता कुछ अनि सदस्य होंगे ग्राम सवा में एक हजार की आवादी तक एक ग्राम पंचाइट सदस्य या बार सदस्य होता है दो हजार की आवादी पर ग्यार सदस्य तता तीन हजार की आवादी पर पंद्रे सदस्य होते हैं चलिए आखे बात करते हैं पंचाइट पंचायत समयती तता जिला परिसद को स्यूकार किया गया था गिराम पंचायत के बारें बात कर लेते हैं गिराम पंचायत के सदस्त गिराम सवा द्वारा चुने जाते हैं पंचायत के सदस्त की उम्र 21 वर्स से अधिक होनी चाहिए यानि कि 21 वर्स से कम नहीं होनी चाहिए ग पंचाई समिति के बारे में बात की जा तो यह है पंचाईती राज विवस्ता का मद्ध वर्तिया का हैं ब्लॉक लेवल का आपका इस तरह है ठीक है सर्पंच या प्रिधान या पंचाई समिति के सदस्य होते हैं यानि कि सर्पंच या प्रिधान पंचाई समिति के क्या होते ह सदस्य होते हैं ठीक है इसके मुख्य प्रसासने का अधिकारी को खंड विकास अधिकारी कहा जाता है राज सरकार द्वारा पंचायती समिती को अनुदान दिया जाता है चलिए आगे बात करते हैं जिला परसद के बारे में यह दी बात कर लिजाए तो गिरामीड स्वसासन सं अधिका कारी करता है सभी पंचाय समिती के प्रदान लोकसवा सदस राज विधान सवा सदस और विधान परसद के सदस जिला परसद के सदस से होते हैं तियत्तर में संभिधान संसुदन अधिनिया द्वारा इस्ताफित अनुद से 243 टा में पंचायतों के लिए राज सरकार के बारें बात कर लेते हैं यानि कि नगर पालिका नगर नगर निगम और नगर परसादér का बारें बात कर लेते हैं तो 1 जून इनीस तो 93वे को प्रभावी 74 में सन्सोदन अधिनियम के इसारा सन्दान में एक नया भाग नौका और अनुचित 243 ता से अच्छा तक का प्रापधान किया गया था जो नगर पालिकाउंसे संबन दित था चौतर में संबिदान संसोदन के बारे में जान लेते हैं इसकी अंतरगर नगरी संस्टाउं को कारिकर्व के लिधितर कि भंग हो जाने पर चुनाव कराना अनिवार होगा, ठीक है नगर निगम के बारे में बात कर लेते हैं सर परतम मदरास में पहले नगर निगम की इस्थापना की गी थी यानि कि यह आपका मदरास वाला छेतर में आप लोगों को दिखा देता हूँ चक्कर कहा था इस माईक के बारे मैं बाद आ देता हूँ वो डिश्टर्व होता था यहां पिर नहीं रखः लाता मेरा कीवड़ तो मैं जूम करने में मुझे पर इस Alexis ती ती काफी तो यह बहुत आसद ही रहती है मुझे मुझे जूम करने में पापा या कहें, पिताजी कहा जाता है, नगर निगम का पिरसासन एक परसद करती है, जिसे सामानी परसद कहा जाता है, चलिए नगर निगम के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं, परसद के सदस्यों का कारिकाल कितना होता है, पांच वर्स का होता है, नगर निगम का तो आपके नगर निगम की इस्थापना नहीं की जाएगी चलिए बात करते हैं नगर परसद के नगर पालिका के बारे में नगर पालिका उन नगरों में इस्थापित की जाती है जो न तो बहुत बड़े हैं और नहीं बहुत छोटे यानि 20,000 से जादा और 20,000 से जादा ठीक कि प्रतियक महानगर में महानगर योजना समिती की समिती का गठन किया जाएगा चलिए बात करते हैं नगर पंचायद की बात किया तो यह नगर पालिका की सबसे निचले इकाई होती है नगर पंचायद उन छेत्रों में कायम की जाती है जो न तो एकदम छोटे हैं और ना ही बिल्कुल सहरी जैसे की 10,000 से जादा और 20,000 से कम तो यहां पर क्या किया जागा नगर पंचायत का गठन किया जागा जैसे मैं मैंनपुरी में रहता हूं तो मैंनपुरी में जैसे आसवास के छेत्रों में पढ़ता है आपका करेल, भोगाओं, घिरोर यह जो जो छेत्र पढ बिल्काह का गठन किया जाएगा, ठीक है चलिए आगे बात करते हैं, चलिए विभिन राजियों में बर्तमान पंचायती राजसंस्ताओं के बारे में बात कर लेते हैं, केंदर में एक इस्तरी है यानि की ग्राम पंचायत ही है, क्योंकि यहां पर आपका जिलापरसद और ब्लॉक लेबल का नहीं है। जम्मू कसमेर में यह स्तरी है यहानि कि ग्राम पंचाइढ मणिपुर में ग्रामze के खाल fight pirates 좀 समयती हैं उसके बाद मद्य प्रदेश में आ जाते हैं तो मद्य प्रदेश में दो इस्तरी है एक ग्राम पंचाइट दूसरा पंचाइट समिती तीसरा है करनाटक वाला चेतर यहां पर आप देख सकते हैं करनाटक करनाटक में आपका ग्राम पंचाइट और दूसरा पंचाइट समिती है तीसरा onidyall wala च्हेत्य आपका उर्याम थेसर संवित्य तेसरा एब इसके बाद है लिए बात करते हैं आगे तो ंपका उत्तर प्रदेस वा ले चेत्र की ऐ Souls के बाद की जाए तो गिराएप उसके बाद महाराश्च Western-eam तो आपका गिराम पंचायद पंचायद समयती तथा जिला परसद इसमें जिला पंचायद सामिल किया जाते हैं कि चलिए इसके बाद 23 प्रदिश तरी यहाँ पर हंपका उत्रकंड उत्रकंड आप देख सकते हैं यहंऐ पर यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं ते ज van तENTर्गे शिर्टक सैंवला जाट सर्फ लोगज्णा जारी तो इसमें बात जिला पंचायद गुजरात कहां पर है आप यहां पर देख सकते हैं गुजरात ठीक है यहां पर उपर मैंने लिख दिया है जिला पंचायद पंचायद समिती और किराम पंचायद चलिए आगे बात करते हैं ठीक है इसके बाद कर लेते हैं विबिन राज्यों के पंचायद सम अब बात करते हैं अब बात करते हैं संभीदान के महतपूर अनुच्छिदों के बारे में ठीक है तो यह सबसे पहले इसका हलका सा डिटेल जान लेते हैं हमारे संभीदान में किस तरह की क्या पिरक्रिया है मैं पता चुका हूँ पूरा A to Z में आप लोगों को पता है लेकिन फिर भी में आपर लिख लिए हमें ने तो भारती संसाथी प्रणाली की सरकार बाला एक प्रवता संपन समाजवादी धर्म निर्पेच लोक तंतरात्म गड़राज है यह गड़राज भारत के संभीदान के अनुसार साथे से ठीक है यह संभीदान सबाद वारत 26 नमबर 1949 को पारित हुआ था और 26 जनवरी 1950 को यह प्रवावी हुआ था बारत का संभीदान दुनिया का सबसे बड़ा लिखे संभीदान है इसमें कुल 465 अनुच्छेद बारे अनसूचिया और 22 भागों में यह बिव प्राबधन किया गया है कि अनुच्छे इक बना करता है कि भारत राज्यों का संग होगा यानि कि संग अनुच्छे दो अनुछे दो में क्या दिया कि है संसत बिदी द्वारा नए राज्य बना सकती है तता पहले से अवस्तित राज्यों के छेत्रों सीमा और एबम नामों में परवर्तन कर सकती है मान लीजिए ऐसे मान लीजिए आपका ये वाला जो छेत्र था बॉम्बी प्रेसिडेंसी था तो बॉम्बी प्रेसिडेंसी मान लीजिए उस समय आपका ये इस तरह से ये जो माराष्ट वाला छेत्र है माराष्ट वाला छेत्र और ये इस तरह से आपका ये गुजरात वाला कर दिया जाए या किसी राजी को क्या कर दिया जाए राजी को राजी की सीमा बढ़ा दी जाए ये किस के अधिन आती है संसद के सक्ति के अधिन आती है तो इस किस में प्राब्धान किया गया है अनुच्य दो में प्राब्धान किया गया है ठीक है अनुच्य पांच के बारे मागरिक्ता के रूप में ठीक है मौलिक अधिकारों की असंगत या उसके अलपी करने वाली विदियों के बारे में प्राब्धान दिया गया है यानि कि आपके अनुच्छे 13 में ये प्राब्धान किया गया है कि मौलिक अधिकारों का यदि कोई क्या करता है मौलिक अधिकार को क्या करते हैं अलपी कर रिया कम करते हैं ठीक है चलिए आईए चलिए अनुच्छे चोदे को देख लेते हैं कानून के समझ समानता ये कई वर में बता चुका हूँ अनुच्छे सोले में क्या है सरकारी नौकरी में सभी सभी को सम अफसर की समानता चाहें वो इस्तरी हो चा के आधार पर लिंक के आधार पर या उसके मूल या जाति के आधार पर ठीक है अनुच्छे सत्रे जो है इस पर सिता का उन्मूलन करता है यानि कि जो आपके छुआ छुद की वीमारी है उसको समाप्त करता है ठीक है अनुच्छेद 19 में क्या है अभी ब्यक्ति की स्वतंता के अधिकार दिया गया है आपके किसमें आपके अनुच्छेद 19 में जो में डिटेल में आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ ठीक है अनुच्छेद 21 क्या है प्राण एम देहक सुतंता का संदख्षण है यानि कि किसी भी हालत में आपको कोड़ भी ब्यक्ति मार नहीं सकता या है कि मतलब सारी दीक सुर्ण चाहिए नहीं कोई आपको माली ये मार नहीं रहा है लेकिन जेल में कैद कर देए ये भी हमें किसी हां अपरादी है तो बात अलग है क्योंकि वो समाच के लिए खत्रा होंगे इसलिए उन्हें जेल में बंद रखा जाने का क्या किया जाता है अनुछेद 25 अनुछेद 21 की बात किया है प्रांत्मिक सिच्छा का अधिकार ठीक है चलिए उसके बाद अनुछेद 25 में बात किया है अंतर आत्मा की स्वतंता मन चाहा काम और धर्म के प्रिचार प्रिचार की स्वतंता मैं हिंदू हूँ तो अपने धर्म का प्रिचार कर स नहीं बस धर्म परिवतन कराने का अधिकार नहीं है सार करते दोगों को अपने बारे में बता सकते हैं ठीक है अनुच्छे तीस अल्ब संक्य को सेच्छिक संस्थाओं को स्थापित करने तता उसमें पिरसासन करने का इप्रशावा के हैं हिंदू उनके बारे में ठीक है तो अल्फ संक्या मतलब कोई भी धर्म या भासा से अल्फ संक्या कह या फिर किसी अन्य तरह से वो अल्फ संक्या कह तो वो क्या है अपनी मन चाहि भासा में या अपने मन चाहि अपने लोगों का क्या हो सके ब्रद्धी हो सके इसलिए से को पूलभाय को उसी कुछ समझेत है आपको करता है तो आप निया रेम जा सकते हैं और रिट्ट मिकलवा सकते हैं उसके तहनain नियालाय द्वारा जारी की गई रिटों के बारे मैंने बता वी दिया है बंदी प्रत्यची कर्ड़ आपका परमादेश रिट उत्प्रेशड रिट या उत्प्रेशड लेक और अधिकार प्रिश्चा रिट इसके बारे में मैं जब आप लोगों को मौलिक अधिकार पढ़ा का गठन या संग्ठन के बारे में प्रापधन किया गया है अनुच्छे 44 मेंनाग्रिकों के लिए एक समान chaini सांता के बारे में यानि कि चाए वहिंदू हो च्याए मिसलमान हो उसको एक ही भारत देश एक है तो एक ही पिरकारता उसमें कानून होना चाहिए यह नहीं कि मुस्लमानों के लिए अलग हो बैसे हिंदूओं के लिए तो एक ही कानून लाग होता है उसी पर भारत देश जब मोधी सरकार आ गई है तो कुछ इसका भी होगा यारु कि जो दो तीन तरह के कानून उसका भी कुछ किया ज तो अनुच्छे चावालिस में दिया गए कि नागिरिकों के लिए एक समान नागिरिक सहिता होना चाहिए यानि कि एक देश और एक ही कानून होना चाहिए ठीक है चलिए अनुच्छे पैंतालिस की बात की जा तो छे से कम उम्र के बच्चों के लिए अनिवार सिच्छा का प प्राबधान किया गया है अनुच्छे देक्यावन अंतराच्छी सांती और सुरक्षा को बढ़ावा देने का प्राबधान किया गया है किसके लिए राजी के लिए क्योंकि यह राजी के नीत निजिसा तत्तमों में सामिल किया जाता है अनुच्छे देक्यावन की बात किया तो मौलिक कर्तब इसमें दिये गए हैं वो सभी को मैं डेटेल में आप लोग पढ़ा चुका हूँ मौलिक कर्तबियों के बारे में ठीक है अनुच्छे तिरेपन की बात की जा जो संग की कारपालग का संबंदी सक्तियां राष्टपिती में नहेत होंगी यानि की अध्यच नहीं चुना जाएगा यानि की राष्ट उपराष्टपती ही हैं वही पदेन अध्यच होंगे अनुच्छे चोतर एक मंत्री परसद होगी जिसके सीर्षवत प्रदान मंत्री रहेगा जिसकी साहता या सोजाब के आधार पर राष्टपती अपने कार संपन करेग इनको साजर बारत समय आप लोगों समझा जिता हूँ यानि की अनुच्छे चोतर में दिया गया है कि एक मंत्री परसद होगी एक एक राष्टपती के लिए मंत्री परसद होगी सला देने के लिए और उसका प्रदान कौन होगा आपके प्रदान मंत्री होंगे और ये भी इसमें प्रदान किया गया है कि मान लीजिए मंत्री परसद कोई या लोग सवा या राजी सवा कोई पिदय को पारित करा कर भेजती है आपके राष्टपती जी के पास तो उस पर एक बार पुनर विचार के लिए बेज सकते हैं लेकिन पुनर विचार के बाद भेजने के बाद दोबारा यदि राष्टपती जी के पास आता है तो आपको उस पर अनुमती देना बाद दिकारी होगा या राष्टपती जी उस पर क्या करेंगे अनुमती देंगे ये इनके लिए बाद दिकारी होगा अनुच्छे 76 की बात की कि राष्टपती द्वारा महान निया जी की नियुक्ति की जाएगी तो इस तमें महान नियावादी कौन है अगर कोई महापर उस बताना चाहते हैं तो बता सकता है उसके लिए इनामभी में दूंगा चलिए आगे बात करते हैं अनुच्छेद 78 के बारे में तो प्रदान मंत्री का यह करता बहुगा के वे देश क प्रसासनिक एवं बिदाई मामलों तो था मंत्री परसद के नेड़ों के संबंद में राष्टवती को सूचना दे यदि राष्टवती इस प्रकार की सूचना प्राप्त करना आवस्चेक समझे कितने अनुच्छेद में दिया गया अनुच्छेद 78 में चलिए आगे बात क इसको भी ध्यान से आपको अलका सा समझाने वाली बात इसलिए समझा दे रहा हूं वैसे कई बार मैंने बताया कि जब आपका संइक तुबैठक का प्राद्दान किया गया है लेकिन ध्यान रहे संइक तुबैठक धन विदयक पर नहीं की जा सकती और संबिदान संसोदन मे है आपकी क्या नहीं की जा सकती संतुबैठक का प्राद्दान सिर्प और स्राधार विदयक के लिए है संइक तुबैठक का संवे आ गया ना ठिक है तो इसके बाद अनुछे देацион 110 के बारे मिलें बात की जा तो धन विदयक को इसमें परवासित किया गया है अनुछे 111 को से वही बात आ जाती है कि संसत के दौनों सद्वनों दौरा पारिद विद्यक यदि कोई राष्टपती जी के पाद है नहीं दौनों राजिस्वा लोक सावा में कोई विद्यक पारिद कर दिया जाता है उसके बार राष्टपती के पाद बेजा जाता है किसलिए अनुमति के की जाता है तो आपके राश्टति जीए उस विद्य पर क्या करेंगे अनुमती देंगे यानि मना नहीं कर सकते ये प्रादान किसमें किया गया 111 में चली आगे बात करते हैं चली अनुच्छे देख सर्वोच नयायले के गठंका वर्ण किया गया है अनुच्छे देख सर्वोच नयायले का एक अवलेक नयायले होगा इसका अर्थ ही होगा कि यदि सर्वोच नयायले कोई आधिस पर देता है तो वह अन जो नयायले हैं अनिकि अधीनस नयायले हैं आई कोट है बगेरा बगेरा चितने भी नयायले हैं उन सभी में वह जो आध कौन है उसका बारे में बताएगा उसको इनाम तुरंथ दिया जाएगा चलिए अनुच्छ एक सो त्रेसट के बारे में बात किरे लिए तो राजिपाल के कार्यों में साहिता और सुजाव देने के लिए राज्यों में एक मंत्री परसद होगा और इसके सीर्स पर आपका उचे समझे तो वो कारी कर सकता है जो कि आपके राष्टपती जी को ये सकतिया नहीं प्राप्त है किसको प्राप्त है सिर्फ और सिर्फ आपके राजजिपाल को सवब्यवेक की सकतियां प्राप्त है चलिए आगे बात करते हैं अनुच्छ एग 179 के तहट राज्यों में बिदान परसोनों की रचना या उसकी समाप्ती बिदान सवा दौरा बहुमत से पारित प्रस्ता तता संत दौरा इसकी सुख्रिती से संबब है अनुच्छ एग दोसों की बात की जाए तो राज्यों को बिदायका दौरा पारित बिदयक राजजिपाल के समच्छ प्रुस् कोई ब्աार के लिए क्लिए क्लिए यहाई boy बीदाद कर लिया कि उनिग सभड़ कर लिया उसके बार राजिपाल के पास वह पुनर्विचार के बाद फिर से वही विदेका आगया आपकी राजिपाल के पाद तो उस पर अनुमति देना अनिबार होगा मना नहीं कर सकते इस बात का ध्यान रखें ठीक है अनुच्वे 213 की बात कि जाए तो अनुच्वे 213 में राज बिधायका काओं के सत्र में नहीं रहते हुए राजिपाल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार इस तरह से आपके राष्टफती जी को है अनुच्छे दो सब्सक्राइब की बात करने तो सभी राज्जियों के लिए उच्छ नयायले की विवस्ता की गई है ठीक है अनुच्छे दो सब्सक्राइब किया गय के परामर्स के द्वारा किया जाएगा यानि की राजिपाल द्वारा जिला नयायदीस हों की यानि की माली जीए आगरा है आगरा है मेनपुरी है इटावाई इनके अगर जिला इसमें क्या है आपका नयायले है यानि की कोट है तो उसके जो नयायदीस होंगे यानि की डिस बिर्फर में जितने भी जिले ओओ जितने में जितने भी नियाल है उन लेजेश में पर और ऊंच नियालय का नियंचुण होगा अनुच्छे तीन सो उन्ता, वह सो दो सो उन्तालिस केंद्र साथेथ पुरदेस और पिरसासन राज़्टफथी द्वारा होगा यदि उचे समझे तो बगल के किसी राज्जी के राज़पाल को इसके परसासक का अधायत तो सौव सकता है या परसासक की न्युक्ति कर सकता है समझ में आगया गया ना चली आगे बात करते हैं या मैं इसको भी बता देता हूं इसमें क्या तमिल नाडू का जो राजिपाल है उस तमिल नाडू के राजिपाल को आपके जो ये क्या बोलते हैं अंडबाने को बर दीप समू के जो पिरसासन है चलाने का क्या दे सकते हैं अनुमती दे सकते हैं कौन दे सकते हैं आपके राजफती जी रामनाथ कोविंजी ठीक है दोसब वड़तालिस की बात की जाए तो बिदी निर्मार संबंदी अवस्टिस्ट सक्तियां जो हैं वह संसद में नहेत होंगे संसद कोंती होती है आपकी लोगसवा राजसवा पिलस आपकी किसके दारा मिलका बनती है राश्टति के दारा ठीक है अनुछे दोसब निचास की सब्सक्राइब कर सकती है तो इसमें किसी भी तरका कोई बिवाद होता है तो उसमें संसद क्या कर सकती है कोई नेड़य ले सकती है किसके दारा संसद दारा ठीक है कानुन मनाकर चलिए अनुछे दोसब 63 की बात किया है केंदर राजी संबंदों में बिवादों का समाधन करके या परसपर सायोग के छेतरों के बिकास के उद्दिस राश्टति या उंतर राजी परसद की इस्थापना कर सकता है अनुछे दोसब 63 की बात किया है भारत की संचेत निदी जिसमें भारत की सभी मौद्रिक अविश्टियां एकितर रहेंगे बिदी सम्मत प्रक्रिया के बिना इसमें से कोई भी रासी निकाली नहीं जा सकती है यानि कि इसको समझ सकते हैं कि भारत की एक संचित निदी होगी और उस पर पूरा नियंतर किसका होगा संसद का होगा संसद की बि अकस्मित नेदी की स्थापना करेगी या स्थापित कर सकती है जिसमें अकस्मात उत्पन परिस्थितियों के लिए रासी एकत्रत की जाएगी मान लिजिए कोई अकस्मित नेदी आप इमर्जेंसी के लिए कोई वो बना दिया एक मान लिजिए ऐसे मान लिजिए गुल्लक बन तो तुरंट अभी संसंसत का तवाम अट्रम जाटना का काम नहीं तो एकदम अकस्मात बाली जो ने दिया उसमें तुरंट राश्वतिजी पैसे निकालेंगे और तुरंट वहां की मदद विजबा देंगे तो इस तरह के प्राब्धान आपके कर सकते हैं ठीक है अनुच्छ दोसो अस्ती राश्वति हर पांचे वर्स एक बित आयो की स्थापना करेगा जिसके अध्यच के अत्रिक्त चार अन्य वी सदस्योंगे जो राश्वतिजी के पास केंद्र राज्यों के बीच करों के बित्रद संबंदी अनुष्वतिजी पैस करेगा यानि कि इसको हम समझ चलिए अनुष्य तीन सो का की बात की जा तो राज किसी वी व्यक्ति को उसकी संपत्ती से बंचित नहीं करेगा पहले याँ प्राद्दान आपके मूल अधिकारियों के अन्तिरगत रखा गया था पर चवालिस में संसोदन 1978 द्वारा इसे अनुष्य तीन सो का में एक सामा की अनुष्य कर सकती है अनुष्य तीन सो पंद्र संग यो राज्यों के लिए एक लोग सिवा योग की स्थापना की जाएगी अनुष्य तीन सो चौविस की बात की जाएं चुनावों के पर वेच्शद निर्देशन संबंदी समझ सक्तियां चुनाव योग में होगी यानि कि चुनावा का जाच करना उसे निर्देशन देना उस पर नियंतर समीज सभी सक्तिया किस में होगी एक निर्वाच्चन चुनावायोग में होगी ठीक है अनुच्छे 324 की बात की जाए तो लोक सवा तता बिदान सवावों में चुनाव बयस को मतादिकार के आधार प सभां में क्या कर सकते हैं मनुनें कर सकते हैं कितने सदस्यों को दो सदस्यों को ठीक है अन्सूची जञाती का लोगों का बिदान सवाओं में भी मनुनेयन का प्राद्धान किया गया अनुच्छे 3333 के तरह ठीक है अनुच्छे 335 के तरह अनुच्छी जातियां अनुच्छी जातियां तसा अनुच्छी जातियां एवं पिछड़े वर्गों के लिए बिविन सेवाओं में पदों का आरच्छड किया गया है आईए अनुचे 343 की बात की जा तो संगी की अधिकारिक वासा देवनागरी लिपी में लिखी गई हिंदी होगी अनुचे 347 यदि किसी राज्जी में परियाप संख्या में लोग किसी वासा को बोलते हैं और उनकी आखांचा है कि उनके दारा बोली जाने वी वासा को मान उसकी अनुमति राज़्पती दे सकते हैं मैं जैसे मान लीजिए मैं कोई भासा बोलता हूँ चिडिया भासा है नाम की बहसा है उप मुलता हूं तो चिडिया भासा आज से दस्慶ी साल पचास साल बाद कम से कम तीन-चारसो लोगों के दौराइ बोले जाने लगी फिर वह उसको एक राजबहासा की मानता दे जाए तो उसका प्राद्धन उसको अन्वती कौन दे सकते हैं आपके राष्टफती जी उसकी अनमती दे सकते हैं अनुच्छे 351 या संग का करतब होगा कि वह हिंदी वासा का पिरसार उत्थान करें ताकि ये भारत की मिस्रिय संस्क्रेत की सभी अंगों के को ऐसे भरवर के वो दिया जाता है और हिंदी को वो सुविदाइन नहीं दी जाती है चलिए अनुच्छ तीन सो बावन की बात की जाए तो राश्टफती दोरा आपात इस्तिती की गोस्टना यदि बैस समझता है कि भारत या उसके किसी बाग की सुरक्षा युद्ध वाय आ आसपल हो गया है वहां राश्टफती सासन लागू किया जा सकता है तो वहां पर लागू किया जाएगा ऐसे माली जी आपके बुआ बबुआ यह कहें जो आपके चचा वजतीजे थे अईत्तर प्रदिस में जो लड़ रहे थे तो लड़ते लड़ते इस्तिती ऐसी आ जा करके जिससे क्या है बोर्ट प्राप्त कर सकें इससे यदि आपके जो राजपाल थे वो यह रिपोर्ट पेस कर देते कैसे यार चचा बतीजे बहुत ज्यादा बुरी तरह से लड़ रहे हैं चचा बतीजो पापा और यहां पर जो जो आपका कार है जो भी संसदी है बिदा कर सकता है जो कि अभी तक भारत में एक भी बार नहीं की गई है चलिए आगे बात करते हैं अनुच्यों 365 की यदि बात की जाए तो यदि कोई राज केंदर द्वारा भेजेगा किसी कारिकारी निर्देश का पालत करने में असपर रहता है तो राष्टपती द्वारा है कि अकले स्याहत की जब सरकार थी तो केंदर जैसे मान लीघे केंदर ने कोई आदिस जी आया कि कोई कारेकार निर्दिस था को आसके ऐसे तो दौनों आपस में लड़ रहे थे तो राष्ठप्ति की समझते हैं कि सम्विदानिक तंत्र क्या है फिर सासन संविदानिक तंत्र के अंडूप नहीं चला रहा है बसकी डराम बाजी और यह चल रहा है तो राश्टपति अपने हाथों में उस राजी का सासन ले सकते हैं ठीक है अनुच्य 302 की उनिवर्ट का इस कि राजियों के लिए विसेज शेत्रों के विकास कि लिए राजी करसकता है जैसे माराष्ट, יुजिरावत, परनागा लेंड मरीपूर आध जैसे राज्य है ठीक है इसके अनुच्छे 394 की बात की जाए तो राष्ट पती को अपने अधिकार के अंधरकत इस अम्विदान का हिंदी वासा में अनुबद कराने का अधिकार दिया गया है ठीक है अनुच्छे 395 की बात की जाए तो भारत सरकार जो कि आखिर अनुच्छे दें बारत सरकार अधिनियम और भारत सरकार अधिनियम 335 का क्या कर दिया जाए निर्सित कर दिया जाए यानि कि उसका समाप्त कर जाए यह नहीं कि कुछ हमारे कीड़े टाइप की परिजातियां यह कहती है कि भारत देश जो अभी तक जातियां होती है उनको यह समझ में आ जाना है चाहिए कि उन्हें अनुच्छे 355 इसी पर आजा देते हैं कि जो बिटेन के जो कानुन बारत में लागव किया थे उन सभी का क्या कर दिया गयता है निर्सन कर दिया गयता है तक कि भारत का भारत सुतनता अधिनियम जिसके त गय आपके अनुच्छे जो भी पुर्मूक थे चलिए भारत की समेदान की अनसूचीय के बारें बात कर लेते हैं तुसरी में राज और उनके संग्राज चेत्रों का बढ़न किया गया है ठीक है दूसरी अंसूची में राष्टफथी उपर राष्टफथी राज्जьों के राजफा लोक सवा के अद्यत्थ तता अपाद्ध्य राज बिधान सवाह के अधिया स बर्तिओं कि बाए में प्रतिग्यान के बारे में प्राब्धान किया गया आप कि लोग जानते में जवाप लोग लोग पड़ा रहा था तो बताता था कोई बैढि Gay Всhant तो और प्राश्पस पत्ति हैं सभल्य कि जंजाती अन्सूची के बारे में प्रापधन किया गया है चटमी अन्सूची में क्हा किया गया असम मेगाले घ्रुपळा मिजोर म्यगिं युफ्वैं सेंग सूची राज सूची संबर्ती सूच चैनल संबर्ती सूचि के बारे में प्राद्धन किया गया है यानि कि तीन सूचियां दित गुई है, छे बारतों से हैं सनफिभारे सूची संबर्ती सूची के ठीक है चली आगे बात करते हैunk 8 je मानिता सब्रासुमाल workshop को जगह दीगे इसमें किस्तनी ये वरतमायने वासा हैं बाइस वासा हैं नुमी अंसूची में बिसिष्ट अधिनेमों और बिदीनेमों के सत्यापन के प्राद्धन यानिकी भूम सिदार के बारें प्राद्धन किया गया है दस्मी अंसूची में दल परवतन के आधारपन निर मैं संविदान संसोदन पढ़ाऊंगा तो थोड़ा सा आपको रिवीजन हो जाएगा चलिए आगे बात करते हैं चलिए साथ यो बात शुरू करते हैं भारती संविदान का संसोदन के बारे में तो संविदान संसोदन भारती संविदान संब्धान संसोधन भारती संब्धान में परिवरतन की प्रिक्रिया होती है जिसके द्वारा आप संब्धान के जो अनुच्छेद है उसमें क्या कर सकते हैं परिवेतन कर सकते हैं या कोई नया संब्धान संसोधन की सोरी कोई नया अनुच्छेद जोड़ सकते हैं ठीक है तो तो संविधान परवरतन की प्रिक्रिया होती है ये परवरतन भारत की संसद द्वारा किया जाता है या लोकसभा, राजीसभा और राष्टवती जी के द्वारा मिलकी किया जाता इन्हें संसद के प्रितिक सदन में परयाप्त बहुमत की द्वारा अनमोधन या समर्थन प्रा की गई है इसामन वर्क के जो गरीब हैं उनको ठीक है बारत का सरवच नहाल है कि अनुषा संविदान में किया जाने वाले पिर प्रतियएक संसोधन में कोई मुझकी मूर भावना क्या है उसमें कोई परिवर्तन ना है यानि कि आप जोड़ सकते हैं जिससे कि क्या हो लोगों को लाब पहुंचे ठीक है सुप्रीम कोट ने उनीस सो सरस्ट में सबसे पहला संविदान संसोधन किया था यह संसोधन गोलक नाथ बना पंजाब र संसोधन ने 24 में संसोधन को अधिनिये में द्वारा प्रिक्रिया दी थी जिसके हमसा संविदान के किसी भी संसोधन उसके मूल भावनाओं को संसोधन पर रोग लगा देगी यानि कि संविदान में बरतवान सीमा आपके केसवा नंद बनाम केरल राजिन के द्वारा लगा गई थी उस मामले में सुप्रीम कोड ने का था कि संभिदान में संसोदन इस प्रिकार का होना चाहिए यह कि मूल भावनाओं को छती न पहुंचे यानि कि इस तरह का होना चाहिए कि संभिदान जैसा है बैसा ही वरा रहा है वस उसमें कुछ अगर जोड़ना चाहते हैं संसत के किसी वी सदन में बिद्यक को पूर इस्थापित करके की जा सकेगी बिद्यक को किसी मंत्री या गैर सरकारी सदस उदारा इस्थापित किया जा सकता इसमें सरकार बहुत सवरी राश्वती की पूर अनुमती यानि पहले से अनुमती लेना अनिवार होगा बिद्यक क को डोनों सद्र नों में संसस्वा संख्या कि बहुमत तता उपस्त का ब्राववास कि को तरन में अलग ब्रावदान् नहीं होता कि संभिदान संद्दन में कई बार पता चुक हूं संस्दन में और धन-विदय कि जब कोई है तो अस क्वेज़िया का प्राद नियुक्त प्राब्दधन नहीं होता कब प्राद नोगा जब आपका विजा जाएगा राश्वती बिद्यक पर अनुमती देने के लिए बाद देङ़े वह न तो अपने पास रख सकते हैं और ना ही इस पर पनरविचार के लिए इसे वापस बेज स किसे संविदान संसुदन को राठवती अनुमती के बाद आपका विद्यक या बिल अधिनियम बन जाएगा और संविदान में इसे अधिनियम की तरह जोड़ दिया जाएगा ठीक है चलिए आगे बात करते हैं कि संब्चान संस्दंत्र तरह से किये जाते हैं सबसे पहला संस्द की साध्र भाहमद द्वारा ठीक है संसद में दोनौना सद्रनों द्वारा साध्र हावार से यानि सिंपल मेजरूरिटि से ये वेवस्ता नुच्छे 368 की सीमा से बाहर आती यह थिक है इसमें अनुच्छे दो अनुच्छ तीन अनुच्छ तीयस्तर दोört अनुच्छे तीन जो और COMC नेउन लिखा है वह आप संस美दान के जातर उपवंदयों को संस junt संस Trevor किया जाता है यानि फिर्थियक सथन के कुल सथस्यों का बहुमत तद पिर्थियक सथन के उपस्थित और मत्रान करने वाले सथस्यों का दो यह आई बहुमत आवश्यक होता है इसमें मूल अधिकार और राज के नीत नेत तक तत्व सामिल होते हैं और भी कई हैं जिनकी यहां जरूरत नहीं है चलिए तीसरा जो तीसरे की बात की जाए संसत के विशेष बहुमत तक राज्यों की श्यूगरती द्वारा संसोतन यानि कि संसत के को अनुमती देना होगा जैसे मान लिए कोई विद्यक है उस पर अनुमती मिल गई आपकी राजिस्वा लोक्सवा कि उसके बाद आपके राजिस्तान जम्मू कस्मीर इमाचल प्रदेश उत्तरा कंडियानी कम से कम 29 राज है 29 मैं से आप ऐसे मान लिए 29 मतलब 15 मतलब ऐसे म अनुमती देनी होगी राजियों के राजियों के लिए कोई समय सीमा निदारित नहीं की गई है कि वो इतने समय में अनुमती दे या उतने समय में इस में आता है अनुचे 368 अनुचे 368 अनुचे 368 यानि खुद जिसके राजियों के भूमि सुधार कानूनों को नमी अनुची में रखकर नयायलों के अधिकार छेत्र से बाहर कर दिया गया ठीक है अनुचे वो सरी सातमा संविदान संसोदन की बात की जाए तो 1956 में किया गया था राजियों के पुनर गठन से के संबने में प्राब्दान था इसमें आपके पुनर गठन के तहित आपके चौदे राज है था छे के इनसाथित प्रदेश तीन सिरेडिया आ बासा को भी वाद्द कर दिया गया था अनुचे शमिदान संसोदन तरह बात की जाए तो 1965 में किया था पुर्त गाली आदिपत्त वाले गोवा और दमन दीप को भारत का अंग बना दिया गया था क्यों से यानि के पुर्त गाली आदिपत्त वाला कौन कौन से आपका गोवा यहां पर आप देख सकते हैं, दमन और दीव को किस चीन लिया था, आपके पुर्त गालियों से चीन लिया था, कब? उच्छे चब बहुँ सरी संबिदान संसोदन चबशी की बात की जाए तो उनीस सो एकतर में इसका किया गया तो राजाओं के प्रीवी प्रीवी और विसे साधिकार समाप्त कर दिये यह थे यानिकि जो उपादियां बगया रहा थी वो सारे समाप्त कर दिये गये थे कि 21 मात संसोदन 1973 में किया गया था लोग सबाकी 525 सदस संग्या को बढ़ा कर 545 कर दिया गया तथा केि धिसर गठाटर कर 20 कर दिया गया डिके 35 में संसोदन 1974 में किया गया था Sिक definite को साहराज 대한 के रूप में भारत में सामिल कर लिया गया था जिसको समाप्त कर दिया जा था उनीज सो बाहतर मैं ठीक है वह सुरी चैतर में ठीक है तो पहतिसमा जो राज भो सरी 35 समयदान संसोदन सिक्यों को सहराज की रूप में बाहरत में सामिल कर लिया गया था इसके बाद 42 मा समयदान संसोदन 1976 में प्रिस्ताब नामें पंतनिल पेच समाजवादी तथा खंटेसा जैसे सब्द जोड़े जाते हैं राष्टफती मंत्री मंदल की सला मानने के लिए बाद और मौलिक करतब्यों का भी जो समाविस किया गया था यानि कि 42 समयदान संसोदन के द्वारा स्वड सिंग समिती के तहित आपके मौलिक करतब इसमें जोड़े गई थे 44 समयदान संसोदन 1978 संपत्ती को मौलिक अधिकार की स्रीड से अटा कर कानूनी अधिकार बना दिया गया था और राष्टफती मंत्री मंदल की सला को एक बार पुनाय विचार के लिए लोटा सकता था लेकिन दोबारा मानने के लिए वह बाद दे होगा बाबनमा समयदान संसोदन की बात की लइदागा था दल बदल bis है इसमें अंसूची जोडी गई थे 18 Cook समयदान की बात की जाए तो 1987 में किया था बारतीन MmC Med का हिंदी में प्रादी किल्थ रूप के लिए प्राद प्राब्द्धान किया था इसके ताह्त चलिए 61 संब्सक्राइब 1989 मतादिकार की आयू 21 से गठा कितनी कर दी गई 68 कर दी गई थी ठीक है 69 संब्सक्राइब 1991 में किया था दिल्ली का नया नाम राष्टी राज़ानी छेत्र दिल्ली कर दिया गया वो बिधान सभा की स्थापना की गई 73 मा क्योंकि दिल्ली के इंसाद वे प्रजेसर इसके बाप जूद भी हाँ पर विधानसवा है 73 मा समिधान संदोदन 1993 में पंचाइती राज की विवस्ता की गई और 11 मी अंसूची जोड़ी गई 74 मा समिधान संदोदन 1993 में नगर निकाई संदोदी प्रादधन किये गए और 12 मी अंसूची जोड़ी गई 89 मां 769 में किया गया था अनसूची जातियां अनसूची जन जातियां ता आंगल भारतियों लिए लोकसमा ता बिदान सवाहमें 10 वर्स के लिए आरवघ्षड बढाया गया व्हईड हाए इसाथाओ तर्यसाख है उनूरह नहीं होगा आ इसको छूट दी गई थी चलिए आप बात करते हैं चौरासी में सम्मिदान सवा में सीटों की संख्या 2026 तक कोई भी परवत्र न करने का प्राद्धान किया गया अनुच्छ श्री सम्मिदान संख्या श्यासी की बात करें जो दो जार दो में किया गया था छे से चोठे बरस की बच्चों को निशुलक एवग अनिवार सिच्छा का प्राद्धान किया गया था 1,92 वान सम्मिदान संख्या श्यासी में तदल बदल वWवस्ता से में संसुजन तदा केंदर वो राजियों मंतरी परसथके 17 संख्या किरमस लोकसवा विदान सवा की 17 सil दिए गया था इसके बाद में और अनुच custody ते हैं चुछ समिदान संसुद हुझा गया था लोक समावाय में अनसूचित जातीं और सीटों का आरच्छण फिर से बढ़ा दिया गया था. सामनानी संसेल्ट के बात की जाए 2011 में किया गया था उडिया भासा का उडिया भासा का उडिया में युडिया भासा का उडिया में परिवर्ट्रित किया गया सत्तानिवा संविदान संसोचन उनीस्तो किया गया था ठीक है अठानिवा संविदान संसोचन दो जार भारे में किया गया था संविदान में अनुच्छिर ए तीनसो एकतर जे सामिल किया गया इसका उद्देश करनाटक के राजपाल को हैदराबाद करनाटक छेतर के विकास ये तु कदम अठाने में ससक्त करना था इसके बारे प्राददान किया गया था निन्यानिवन संभिधान संसोदन दोजा तेरे में राष्ट नियायक नियुक्ति आयोक की संद्चना कामका ये संपुदान के विविन अनुच्छे रेयनाकी 24-127 और 28 त्वटराइस तता 224 का में संसोदन किया गया सा. जिसे बाद में आपके जो चहतम नहीं आय ले था इसे संविधान कोसित कर दिया था सब्सक्राइब किया गया था बस तु यह में सेवा कर यानि जी एश्ट्य को लागू करने हे तु ठीक है यह संब्सक्राइब करने हा है व्याज करते हैं आईए साथ यो केंदराग्य संबंद्ध के बारे में बारे में सेंटल इस्टेट्स लेलेशन के बारे में तो भारती सम्मेदान में भारत को राजियों का संग कहा है ना कि संग बादी राजियों का है ना कि संग बादी राजियों नहीं होगा है यानि कि सारी सक्ति केंद में नहों कर क्या होगी राजियों को भी दी गई हो थोड़ी सी केंद्र को भी दी गई है यानि कि राजियों क संग हो गया नहीं सभी राजियों को मिला कर एक संग बनेगा जिसमें राजियों को यह एधिकार नहीं होगा कि वो निकल कर खूद कर दूसरी जगे भागने की कोशिकर है तो बारती सम्मेदान में बिधाई और पिर्सासनिक और वित्ती सक्तियों का बटवारा केंद और राजियों के बीच में किया गया है विसेचाय बासा की पहचान का हो असमयन विकास के बारे में हो राज्यों के गठन का हो पुनर गठन का हो या फिर विसेच राज्य का दर्जा देने से जड़ा हो ये सब केंद राज सम्मंदों की सीमा में आते हैं ठीक है इसके अलावा देश के देशने सिच्छा बयापार ज झाल झाल केंदरी सूची के बारे में बात कर लेते हैं तो केंदरी सूची में बेविसाय सामिल किये गए जिन पर सिर्फ केंदरी सरकार कानून मना सकता है यानि केंदरी सूची में निन्याने विसायों को सामिल किया गया है चलिए आगे बात करते हैं राजी सूची के बारे में बात करने हैं तो राजी सूची में कानून विसायों की जो संक्यायों की रखी गई है चलिए आगे बात करते हैं आत्मी अन्सूची बिदायका के बिसे को केंदर और राजी के मद्ध विवाजन करती है संग सूची में महतपूर तता सार्ज्वनिक बिसेयों को रखा गया है राज्यों पर केंदर का बिधान संब्धी नियंतर के बारे में हलका साथ देख लेते हैं अनुच्छे दोसों के तहित राजी का राजपाल धन बिद्यक सभी बिद्यक जिसे राज बिदायका के पास किया हो उसे राष्टवति को सहमती के लिए आरच्छित कर सकती है ठीक है चले आगे बात करते हैं केंद्र राज परिसासनिक संबंद्र के बारे में बात कर लेते हैं अनुच्छे 226 के राजपाल का सक्टियां इस तरह से प्रियोग में लाए जाएंगी जिससे की संसद की बिद्यके अधिन बिद्यक पालन हो रहा हो और केंद्र केंद्र राज को ऐसे निर्दे दे सकता है जो इस संबंद में आवस्चे को जैसे मान लीजिए केंद्र है राज सरकार है वो इस तरह से कानून आपने जो पिरसासन या जिस तरह के कार रही है इस तरह से करें कि जिससे की संसद है या कर जो आपकी केंद्र सरकार ह सब्सक्राइब करते हैं तो आप केंद्र क्या करेगा निर्देश सकता है कि यह जो आप कर रहे हैं वो संब्धानिक नहीं है आप उन पर लगाम लगाईए ठीक है अनिचे 257 कुछ मामलों में राज पर केंद्र की बात करता है राज पालिका सकती इस तरह से प्रियोग में लाई जाए संग कारिपाल के संगर्स न करे यदि राज निर्देश पालन में असपल रहता है तो राष्ट फती सासन लगाया जा सकता है जैसे कि अभी चुना पिरच करने के लिए जा पर पर पश्चिम अंगाल जा रहे तो किस तरह रिट्रामिवाजी चल रही ती देख रहे तो इस तरह की ड्रामिवाजी आप नहीं करेंगे केंद्र के दायरे में रहके कारी करेंगे जो कि उसको परिसानी नहों अनुच्छे 258 के अनुसा संद्ध को करेंगे जिससे केंद्री विद्य हैं या संगी विद्य हैं उनमें क्या हो उनका उलंगन ना हो उनका भी पालन हो सके केंद्र को यहाद कर दिया कि राज में बिना उसकी मर्जी केंद्री सुरक्षा बल तेहनात कर सकते हैं कोई भी हो कोई भी राज हो जैसे जादा हीरो बन के काड़ आपको क्या कर सकती है आपके राज के बिना मर्जी से महां पे सुरक्षा बल तैनात कर सकती है अनुच्छे 262 को अनुच्छे 262 को संसद को अधिकार देता है कि वह अंतर राज जल विवाद को सुल जाने हैं तू बिदिका या कानून का निर्मार करें इसके लिए स संसद इस विवाद को सुल जाने के लिए कानून बना सकती है ठीक है अनुच्छे 263 की बात कि राश्टफती को सकती देता है कि अंतर राज्य परसद इस्तापित करें ताकि राज्यों के मद्ध जो उत्पन विवाद हैं उनको सुल जाया जा सके जैसे कि आप यहां पर दे राश्टी विकास परसद का गठन किया यानि 6 अगस्त 1922 को इसी के तलिए राश्ट विकास परसद का गठन किया इसमें प्रदान मंत्री परसद का अद्ध्याच होता है और भारती संके सभी राज्यों के जो मुक्हिमंत्रियों इसके पदैन सदस होते हैं ठीक है यानि कि जब आप राश्टी विकास परस्ट हैं तो आपको जैसे या मुक्यमंत्री बनेगे आप उसके उल्टमेटिक सदस्ट बन जाएंगे चलिए राश्टी एक्ता परस्ट एन आई सी राश्टी एक्ता परस्ट एन आई सी का गठन 1961 में किया गया था इसका उद्धिस संपर्दाएक चातवाद छेतरवाद बासावाद की बुराईयों को निपटना था या उनको समाथ कर देना था इसकी पहली बैठक 1962 में हुई थी एन आई सी ने बर्स 1968 में हुई बैठक में बिविज्टा में एक्ता धर्मों की आजादी धर्म निपेच्टा बरावरी धर्म निपेच्टा बरावरी समाजे का आर्थिक एवं नाजनेते निया है और सभी समदाने को भाईचारे का उद्देश गोसित किया यानि कि ऐसे हम समझ सकते हैं बिविज्टा में एक्ता मतलब सभी धर्म सभी जातियां अलग-अलग संस्कृतियां मानने वाली अलग-अलग भासाय बोलने वाली उस इस बिविज्टा के यानि कि किसी भी धर्म को क्या नहीं देगा ये आस पोसित नहीं करेगा किसी एक धर्म को कोई भी चाहिए राज हो चाहिए केंदर हो वो किसी भी धर्म को पोसित नहीं करेगा जैसे कोछ राजी सरकारे करने की कोजी करती हैं जैसे एक ही धर्म को पोसित करने कोजी करती हैं फिर वो उगरोने के उसे लगता हैं Q3 हम ही बारत देश के मालिक हैं पिर यह गलत फैमि पर उसके लिए नएने चीजें करनी पडते हैं Are देखते हिए फिर उससे देजद्रोई पैदा होते हैं और देजद्रोई गंदे-गंदे नारे लगते हैं पाकिस्तान के क्या करते हैं जन्डे फैराते हैं. क्यों कि वहां की जो सरकार है वो इस तरह का कार्ने को मजबूर करती है. उत्तर पी देश में कोई हराम को 서울 क्यों केंदरा संबंदों पर गठित आयोग और उनकी समितियों के बारें बात कर लेते हैं हलका था और पिर आके बढ़ते हैं सी तलवार समिति किया गया था यहांने इनकी अधिस्टा में किया था ठीक है अंतरा राजिय पर साच्वाले के बारे में हम अलका सा बात कर लेते हैं भारत में समिधान में ऐसे सासिन विवस्ता का प्रवथन किया गया है जिसमें केंद्र और राजियों के बीच उन्हें सौंपे गए छेत्रो का प्रियोग किया जाने के लिए प्राधिकार छेत्रों को इस पर टूप से परिवातिस किया गया है ठीक है इसके अंसार असमेदान में बिधाई एम पिरसासनिक और बित्ती सक्तियों के छेत्र में केंद्र और राजियों के वीच सक्तियों का बिस्तरत क्या किया गया है बित सरकार ने सक्टियों के बितरड के छेतरों में केंद्र और राजियों के बीच विबादास्पद मुद्दों की जाच करने के लिए समय समय पर कई कदम उठाये हैं केंद्र सरकार ने केंद्र और राजियों की भी बरतमान विवस्ता के कारे करड़ को समीचा करने के लिए नया सुतंतर राश्ट्री फौरम के रूप में अंतर राजी परस्द इस्थापत किया जाने की सिफारिष की थी इसके बार भारती सम्मिदा ने अनिचे 263 के अंतर के राश्ट वती ने आठाइस मई दो जाए निस सो नब्य के आज इसके अंतर राजी परस्द का क्या किया था गठन किया था साथी फरस्द समान इससे जुड़े मुद्धे नीत और कारेमन में वहतर सालमीर बैठाने के लिए सुजाब देने का भी कारिकरती है सम्मिदानिक प्रापधानों के मुताविद परस्द किसी कानून या गैर कानून विवादों को सुल जा सकती है लेकिन इसका फैसला अदालत की तरह बादिकारी नहीं होगा जैसे माली जो कोई राज है किसी कारण उस पर बिवाद है और एक दूसरे के आपस में विवाद चल रहा है तो उसको निवटा तो सकती है उसके बैठाल के समझा सकती है ल के दिली के मुख्यमंतरी क्योंकि दिली के इंसासित होने के बाप जूद यहां पर विदान सवा है पुदोचेरी के भी बात की जाए तो पुदोचेरी में के इंसासित होने के बाप जूद भी क्या है आपका विदान सवा इसलिए यहां के मुख्यमंतरी ठीक है इसके मंत्रियों को प्रदहान मंत्री सद्र के रूप में नामित्वी किया जाएगा चलिए आब बात करते हैं परस ठीक है इसके gained के बाद के लिए बाद के लिए अन्या जाये छेत्री परसत तो अंतराजीपर सटिक गवाग के बाद देख लिए थे हैं छेत्री परस्द यानि की जॉर्णल काउंसेल चेत्री परस्द सामेदानी की निकाये इंडिका गटन संसद्वारा राज पुनर गटन अधनियम उनीस सो चपन द्वारा बनाया गया था इस कानुन ने देश को पांच छेत्रों में विवाजित कर दिया था पश्मी यह आपका दच्डी और यह है आपका उत्तर पश्मी ठीक है ठीक है उत्तर पूर्वी ठीक है प्रतियक सरकार का ग्रह मंत्री यानि प्रतियक सरकार का ग्रह मंत्री और पांचों छेत्री परस्दों का अध्यच होता है यानि कि मान लीजे यह हैं आपकी ग्रह मंत् के तो जो पांचों जो संगठनों क्या होते हैं चलिए आगे बात करते हैं जयوا है not पुर्डेश का एक एकट्ररण करना χीराज भाबना-चेत्रवाध-थासाई तथा बिग्सेश्टाबाद के विकास को रोकने में साइता करना जैसे giving जैसे कि जो आपका राज जैसे आप बहार sitten यहां आप कही कौन करना क्या समझते हैं यार बेब कुछ होते हैं बहारी और ऑर गाने को दिसकरते जाले हमारा अकरे जी क्या कहते थे कि उत्तर पर प्रशेस और यूपी वालों के लोग बगार देना चाहिए तो इस तरह की कई बार होता है तो सबको अपना पूरा-पूरा हक मिलना चाहिए ठीक है विशेस्टाबाद की बात की जाए तो कोई जैसे चेतर है ज्यादा डबलप हो जाए य हम अन्य लोगों से बात नहीं करेंगे इस तरह की भी गेनया पंती बाली बात है कोई नहीं करेगा ठीक है सुरी मुख्य विकास यूजना के सफल तता तीब क्रिया मन के लिए एक दूसरे की साहिता करने तता एक समान नीतियों के बिकास के लिए बिचारों तता अन्वहों के आदान प्रदार के सच्छम बनाना देश के अलगला चेत्रों के मद्ध राजने तिक सामे आये समान होने का भाव राजने तिक सामे सुनेक्षित करने की प्रयास करेंगे बात करते हैं संग लोक सेवा आयोग के बारे में संग लोक सेवा आयोग यानिक UPSC भारत के सम्विधान द्वारा इस्थापित एक ऐसी संता है जो भारत सरकार के लोक सेवा के अधिकारियों की न्यूक्ति करने के लिए परिचाय संचालित करता है प्रित्म लोग सिवा आयोग की स्थापना एक अक्टूबर 1926 को होई थी आ जा थी कि वाद सम्मेदानिक प्राद्धानों के तरह 26 अक्टूबर 1950 को संग लोग सिवा आयोग की स्थापना की थी सोरी चलिए सुतंता के पहले बार्ती शिवल सिवा यानि आईसी एस भारत में सभी सिवान में बरिष्टम थी आइसी के अलाव़ा भारती पुरिश्वा भी थी केंद्र और राज्यों के लिए एक समान या एक से अधिक बारती सिवाव का सिर्जन करने के लिए सम्मिदान के अनुच्छे 315 से लेकर 323 का तेस तक प्राब्धन किया गया सम्मिदान के लाग होने के बाद एक नया अखिल वारती सेवा अर्थात भारती बन सेवा बर्स 1966 में सरजित किया गया था यहाँ इसको बनाया गया था ठीक है भारत की समान विजिस्टरा आया है कि सम होता है इनको ठीक है अखिल वारती सेवा के हलके से बात कर लेते हैं तीन अखिल वारती सेवाएं हैं भारती प्रिसासनिक सेवा आई एस भारती पुलिस सेवा आई पी एस भारती बन सेवा आई एस ठीक है यहां पर लिख दिया है मैंने इंगल्स में जो भारती समझना चा यह लोग सेवक नहीं रखे जा सकते हैं किस लिए रख दिये जाते हैं यह आपको राज्यों में कार करने के लिए भेज़ दिये जाते हैं चलिए बात करते हैं केंदरी प्रिसासनिक न्याय अधिकर इसको हम CAT केट भी कह दे हैं बिल्ली बाला केट नहीं है इसको बोलते हैं Central Administrative Tribunal ठीक है प्रिसासनिक नयाय दिखर अधिरियम ने 1985 में भारती करमचारियों को नयाय देने के छेतर में एक नया अध्याय सुरू किया था इसकी सुरूआ सम्मेदान के अनुच्छे 323 एसे हुई है जिसके केंदरों और राऑजियों के कारसंचालन लोक सेवा और पदों पर न्यूक्ति व्यक्तियों की भरतीवां सेवा सर्तों के सम्मध में बिवाद और सिकायतों के निप्तारे vidéo इसको केट भी बोलते हैं करने की क्या है सकती प्राप्त की गई या प्रसासनिक न्याइदिकर्ड आपका सियटी को इसके अंतरगत आने वाले करमचारियों को सेवा संबंदी मामलों पर मूलादिकार छेत्र प्राप्त है चलिए आगे बात करते हैं इस अधिनियम में केंदरी पिरसासनिक नियाईदरी का कैट और अन्य राजी पिरसासनिक नियाईदरी का इस्थापित करने का प्राब्दान किया गया है केंदरी पिरसासनिक नियाईदरी का कैट की इस्थापना नमबर नवंबर निस सो पिचाच में की गई थी बरतमान में कि इसकी सत्रे नियम नयाइफीट है जिसमें पंद्रे उच्छ नयायलों के मुख्ख्यालों में कार्य रहते हैं उस्च दो जो है वो आपकी जैपुर वाले छेत्र में जैपुर और एक लखनू में है ठीक है इस नयाइदी करण में एक अद्यच और उपाद्यच और अन्सद तो आप देखते हैं कितना हाड होता है ठीक है आपने जिन्समें भी दिया हो भाई ने या किसी के परिबार के सदस्ने चलिए सरवोच नियायले के अठारे माद परणा सुरूप किसी प्रसासनिक नियायदी करे के आदेश के खिलाप संबंदित उच नियायले की खंड़ का मुझे तजरूबा है तो सासन अपने मामले में बेवागी अधिकारी अधवा पकील के अमाद नियाय प्रिस्तुत कर सकता है इसका उद्धित बाद करता है यानि कि जो बाद ही होता है यानि की समितिया दो तरह की होते हैं इसे संसदी कार होते हैं वो समितियों को द्वारा किया जाता है उन्हें की में दो तरह की समितिया होती है तदर समितिया होती है जो अइस्थाई होती है और इसको कार इंजश्ट खतम होने के बाद इसको समाप्त कर दिया और इस्थाई सम समिति की बात की जाए तो यह समितियां हमेशा कार करती रहती हैं झाल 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 संसदोहरब प्यदान किई धंदाति अत्रेक्ट किया गया बे और उन पर परस्चितू dign foundation की जृंग करना जिसके अत्रीक्ट वेयdamn । संसर्च पैसे बग्यारा निकाल के इन लोगों ने वजट के रूप ने ले लिए है उन उनके बाद या नी कि मेखे でも इसकी जाँच करना कि ये किन कालosion she kyn प्रिस्टिक्र से किया गया है संहिती। राच्टति के बित्ति समिंत्री के साथ रेनकूट वाली कहानी है ना तो वो मतलब लूट का सुर्थ होई लेकिन उन पर कभी भी दाग नहीं आया यह आच नहीं आई चली आगे बात करते हैं सहेकारी उपकरम समिंति के बारें बात कर लेते हैं कमेटी ऑफ पब्लिक अंडर्टेकिंग ठीक है इस समिंति में बाईस सजस होते हैं जिनमें से पंदरे सजस लोकसवा से लिए जाते हैं और साथ सजस के आपके राजसवा से अनुपातिक प्रसिद्धनित की एकल संकुनमें तिये पद्धिती द्वारा निर्वाचित की जाते है इसके प्रमकार की बात की जाए तो सरकारी उपकरों को पृतिवेदनों में पृतिवेदन मतलब रिपोर्ट और लेखाओं की तथा नियंतर व महालेखा परीच्छे के पृतिवेदनों की जाच करता है यानि कि यदि अलग अलग किया रहा है लोग सवा के लिए लग और र पैसमीतिने तीज विदेखों पर गहन विचार में पारित होने वाला हुता है इसे संचनल फिया जाता है तो उस-पर क्या करना होता है विचार करना होता है वी ना Хोता-ए tand साम्यस्वे गलत तो नहीं है कहिं समय generosity चीजे पर करने होती है तो क्या बनेने बताया है GPT 45 सभासे और 15 के राजि को कि ये जाते हैं प्रबश कमिति ठीक फिल्फ organ Center के बारा जिए जाद गो के एथिकारियों के संबर्व रश्कारतार चार नेंध्र की स्यन्ता है इसकी स्थापना के संतानम की अध्यस्ता में फरवरी 1964 में की गई थी राष्टपती द्वारा एक अध्यादय जारी किया जाने के बाद केंद्री सतक्ता आयोग 25 अगस 1998 कुसामितिक दर्जा दे कर एक बहुत सदस्य आयोग बनाया गया था तो आयोग में एक अध्यक्त चता दो सतरक्ता आयोग होते हैं जिनकी न्यूक्ती राष्टती द्वारा एक तीन सदस्य समिति की सिपारिस्त होती है इस समिति में प्रदान मंतरी लोग सवामें पेपच्च के नेतावा केंद्री गिरह मंतरी बर्तमान में केंद्री गिरह मंतर जो मुख्य आयुक्त हैं उनका क्याना में केवी चौधरी है तो केवी चौधरी जब आपके सेवा निवरत हो जाएंगे जब ये अपनी समाथ हो जागा इनका कारकाल फिर इसके बाद ये किसी भी भारा सरकार के किसी या राज सरकार किसी भी पद पर क्या नहीं होंगे किसी पदपर क्या नहीं कर सकते जॉब नहीं कर सकते या वहाँ पर कारी नहीं कर सकते बर्तवान में के बी चौदरी मुख्य सर्तर्कता आयों ठीक है के अधिकार कार्यों के बारे बात कर लेते हैं हलकी से केंद्री सर्तर्कता केंद्री सरकार द्वारा वेजे गए किसी संदर पर करते था हमें, आयो को सिभी और न्यायले के सभी अधिकार प्राप्त होते हैं, चलिए चलिए बात कर लेते हैं, नेशनल हुमन राइट्स कमिंसन के बारे में तो मानव अधिकार से है मौलिक अधिकार थे जिसके सभी मानभाडी हगतार होते हैं, अधिकार अविन-स वतनता के रूप में जिन Rabbit टगदा की जाती है, उनके बारे हुम तोड़ा से दिख लेते हैं उनमें नम अगरिक अधिकार और राजनेतिक अधिकार सामिल किये जाते हैं जैसे जीवन में आजादी जीवन और आजाद रहने का अधिकार ठीक है अविव्यक्ति की स्वतनता बोलने का अधिकार कानून के सामने समानता ठीक है आर्तिक सामाजिक सांस्कृतिक अधिकारों के साथ ही सांस्कृतिक गत्विदियों में बात करते हैं राश्ट्य मानवा अदिकार आयोग राश्ट्य मानव अधिकार ठीक? N.H.R.C. ठीक है? N.H.R.C. इस्थापना बार है एक्टूबर उनीस सो तरानयों को मानव अधिकार अधिकार रच्छा अधिनियम राष्ट्य मानव अधिकारायोग के अधिछ collected को सपत राष्पती द्वरा दिलाई जाती आयोग का अदियच वही वेकती हो सकता है जो सरवुच नयायले का मुख्य नयायाधिस रह चका हूँ आयोग ने सदस्यों की न्यूकती राश्टपती द्वारा च्छी सदस्य समीति किसी कि पारिस के आदार पर की जाती है विस्तो मानवा दिकार आयोग प्रतिवर्द 10 दिसंबर को मनाया जाता है चलिए आगे बात करते हैं मानवा दिकार आयोग द्वारा उठाए गए कुछ प्रमुक मुद्दे और कारक्रम को बाद देख लेते हैं पाल विवार निसेद अधिनियम 1929 की समीच्छा की गई थी यानि कि 1929 में यह दिनियम बनाय गया था उसकी समीच्छा की ते यानि कि इस बाल सरम की रोक थाम जैसे कोई सर्म में हूं किसी स्कूल में ही जैसे पढ़ा रहा हूं इसकूल में पढ़ाते पढ़ाते क्या होता है वो क्या बोलते हैं उसको है कि अधी स्कूल में जो सारे काम करवाते है भर तन भी न districts भूमिय सेंदधिन हेघा सिज्मक ही काना बनवाते हैं बच्चों से बच्चों से जैसी मिल लरकी दी कि है तो क्या है कि वह स्अधिना मैंने तो इसंन तो भी चाहियों का पड़ाई लिगा तो नहीं होrim verd captive चटनी आज मोला और इसी में पिचारों का चला जाता है ठीक है उसके बाद बाल स्रम उन्मूलन है नहीं बच्चों से जो काम करवाए जाता उसका उन्मूलन है नहीं उसको समप्त करने के बारे में बच्चों के खिलाफ यौन हिंसा पर मीडिया के लिए गाइड़ वो क्यान बताना कि तुम नहीं ले रहे हो तो अब बताना उस सेर की तुम टॉपर का नाम ले रहे हो तो अपने आप गद्या भी समझ जाएगा टॉपर मतलब अनुराग मिस्तरा के साथ ये गंदी हरकत हुई है तो एक बात बताना तो मीडिया को ये गाइड़ बुक देना कि इस त कॉंडॉम का एड़ साल ही दिखाते हैं नहीं कोई गंदी चीज दिखाते हैं इस तरह की चीजे नहीं करते हैं इस तरह में समझ मैं रहा ना उसमें साधर भारत देश की जो नीतिया है उसके बारे में दिखाते हैं ठीक है इसके बाद महला और बच्चों की अबैद बयाप होते हैं वहांपर क्या होते हैं सिर्फ इसी के लिए ब्यवस्था बनायी जा रहा है तो इस तरह पर उन चीजिए पर रोक लगाई जागी और वहां patch लिया आप आनन्द लेने के लिए। आप वहां पह पर क्या कर लिए आपने ओरर कर दिया है सरे से भारत में में खून की या बिलड की जो कमी होती है तो उससे संबंदित कदम उठाए है इसने कई ब्रंदावन में जो बे सारा औरते थी उनके पुनरवास के लिए कई सारे का कदम उठाए थे ठीक है इसका कार इस्तर पर महलाओं के यौन उत्पीड़न की रोगथाम रेल्वे महला या कि बातें मानने लगे तो अचे से बात करेंगे बाबु और रानी इस तरह की बात हैं और यदि आप उनके słu सप्पोर्ट नहीं करते हैं आप उनकी गंदी संधी बातें कर रहे हैं और तो अभी ईक वात होता ना महला बैठिए अब तो आप गलत सलत बात कर रहे तो क्या उसके काँता कौन अब तुम कह ऊज़ता है नहीं उससे कह रही थैश्टे कहता है है, तो हरामकुँर तुम कहतो रही हो किसी ने किसी से तो तो आवाज सारी कदम अठाई हैं उननीं सो निन्हानि के उड़ी सा चक्रवाद पीड़तों के लिए रहात कार दो जारेकई गुजरात भूकम के बाद रात के लिए इन्होंने कही सारे का कदम अठाई तो अपनी पिगलांगों के लिए अधिकार बच्चों के लिए यानि स्वास्ते का अधिकार यानि कि यह बच्चा रो रहा है ला इस तरह से इंजक्शन बगेरा तमाम चीज़ है और तूफान पीट्टों के लिए मदद की थी और HIV AIDS के लिए क्या किया था कई सारे कदम अठाई है ठीक है अन्सूची जातियों में जन जातियों तदा अल्व संक्यों के रच्छो पाई हित्तु यानि उनकी रच्छा के लिए उनके जो अधिकार उनकी रच्छा के लिए संविदानी प्राब्धान देख लेते हैं सबसे पहले बात करते हैं अनुच्छे 340 पिछड़े अनुच्छे 3402 में अन्सूचित जन जातियों के लिए प्राब्धान किया गया है ठीक है अनुच्छे पच्छे समाजिक सांस्क्रित खितों का संरच्छड के बारे में प्राब्धान किया गया है ठीक है जन अनुसूची जाती है अनुसूची जन जाती है तदा अल्प संक्रों के रच्छो पैजा है तू प्राबधान के बारे बाते चल देए ठीक है तीस तीसरा जो है वो है आपका सेच्छड आर्थिक तदा लोग नियोजन संबंदी रच्छो पाया निकि उसके उनके अच्छा के लिए कुछ प्रमो को कदम अनुचे पंद्रा में प्राब्धन किया गए धर्म मूल जाति लिंग जन्विस्तान की आधारपा बीवेद नहीं किया जाएगा ठीक है यानि कि उनके साथ बेदवाब निकाएगा आप किसी धर्म के आप हिंदू है तो आपको किसी आप जैसे अधी नियुक्त पहते तो वहाँ पर आपको पाकिस्तान जैसी feeling आएगी वहाँ पर जब आप जाएं तो पाकिस्तान वाली feeling आएगी वहाँ पर हिंदू के साथ इस तरह से बरताब किया जाता है मैंने कई बार देखा है मैं अच्छे सक्या हूँ तो बहाँ बड पैदा हैं आप सकल देखते हैं यह कस्मीर के लोग आतनकवादी होते हैं तो इस तरह की जो आप ट्रिपड़ी है वो नहीं कर सकते ठीक है किसी किसाथ जन्मिस्तान के आधर पर भी विविद्वाद नहीं करते हैं अनुच्य सूल है लोग नियां जिनके विशय पर समता है या की अर्स मतलब होता है उसे हमने के लिए केंदर राजियों की बित्य साइता के लिए विद्ट deserve देगा के लिए अंसूचित चन जातिय के दावि के और लिए कि लिए लेबर की लिए कि धारब्स मैंने कभी अब का थोड़ी धर पहले बनाविया कि कोई राज्य है उसमें कोई बासा बोलता है तो अगर लगता है राश्वतिक को ऐसा लगता है कि उस्ते एक दरजा देना चाहिए राजवासा का तो वोप हो सकता है अनुचे 350 के बारे प्रात्थम की इस तरपर भिविन राज बर्गों को मात्वासम सिच्छा प्राप्त कराना के लिए विशेस अधिकारी को निक्ति करना अ कि अ करिया अरच्छ्ण के बारें बात करें आरच्छ्ण मीन स्चटनी एक बार खाए मांगे बार बार इस तरह का होता है यह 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 आपे उसे कम करने की कोशी की तो आप प्ट्री उखाड़ के ले जा इस प्रइस होता है और अच्छ्ण मीन होता है एक यह आप देख रहे हैं इस से इंद्य मुस्लिम सिखिता आपस में भावाई-भाई-वाली कहानी नहीं होनी चाहिए हर भारतिया आपस में भाई होना चाहिए इसी तरह सी आरफ्षड का चूरन देते हैं नेता इस्तुमाल करने क साल के लिए बढ़ा जाते हैं की सिर्फ और उसे दस साल के लिए लगा गया था फिर आरफ्षार का जो ज्यारता वो शरीर में इतनी बुरी तरह से अंदर घुश किया है जैस तरह से इसका नसा हो गया है तो अब क्या होए अगर हलके से आरफ्षड नाम अगर कोई ले देन अब तक अब भारती कानून के जरीय सरकार जाएं सारवेजी चेतों के एकाईओं धारमिक बासाई युल्पसंग से इच्छिक संसताम पदों तता सीट के पिरत्द को आरचित करने का कोटा पिढाली प्रेदान की है भारत में संसद्ध में अनसूची जाती के पिरसनेदी के लिए अरफचर नीती को इस्तारिज किया है और देश की केम सरकार ने उच्छ सचामें सताइप परसंट आरफचर दे रखा है और विबेन राज आरफचडों में ब्रद्दी करने के लिए काणूनी भी बना सकती है ठ सब्सक्राइब कर दिया कि पचास परसेंट से अधिकार नहीं दिया ज़िए अन्य वर्गों को भी थोड़ा मौका देना चाहिए चलिए सामधानिक प्राथदानों के देख लिए आपके संब्सक्राइब कि चाहिए बारे हैं उसके लिए विवस्ता की जाएगी ठीक है तो संबिदान के भात तीन में समता के अधिकार की वावना नेता है इसके बावजूद अनुच्छत पंद्रे में पिराब्धन किया गा है किसी व्यक्ति के साथ जाती प्रिजाती लिंग धर्म या जन्मिस्तान के भेदवाब भी न समानता हूं कि यदि कोई आर्थिक रूप से पिछड़ा है तो आप हंडर्ड परसंट उसको आरच्छड दे सकते हैं लेकिन यदि वो उसके बावजूद भी वह आप रच्छड प्राप्त करता है तो ब्रस्टाचार के अलाबा कुछ नहीं होगी और ज्याज़तर यही आन अनुच्छ सोला के मतावित यदि राजी को लगता है राजी को यह लग जाता है बारती सेवां पिछड़े वर्गों को परयाथ प्रति नहीं है तो वह अपने पदों को आरच्छड कर सकता है अनुच्छ तीन सो थीस के सथा संसद और अनुच्छ तीन सो बत्यत में राज प्रापदान के लिए इनके लिए जायज भी है चलिए सम्विदानिक प्रापदान के बारे में बात के दोजाच्छे में केंदरी सरकार ने सेच्छिर संताओं अन पिछड़े वर्गों के लिए आरच्छ शुरू किया था और आरच्छ उन्नीस पॉइंट मांच परसें तक च सरकारी कदम को सई ठहराय था दोजास सोले में पांच मार्च दोजार सोले को एक बिद्यक पारत किया जिसमें बिदान सवाओं और संसद में महिलाओं के लिए एक त्याई सीट है आरच्छ की गई थी ठीक है चलिए बात करते हैं सम्विदान संसुदन बिद्यक एक सो चौ करीब थे उनको 10% क्या मिलना तय कर दिया गया था आरच्छ का प्राफधान लागू कर दिया गया था चलिए नवनत बर्ग के बारे माद कर लें यह जातर आपका ओवी सी के में आता ओवी सी में दो बार्ग बानते जाते एक क्रीमी लेयर और एक नोन क्रीमी लेयर ठीक है तो आईए देखते हैं क्या यह तो नवनतबर्ग को पहचानने के लिए क्रीमिलेयर बरक़ को पहचानने के लिए बिविन माप नंधों की सिपारिक कि गई थी जो इस पिरकार है उनको देख लेता है साल में धाई लाख रुपए से ऊपर की आयवाले परिवार को नवो नतबर्ग में सामिल कर उसे आरेच्छड कोटे से बाहर रखा गया था इसके अलाबा डॉक्टर, इंजीनियर, चार्टर, एकाउंटेट, अविनेता, मीडिया, पेसेवर, ठीक है लेखकों को, नौकरसाओं को, करनल, समकच जो रहें के उचे पदों पर आसीन जो रच्छा विवागों के अधिकारी हैं, उनको उच्च नियायल है, और उच्च तम नियायल है, के नियायदीद, सभी केंदर, राजी सरकारों के A और B बरके अधिकारीयों के बच्चों को इससे बाहर रखा गया था, अदालत ने कहा था, कि जो सबसे गरीब क्योंकि सबसे बिरमार्ण में सबसे ज़्याद गरीब कौन होते हैं, सांसद होते हैं, उनके पर बिचारों खाने के लिए नहीं हो दा, घर नहीं होता, वो कभी गारी से नहीं चलते हैं, हम इस साइकल से चलते हैं, ठीक है? चलिए, राजवासा के रूप में हिंदी, हिंद तो बैसे बिलिप तो जाएगी क्या आप देखते भी इंग्रिस के सवा आदमी को पसंद कुछ आई नहीं क्या होता है गर्म मैसुत होता है हिंदी में कोई कि तरी माकी समझ लेना तो सरम में एक गंधी बात करता है यह तो इस तरह ड्रामे बाजी तो क्या है यह क्यलिक माहुन उत्यार किया गया है क्या है कि हिंदी में कह दो तो घंधी बात ऊंग्रेज बात करते न अरे मुंड़न लोग उते सोस्के तरह तो चलिए है क्या है प्रती वास पहले वालना के रूप में मनाया जाता है धारत तीन सो ते तालिस कंशा पारती संकी राजवाता हिंदी और लिपी क्या होगी देवनागिरी होगी जैसे आपकी पंजावी भासा होते हैं लेकिन लिपी क्या होती है गुरु मुखी होती है ठीक है चलिए राजवासा के सवापती है में आुकि यंग्रेश का प्रियोग आवश्यक है और किना गायों के लिए ऑंग्रेश भासा का प्रियोग किया जाना है यह यह इंदी अंग्रे जो कृ कि चार और बासा है जोड़ दिया गए जिस से बास्ताओं की संक्या कुल कितनी हो जाती है बाइस हो जाती है अंग्रेजी देश की सायक राजवासा है ठीक है चलिए मिजोरम नागालेंड मेगाले की राजवासा अंग्रेजी है राजवासा आयो की निकती राष्टवति की द्वारा की जाती है पिरसम राजवासा आयो का कटन नुन दिन पच्चमने में बीजि भीजी खेर यानि की बीजी बाल गंगादर खेर के अध्याजिस्था में हुआ था संबिधान में राजवासा के संबंध में अध्याई 17 में उल्यक किया गया है संसदी राजवासा समिती में लोगसवा के 20 राजवसा के 10 अधरस्यों को चुना जाता है संबिधान के 345 कंदा पिर्शियक राजवान मंडल 8 वी अंसूच में सामिल भासा में से किसी एक या एक से अधिक आख़ाएं के रूप में अंगीकार कर सकेगा ञनुच्छे 344 के Steered राजियों के प्रस्था संबंदों में संग की राज वासा की प्राधिक्रत माने चाहेगी चलिये शाण की राजरतन विंगास सामें ही होंगे किन राज किसी राज जी का किसी राज जी का राजपाल राश्वती के अनुमती से अपने राज के उच्छ न्यायले के कारवाई राज की बहासा में लेने की अनुमती दे सकता है चलिए आगे बात करते हैं चलिए अलसंख्यों के बारे में बात कर लेते हैं सम संब्धान संक्यों के अधिकारों को दो संब्धान करता है जिसमें सामानी छेतर तता प्रितक छेतर का जाता है ठीक है वह अधिकार है वह अधिकार जो सामानी छेतर में आते हैं वह अधिकार होते हैं जो हमारे देश के सवी नागेरकों के लिए लागू है उनमें से कुछ अ के वह बात भी यह तरए की की जो चीजह हैं औह रखी गई है तो कंफिज करता है कि सम्भीदान धर्म निर्पेच खाना किसी आधर पर किसी सेच्रिक संस्तान में जो राज द्वारा चलाए जा रहे हैं या फिर साहिता पिरात्तों उन में दाखिले से इंकार करने से पावंदी के गई अनुच्छेद 29 में ठीक है सभी धार्मिक तथा बासाई अलफ संक्यकों को अपनी मर्जी के सेच्रिक संस्तान खूलने तदा प्रवंद करने का अधिकार दिया गया अनुच्छे 30 में चली आगे बात करते हैं राज जिसे साहिता प्राफ्ट करने के मामले में अलफ संक्यक प्रवंदन को सेच्रिक संस्तानों के साथ किसी प्रकार का बेदवाब नहीं किया जागा यह नहीं कि मुसल्मा संक्यक माना है तो सबको समान अधिकार मिलना चाहिए क्याकि यह दिमान लीजे जहन दंगा नहीं करते हैं इसका मतलब यह थोड़ी ना उनकी पिचारों का अधिकार है वो अडप लिया जाएगा ठीक है उनका जो ठीक है चरात में किस तर पर मात्रवाता में सिच्छा प्र करें रचिस में किया गया शिक्र दर्म का और गया है शिक्र यह दर्म का एक भाग रहता है इस धार्ड से खरना का अधिकार है पूजा के लिए कि अधिकार हो रच्या करने के लिए राश्ट कायों 1992 में अधनियमित या उसको बनाया था इस अईयों के अपर मुकार देख ले थे संग और राजियों के अधीन अलफ संध्यों के कारण अल्फ संक्यों को के साथ बिभेत किया गया हो या उन कारणों से उन कारणों को दूर करने के लिए प्रवाप साली उपायों को अनुसंसा करना हो यानि कि अभी कुछ प्रजातियां कहती है कि हमें भारत देश में डर लगने के कारणों को जानना क्या कि भारत देश में हम खत्रे में हैं तो इस तरह की प्रजातियां कहती हैं उन पर ध्यान नहीं देना है भारत बिल्कुल सुरक्षित है और बिल्कुल सुरक्षित हां तो में है चलिए अल्प संक्षों को में सिच्छा का विकास सता सामाजिक आर्थिक और मुद्दों के संबंद में सोधकार करना इसके बारे में प्रापदन किया है अल्फ संंक्यों से सम्मnd कीज़िया गए हो उस पर अमल करना यानि कि उसको तुरंत कारीयमन करवाना राइट तू इंफॉरमेंशन के बारे में बात करते हैं सूचना का अधिकार के बारें बात कर लेते हैं तो लोकतांतरिक विफस्ता में आम आदमी या आम नागरे की देश का मालिक होता है इसलिए मालिक होने के नाते वैस सरकार के विवागों सरकार की नीतियों और बिवे ने तंतरों द्वारा किये कारें के जानने के लिए उसका हक होता है ठीक है जनत का अधिकार अधिनियम 1905 के बारे में तो संभिधान भारत की संसत द्वारा पारत यह कानून जो बारे अक्टूबर 2005 को लागू हो गया था ठीक है इस कानून के द्वारत सभी एकाईयों या कई विवागों को जो संभिधान या अन्य कानून या किसी अन्य सरकारी से थे हैं उनके बारे में आप क्या मांग सकते हैं सूचना मांग सकते हैं सरवुच नयायलाइन ने भी अनिच्छिद 19 के अंतरगा सूचना के अधिकार पर बल देते हुए मौलिक अधिकारों के दायरे में सामिल किया था सूचना का अधिकार कानून के बारे में कुछ प्र प्राद्धान किये गए थे ठीक है RTI या करें राइट टू इन्फोर्मेशन के तहट तो किसी भी सरकारी काम में इस्तुमाल सामिग्री या प्रमानित का नमूना ले सके कि सभी सरकारी विभागों पब्लिक सेक्टर यूनिट किसी भी प्रकार की सरकारी साहिता से चल रही गय सरकारी संस्ता है बस इस चर संस्ता है आद विवाग इसमें सामिल है पूरता है निजी संस्ता है इस कानून के दाएरे में नहीं है लेकिन यदि कानून के तहित कोई भी सरकारी विवाग किसी विवाग निजी संस्ता ते कोई जानकारी मांग सकता है तो उस विवाग के अधिकारी बनाए जाते हैं वह अधिकारी है जो या चोख मामलों में 30 finds जिन सुचना का अधिकार कानून इस से ठीक है सूचना का अधिकार कानून के बारे में ठीक है अगर लोग सूचना अधिकारी आविदन लेने से मना करता है या तैसमे सीमा में सूचना नहीं उपलब्द कराता है अत्वा गलत या ब्रामक जानकारी देता है तो देरी के लिए 200 रुपए परती दिन की दर्स से 25,000 त करी है लेकिन कुछ राज्यों में है अधिक है BPL कारदार को फीस बिलकुल भी नहीं देनी होगी दस्तावेज या कहें जो सूचना मागी है उसकी प्रति या कापी जो है उसे लेने के लिए फीस भी देनी होती है यानि कि प्रति कॉपी जो होती है उसकी फीस देनी होती है केंच सरकार ने फीज 2 Ruping प dedi प्रेष्ट रखे हैंने की प्रेष्ट हो था कि ए इस तरब तो निकर skip होते हैं तो दो रुप पुरत प्रेष्ट पर पर 이렇게 रखेंगे कुछ राजियों में है तता अगर सूचना समय सीमा में नहीं उपलप्ट कराए जाती तो सूचना मुप्त में दी जाएगी ठीक है पिज्जा की दरे बिल्कुल तीस मिलेट में नहीं पहुचता है तो आपको फिरी में पिज्जा मिलेगा यदि कोई लोग सूचना अधिकारी है समझता कि मागी गई सूचना उसके पहुंचने के लिए कि बहुत सरकारी काम ठोड़ा टाइम लगता है इसलिए पांच दिन मांगें दूसरे विवाग के लिए और तीस दिन सूचना देने के लिए लोग सूचना अधिकार यह दी आविदन लेने से इंकार करता है अत्वा परेशान करता है तो उसकी सिकाई सिकायत कर सकते हैं चलिए लोग सूचना अधिकारी कुछ मामले में सूचना देने से मना कर सकता है जो सूचना संसद या विदान सवा को देने से मना नहीं कर सकता उसे वी किसी व्यक्ति को देने से मना नहीं कर सकता यदि लोग सूचना अधिकारी निर्दारित समय सीमा के बीतर सूचना नहीं दे पाते हैं तो धारा आठ गलत सिस्वाल करते हुए सूचना देने से मना करते हैं तो दी गई सूचना के संतुष नहीं होने की सिती में भी 30 दिन के बीतर संबंदित लोग सूचना अधिकारी के बरिष्ट यानी प्रितम अपीली अधिकारी के समझ आप क्या करते हैं पिर्थम अपील कर सकते हैं यदि पिर्थम अपील के संतुष नहीं है तो दूसरी अपेल साट दिनों के बीतर केंदरी या राजी सूचना के पास सूचना आयो के पास कर सकते हैं चलिए बात करते हैं अब संबिधान में जो जूड़ी होई कुछ प्रमुक सब् में पिरसंद काल के ठीक एक बजे से बारा बजे तक का सू निकाल होता है वैसे ये कम जादा घटा बढ़ा है भी सकते हैं इसको ठीक है यह नाम समाचार पत्रों द्वारा दिया गया है इस काल के दौरान सदस अविलंबी महत के मामलों के उठाते हैं तता उस पर तुरंत कार पिरसंद काल की बात किया है दोनों सद्रों में पिर्तियक बैठक के प्रारंभ के एक घंटे तक प्रसंद किये जाते हैं इसे पिरसंद काल कहा जाता है धन विद्यक क्या होता है धन विद्यक संविदान के अनुच्छेद एक सो दस में जो प्राद्धन किये गए हैं का से लेकर चाहतक उसमें जो बिस्ते हैं उससे संबंदित विद्यकों को दयन विद्यक कहा जाता है चलिए विद्यक क्या होता है अनुच्छेद संब्धान के अनुच्छेद एक सो बारें विद्यक की विवस्ता की गई है विद्यक उस विद्यक को कहते हैं जो राजस विया विय किया जाता है सम राष्टपती उपराष्टपती नेंत्रक एवं महालेगा परिच्छक आधि के बेतन इसी निदी से दिये जाते हैं राज्यों के करों एवं सुलकों से समधित इसका अंसर देने के बाद जो धन बचता है उसे निदी में जमा कर दिया जाता है आकास्मिक संचित की सुईकरती की बिना इस निदी में धन नहीं निकाला जा सकता विसेस परस्तितियों में राष्टपती अग्रिम रूप से इस निदी में धन निकाल सकते हैं कौन राष्टपती चलिए आखिबात करते हैं विन्योग विदेक के बारे में यहीं बात किता है संचित निदी से कोई धन विन्योग विद्यक के अधीनी निकाला जाता है अनपूरक अनुदान क्या होता है विन्योग विद्यक दोरा किसी पिसेश सेवा पर बियाई के लिए राजपती दोरा एक अनपूरक अनुदान विद्यक प्रिस्तुत किया जाता है अनपूरक अनुदान औ और बिन्योग विद्यक दोनों के लिए एक ही प्रिक्रिया होती है चलिए बात करते हैं आगे प्रिक्रिया होती है जिन पिर्सनों का उत्तर तुरंत सदस तुरंत चाहता है उन्हें तारांकित पिर्सन का जाता है यह मौखिक होता है अतारांकित पिर्सन का होता है जिन पिर्सनों का उत्तर सदस से लिखे चाता है उसे अतारांकित पिर्सन का जाता है इस तरह का उत्तर सदन में नहीं दिया जाता नाहीं अनपूरक पिर्सन पूँचे जाते हैं इससे समधित अल्प सूचना क्या होती है जो पिरसन अविलमवी लोक महतु का हो जिने 7 पिरसन के लिए निरहारत 10 दिन की अबदी से कम सूचना दे कर पूंचा जाता है उसे अल्प सूचना पिरसन कहा जाता है चलिए आगे बात करते हैं के इस्तगन प्रस्ताब क्या हुताँ? हैं जो भी कभी भी जाए इसी बात है पारी तरहीं हो पाएगा क्योंकि कि जब मेरे मेरी सत्ता है तो मैं दूसरे बिपच्च वालों को क्यों करने दूंगा काम अब इस पास प्रस्ताफ क्या होता है यह प्रस्ताफ सदन में बिपच्च उदारा लाए जाता इस प्रस्ताफ क यह समझा जाता है यह से दो जाता है कि सरकार अभी बहुमत में हैं विशेसादिकार प्रस्ताफ क्या होता है मंतरी परस्त के किसी सदसुदारा सदन में जूटा तत प्रस्तुत करके या सदन में कोई जूट बात प्रस्तुत करके सदन के विशेसादिकार का उलंगन प्रतीत ह पर किसी सदस दारा यह प्रस्ताव प्रस्तित किया जाता है इस्थापन में प्रस्ताव क्या होता है जो प्रस्ताव मूल प्रस्ताव के स्थान पर उसके विकल्क के रूप में प्रस्तित किया जाता है उसे इस्थापन ने कहा जाता है अनुसंगी प्रस्ताव क्या होता है इस कर दिया जाता है, अजय ज्यतना जाता है, पैजटन क्या होता है? मान लीजिए बजट सत्थ में क्या हो रहा है, बजट जो आपका पारिद किया जा तो जैसे बिदारी किया है। हुआ है इतना विए फिर टीन निकल गए भिए हूए फिर रहगई अब रह गई बहुत सारी इतना चानल प्याई इतना प्या बैसे तीन दिन विए को में कंद प्यश्य ust Trend यह को पारित कराने कोशी करते हैं लोटन प्रिक्रिया जब जैसे फाइलों को एक साथ रखा वैसे जो पच्छ का दल होता है यह यह तो बहुत है यह सब नहीं चलेगा हमें पता नहीं चलेगा किस विवाग में कितना पैसा मांगा है और यह सब बहुत तो एसा करो अगर ये तो मत्त्वान कर लो करने होगे तो क्या करते हैं मत्तवान करते है और जयसी बात लोग्हसावभाह में आपका जो बावमत का डल है उसे घी तेगा तो बावमत जैसे मतदान किया है मतदान में कॊन जीत जाएगा आपका जिप्रों पंचका जो नि मतलब कि जिसकी सरकारे बोचीत ज़्स ऑंकि जोग्हसावभाह में उसके सदस हैं जब लोग110 göst confidence है की गई नीतियों के ही दल नीतियों यानि कि पिर मुख सदस्यों दारत तै की गई नीतियों से ही पूरा दल संचालिस होता है जैसे इसको काकर साब कैसे समझ सकते हैं कि मिश्टर नरंद दामुदर दास मोदी जो है उनके ही प्रभाब से पूरी जो नीतियां है पूरी में आपके नरंद मोदी जी जब प्रदान मंत्री बनते हैं तो उनके प्रवाब से ही वो इतनी सीटें मिली थी वह दो हजार उन्निस में भी उन्हीं के प्रवाब से ही इतनी सीटें प्रवाब तो इसका मतलब हुआ कि कुछ सदत से आपके नरंद मोदी आपके अमिस्सा यान कि कुछ प्रमुक सदस्वारा तै की गई नीतियों के ही द्वारा पूरा दल संचालित होता है तो दो बियोक्तियों के द्वारा है यानि दो तीन ब्यक्तिया चार पांच ब्यक्तिय के द्वारा पूरी जो नीतियां बनाई जाती है पूरा दल संचालित करता है यानि कि ये त सब्सक बैसे ही गढ़ regard पूर्ति गंटि वेजा जाएगा इसा है कि गढ़ पूर्ति गंटि गंटि वजज़ गयी पता चले एक दो टॉलिट करने चले के पता चला कि और कम उगए तो फिर ठोड़ा एक दो कॉफी और पी लूँगा पंदस-पंदस-पंदस-बीज मिनट पहुंच जाओंगा देखूंगा और कारवाई सदन की क्या होगे शुरू हो जाएगी इसको क्या कहते हैं गड़ पू चले चले के लिए नोटें जे सकते हैं चर्चा किसी प्रस्ताव के माध्देम से नहीं इस काड़ अंत में मत्दान मत्विभाजन नहीं होता है केवल सबीपचिज होते हैं वैस सदस्वें को संबोधित बेसापर अपने विचार प्रिश्वत करते हैं कि मत होते हैं दवाब दवाब समू क्या होता है, वो क्या करता है, वो क्या करता है, वो कहता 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 है, वो जम्मु कस्मीर हो गया और आपका पस्षी मंगाल हो गया तो उनी के इसाब से नीतिया बनाती है अन्य जो समदा होता विचारों की लेने के देने पड़े जाते हैं जैसे आपका अलीगल वाला थे तो वहाँ पाकिस्तान जैसी फीलिंग आती है आप जाए तो वहाँ पाकिस् लड़कियों को उठा ऋठा के आप समचना ना कीच खीच की ले जाएंगे क्यों क्या करने के कोशी करेंगे बारत बंद कर रहे ना इसलिए अच्छे काम करेंगे न उसमें तो यह क्या होता है दवाब सम bragותा है तो अपने दवाब बनागर क्या करते हैं अपने कार्णियों क तो मुझे अनंद लिए तो अगली वीडियो मिलते हैं तब तक लिए नमस्कार जहन पंदे मात्रम